हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो सभी को good morning, good morning, good morning. कैसे हैं आप लोग? तो एक बार मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूं एक वन शॉट चैप्टर का नाम है biological classification. चैप्टर बहुत इजी है, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं आएगा, एकदम स्मूथली चलेगा, याद करने वाली चीजें ज्यादा हैं और इस चैप्टर को खत्म करने में हमें ज्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला है। तो कैसे हैं आप लोग, पढ़ाई कैसी चल रही है आप लोगों की? एग्जाम का जो टाइम है वो तो काफी कम रह गया है, काफी लोग नर्वस भी हो रहे होंगे, काफी लोगों की प्रिपरेशन भी अच्छी होगी, डर भी लग रहा होगा। तो बस यही कहना चाहूंगा कि डरिएगा नहीं, है ना। आपने मेहनत की है पूरे साल, आप अच्छा करेंगे। अपनी मेहनत पर, अपने एफर्ट्स पर विश्वास रखिएगा, बाकी सब भगवान पे छोड़ दीजिएगा और अच्छे से एक पॉजिटिव माइंड के साथ आप एग्जाम के अंदर जाइएगा। और समय-समय पर हम आपको गाइड करते रहेंगे और करते आए भी हैं। तो बच्चों, enough of talk, let's start. एक बार सभी लोग यस सर लिख दीजिए, एक बार फटाफट सारे के सारे लोग यस सर लिख दीजिए। लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, लाइक करिए। चलिए यस सर आ गया है, मोबाइल चार्ज पे लगा देता हूं। चलिए तो बच्चों, पहला जो टॉपिक आप इसके अंदर स्टार्ट करेंगे वो आप स्टार्ट करेंगे जब चैप्टर की शुरुआत होती है तो कुछ क्लासिफिकेशन वाला पार्ट दिया हुआ है जिसमें एरिस्टोटल साहब का जिक्र है। तो सबसे पहले एक साइंटिफिक अप्रोच से, बच्चों क्लासिफिकेशन तो एरिस्टोटल साहब से पहले भी काफी दिए गए, लेकिन एक साइंटिफिक अप्रोच से जो सबसे पहला क्लासिफिकेशन दिया गया वो एरिस्टोटल के द्वारा दिया गया। तो अगर मैं आपसे कहूं कि वो पहला क्लासिफिकेशन कौन सा था जो एक साइंटिफिक अप्रोच से दिया गया, तो आप बोलेंगे एरिस्टोटल। इनका क्राइटेरिया क्या था? इनका क्राइटेरिया था मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, ऐसा कैरेक्टर जो आप बाहर से देखकर बता सकते हैं। आप पेड़ की लंबाई, पेड़ लंबा है या छोटा है, बाहर से देख के बता सकते हैं। ये लड़का है या लड़की है, बाहर से देख के बता सकते हैं। ऐसे कैरेक्टर जो आप बाहर से देख के बता सकते हैं उसको आप कहते हैं मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर। तो बच्चों क्राइटेरिया था मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर। इन्होंने लिविंग ऑर्गेनिज्म को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक को बोला प्लांट्स और दूसरे को बोला एनिमल। जो प्लांट्स थे उनको भी तीन पार्ट में डिवाइड किया, एक को बोला हर्ब, दूसरे को श्रब और तीसरे को ट्री। बच्चों जो हर्ब्स होते हैं जनरली उनकी हाइट थोड़ी कम होती है, श्रब्स की हाइट थोड़ी ज्यादा होती है और ट्री तो आपको पता ही है, ट्री थोड़ा बड़ा होता है, उसमें मेन आपका ट्रंक होता है। और भी हर्ब्स और श्रब्स में दुनिया भर के डिफरेंस हैं, बट हमें जानना नहीं है। तो आप उसके एक्सटर्नल कैरेक्टर के ऊपर आप श्रब देखेंगे तो उसकी जो स्टेम होती है थोड़ी सी ब्राउनिश होती है, वुडी होती है। तो ऐसे काफी कैरेक्टर हैं जो आप हर्ब, श्रब्स एंड ट्री का देख के पता लगा सकते हैं कि ये हर्ब है या श्रब है या ट्री है। ठीक, एनिमल, एनिमल को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक वो जिनके अंदर आरबीसी नहीं था, एक वो जिनके अंदर आरबीसी था। तो आरबीसी होगा तो आपका जो ब्लड का कलर होगा वो थोड़ा लाल होगा। तो एनिमल्स को दो में डिवाइड किया गया, अनेमा और इनेमा। तो अनेमा के अंदर आपका आरबीसी एब्सेंट था और यहां पर आरबीसी आपका प्रेजेंट था। तो ये हो गया आपका एरिस्टोटल साहब। नेक्स्ट आप जाएंगे तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन। बच्चों टू किंगडम क्लासिफिकेशन लीनियस साहब ने दिया था। तो अगर मैं कहूं किसने दिया था तो आप बोलेंगे लीनियस। क्राइटेरिया क्या था? क्राइटेरिया काफी सारे थे, बट एनसीईआरटी में सारे क्राइटेरिया मेंशन नहीं किए। तो जो मेन क्राइटेरिया था, ठीक है, अरे सिनेमा नहीं है, अनेमा या इनेमा है, ठीक है, जब तक ये सिनेमा रहेगा ना क्राइटेरिया, तो क्राइटेरिया में आपका आ गया, क्राइटेरिया में आपका आ गया प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल। तो इनका जो मेन क्राइटेरिया था वो था प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल। जिनके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट थी उनको प्लांटे में रख दिया, जिनके अंदर सेल वॉल नहीं थी उनको एनिमेलिया में रख दिया। तो सेल वॉल प्लांटे में मिलती है, एनिमेलिया के अंदर नहीं मिलती। तो बच्चों जिन, जिन ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल वॉल एब्सेंट थी उनको एनिमेलिया में रखा, जिनके अंदर सेल वॉल प्रेजेंट थी उनको प्लांटे में रख दिया। तो आपके टू किंगडम हो गए, प्लांटे और एनिमेलिया। इनके अंदर आपके कौन आए? इनके अंदर आए वर्टिब्रेट, इनवर्टिब्रेट और प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ में जैसे मैं आपको बोलूं अमीबा, ठीक, मैं आपको बोलूं पैरामीशियम। तो आपसे कोई बोले कि प्रोटोजोआ को टू किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग कहां रखा, तो आप बोलेंगे प्रोटोजोआ को टू किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग एनिमेलिया में रख दिया। यहां आपके कौन-कौन आए जिनमें सेल वॉल मिलेगी? एल्गी आ गया, ब्रायोफाइट आ गया, टेरिडो आ गया, जिम्नो आ गया, एनजीओ आ गया। मतलब आपके सारे के सारे क्या आ गए, प्लांट्स इसके अंदर आ गए। और क्या क्या आया? बैक्टीरिया आ गया, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल है। और क्या आया? फंगस आया, फंगस में भी सेल वॉल है। जिनके अंदर सेल वॉल है उनको उठा के प्लांटे के अंदर रख दिया गया। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है वाई सेल वॉल। इन्होंने सेल वॉल ही क्राइटेरिया क्यों लिया? भाई सेल वॉल इसलिए लिया क्योंकि easy to categorize, easy to categorize organism. भाई दिमाग लगाना ही नहीं था, <laughs> दिमाग लगाना ही नहीं था, बस माइक्रोस्कोप से देखना था, जिनके पास सेल वॉल है उसको उठा के प्लांटे में रख दो, जिनमें सेल वॉल नहीं है उनको उठा के एनिमेलिया में रख दो। तो ये क्राइटेरिया से इनका क्लासिफिकेशन इजी पड़ता था। ठीक, many organism not fall in any category, काफी सारे ऑर्गेनिज्म थे जो किसी भी कैटेगरी में सूट नहीं करते थे। जैसे मैं एग्जांपल बोलूं आपसे, एक है आपका युगलिना। अब आपको मालूम है कि युगलिना के अंदर आपकी सेल वॉल एब्सेंट है, लेकिन यूग्लीना फोटोसिंथेसिस भी करता है। अब सेल वॉल नहीं है, ये कैरेक्टर हो गया एनिमल का, फोटोसिंथेसिस करता है, ये कैरेक्टर हुआ प्लांट का। तो ऐसे काफी ऑर्गेनिज्म थे जिनको कहां रखें ये इजी नहीं था कि भाई यूग्लीना को प्लांटे में रखें या एनिमेलिया में रखें, इसमें तो प्लांट के भी कैरेक्टर हैं और एनिमल के भी कैरेक्टर हैं, ठीक है। So it was not, so it was not best classification, best classification, ये बेस्ट क्लासिफिकेशन नहीं था क्योंकि ये बहुत ज्यादा क्राइटेरिया को फॉलो नहीं करता। आप मेरी बात को समझिए, एक क्लास में 50 बच्चे हैं जिनमें 25 लड़के हैं और 25 लड़कियां हैं। मैं आपको कहूं कि मैं इन बच्चों को सिर्फ एक ही क्राइटेरिया के बेसिस पे क्लासिफाई करूंगा, वो है जेंडर। तो भाई 25 लड़के हो जाएंगे, 25 लड़कियां हो जाएंगी। लेकिन अगर मैं कहूं कि क्राइटेरिया बढ़ाऊंगा, इनमें कौन दो चोटी करके आती है, कौन एक चोटी करके आती है, कौन बच्चे चश्मा लगाते हैं, कौन चश्मा नहीं लगाते, कौन लंच बॉक्स लेके आते हैं, कौन लंच बॉक्स नहीं लाते, कौन साइकिल से आते हैं, कौन एक्टिवा से आते हैं, तो अगर मैं क्राइटेरिया बढ़ाऊंगा तो अब जो ग्रुप बनेंगे वो 25-25 के नहीं बनेंगे, वो 5 6 4। तो जब आप क्राइटेरिया बढ़ाते हो तो आपका क्लासिफिकेशन बेस्ट होता है। टू किंगडम क्लासिफिकेशन में क्राइटेरिया कम थे और उसमें भी मेन क्राइटेरिया सिर्फ आपका सेल वॉल था, तो इसलिए दिक्कत आ रही थी। ड्रॉबैक, ड्रॉबैक को समझिएगा कि इनका ड्रॉबैक क्या था। पहले तो आप ये देखिए, algae, bryo, pterido, gymno, angio, bacteria, fungus. यहां पर मैं लिख देता हूं प्रोकैरियोट और यहां लिख देता हूं यूकैरियोट। एल्गी क्या है? Eukaryote. Bryophyte eukaryote, pteridophyte eukaryote, gymnosperm eukaryote, angiosperm eukaryote, bacteria prokaryote, fungus eukaryote. तो इन्होंने प्लांटे के अंदर ये सब रखा, जिनमें से काफी लोग यूकैरियोट हैं और कुछ प्रोकैरियोट हैं। मतलब इन्होंने प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को एक साथ एक ही किंगडम में रख दिया, जो कि अच्छी बात नहीं है। कुछ तो लिहाज कीजिए माथुर साहब, प्रोकैरियोट और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म को आप एक साथ प्लांटे में रख रहे हैं। इसका मतलब डिडंट डिफरेंशिएट बिटवीन, किस किस के बीच में डिफरेंशिएट नहीं किया, प्रोकैरियोट के बीच में और यूकैरियोट के बीच में। यह था इनका पहला ड्रॉबैक। ठीक, दूसरी चीज समझिए, ऑटोट्रॉप और heterotroph. Algae autotroph, bryo autotroph, pterido autotroph, gymno autotroph, angio autotroph. Bacteria heterotroph भी है, मेनली हेटेरोट्रॉप है, बैक्टीरिया मेनली हेटेरोट्रॉप है बट ऑटोट्रॉप भी है। फंगस जो है वो आपका हेटेरोट्रॉप है। तो भाई कुछ तो लिहाज कीजिए माथुर साहब, ऑटोट्रॉप और हेटेरोट्रॉपिक ऑर्गेनिज्म को आप एक साथ प्लांटे किंगडम में रख रहे हैं, यह बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। Did not differentiate between autotroph and heterotroph. ठीक है, तीसरी चीज देखिए, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। अगर मैं आपसे बात करता हूं एल्गी, एल्गी क्या है? एल्गी मेनली मल्टीसेलुलर है, लेकिन इन्होंने यहां पर कुछ और एल्गी को भी रखा, जैसे क्लोरेला और क्लैमाइडोमोनास। क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास दोनों के दोनों कैसे एल्गी हैं? दोनों के दोनों यूनिसेलुलर हैं। मल्टीसेलुलर का मैं एक एग्जांपल आपको दे देता हूं, स्पाइरोगायरा। मल्टीसेलुलर का मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूं, मल्टीसेलुलर का मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूं यहां पर स्पाइरोगायरा। तो एल्गी मेनली मल्टीसेलुलर है, बट उनमें कुछ यूनिसेलुलर एल्गी हैं जैसे Chlorella Chlamydomonas. Chlorella Chlamydomonas unicellular algae है, स्पाइरोगायरा मल्टीसेलुलर एल्गी है। ठीक, तो आपने मल्टीसेलुलर और यूनिसेलुलर एल्गी को साथ में रखा। ठीक है, ब्रायोफाइट्स जो हैं वो कैसे हैं? Multicellular, pteridophyte multicellular, gymnosperm multicellular, angiosperm multicellular, bacteria unicellular, fungus mainly multicellular, mainly multicellular, ठीक, बट ईस्ट यूनिसेलुलर होता है। तो आपने मल्टीसेलुलर और यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में डिफरेंशिएट नहीं किया, इन दोनों को एक ही घर में रख दिया। कुछ तो लिहाज कीजिए माथुर साहब, एक महीना रह गया है, अब तो पढ़ लो, अब भी Telegram number, chat ID, insta ID मांग रहे हो। ठीक, तो इन्होंने डिफरेंशिएट नहीं किया किसके बीच में, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के बीच में। ठीक, तो ये इनके ड्रॉबैक्स थे। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां लिखा हुआ है कि जो फंगस होते हैं वो आपके हेटेरोट्रॉप्स होते हैं, ग्रीन प्लांट्स आपके ऑटोट्रॉप्स होते हैं। आपने ऑटोट्रॉप और हेटेरोट्रॉप्स, फंगस और ग्रीन प्लांट, आपने हेटेरोट्रॉप्स और ऑटोट्रॉप्स, आपने हेटेरोट्रॉप्स और ऑटोट्रॉप को एक साथ में रख दिया, लेकिन, लेकिन इनकी सेल वॉल क्या थी, डिफरेंट थी। हालांकि इनकी सेल वॉल डिफरेंट थी, बट फिर भी आपने इनको साथ में रख दिया, ऑटोट्रॉप और हेटेरोट्रॉप। फंगस की जो सेल वॉल है वो आपकी बनी है किससे, काइटिन से, और प्लांट की जो सेल वॉल है वो बनी है सेलुलोज से। अब आपने सेल वॉल का कॉम्पोजिशन तो क्राइटेरिया लिया ही नहीं था, आपने तो क्राइटेरिया लिया कि सेल वॉल या तो मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो सेल वॉल का मिलना या ना मिलना आपका क्राइटेरिया था, सेल वॉल का कॉम्पोजिशन आपका क्राइटेरिया नहीं था। इन दो लोगों को आपने साथ में रख दिया, हालांकि इनकी सेल वॉल में भी डिफरेंस था। और एल्गी वाला पॉइंट मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं कि आपने यूनिसेलुलर एल्गी क्लोरेला क्लैमिडोमोनास और मल्टीसेलुलर एल्गी स्पायरा को एक साथ में रखा। बच्चों ये सब कुछ गलतियां थी, यहां तक समझ में आया तो आप एक बार यस लिख दीजिए। यहां तक आपको समझ में आया तो आप एक बार यस लिख दीजिए। नेक्स्ट है थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन। दो तो आपको मिल गए, प्लांटे और एनिमेलिया। थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन जो था वो दिया था हैकल साहब ने। थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था हैकल साहब ने। दो आपके पास पहले से ही थे, तीसरे नंबर का एक नया आया जिसको आपने बोला प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा बनाया गया यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए। ध्यान से मेरी बात को समझिएगा, ठीक है, ध्यान से, बहुत ज्यादा मेरी बात को एकदम ध्यान से आप समझिएगा। अब जो आपका थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन था, जो आपका थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन था, ध्यान से देखिएगा, इसमें क्या किया गया। एक तो आपके पास ये रहा आपका प्रोटिस्टा। अब प्रोटिस्टा के अंदर कौन-कौन आए? प्रोटिस्टा के अंदर कौन-कौन आए बच्चों? क्लोरेला और क्लेमाइडोमोनास प्रोटिस्टा में आ गए। ठीक, ये दोनों के दोनों कैसे हैं? ये दोनों के दोनों यूनिसेलुलर यूकैरियोट हैं। तो टू किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास जो थे, टू किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास जो थे वो प्लांटे में थे, बट थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास प्रोटिस्टा में थे। टू किंगडम के अकॉर्डिंग, टू किंगडम के अकॉर्डिंग, टू किंगडम के अकॉर्डिंग प्रोटोजोआ एनिमेलिया में था, लेकिन थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग, थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग आपका जो प्रोटोजोआ है, आपका जो प्रोटोजोआ है वो आपका इसके अंदर प्रेजेंट था। और इसके अंदर क्या रखा गया था? और इसके अंदर बैक्टीरिया भी था और इसके अंदर फंगस भी था। तो अगर मैं आपसे कहूं आपको दो चीजें याद करनी है, क्या याद रखना है? आपको दो चीजें याद रखनी है। क्या याद रखना है कि टू किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास कहां था? टू किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास जो था वो प्लांटे में था, बट थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास प्रोटिस्टा में था। टू किंगडम के अकॉर्डिंग प्रोटोजोआ कहां था? एनिमेलिया में था। थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग आपका प्रोटोजोआ प्रोटिस्टा में था। तो वो पहला किंगडम कौन सा था? वो फर्स्ट क्लासिफिकेशन कौन सा था जो पहली बार, जो पहली बार क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास अमीबा पैरामीशियम को एक साथ लाया? बताओ ये चारों के चारों एक साथ किस क्लासिफिकेशन में, किस किंगडम में एक साथ आए? बताओ जरा। पहली बार ये सब के सब एक साथ प्रोटिस्टा के अंदर आए, किस क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग? थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग। ठीक, यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस रखिए। बैक्टीरिया और फंगस प्रोटिस्टा में थे थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग, लेकिन टू किंगडम के अकॉर्डिंग ये आपके प्लांटे के अंदर थे।
फोर एंड फाइव, प्लांटे मिल गया, एनिमेलिया मिल गया, प्रोटिस्टा मिल गया, ठीक। यहां नया आया फोर्थ नंबर का, कौन आया? मोनेरा आया। मोनेरा बेसिकली किसके लिए बनाया गया था? ये बेसिकली बनाया गया था बैक्टीरिया के लिए, आपका ब्लू ग्रीन एल्गी के लिए, और कुछ प्रिमिटिव बैक्टीरिया होते हैं जिनको आप कहते हैं आर्की बैक्टीरिया, जिनको आप कहते हैं आर्की बैक्टीरिया, ठीक। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन 1969 में दिया था आर एच विटेकर साहब के द्वारा। प्लांटे आ गया, एनिमेलिया आ गया, प्रोटिस्टा आ गया, मोनेरा आ गया, ठीक। क्या बच गया? क्या बच गया? फंगस बच गया। तो जो फिफ्थ किंगडम आया यहां, वो आया आपका फंगस। तो बच्चों इसके अकॉर्डिंग अगर कोई आपसे पूछे कि आप बताइए क्लोरेला क्लाइमोडोमोनास कहां है, तो फिफ्थ किंगडम के अकॉर्डिंग क्लोरेला क्लेमाइडोमोनास, आपका अमीबा, आपका पैरामीशियम, ये सब आपके प्रेजेंट हैं प्रोटिस्टा के अंदर। बैक्टीरिया है मोनेरा के अंदर, ठीक। प्लांटे, एनिमेलिया और फंगस का एक नया किंगडम बन गया। तो ये है आपका फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए। नेक्स्ट है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया क्या था, ठीक है, क्राइटेरिया क्या था। तो क्राइटेरिया की बात करते हैं तो ये पांच क्राइटेरिया थे: cell structure, body organisation, reproduction, nutrition, phylogeny. तो बच्चों ये फाइव क्राइटेरिया आपके थे। सेल स्ट्रक्चर मतलब कौन प्रोकैरियोट है और कौन यूकैरियोट है। ये प्रोकैरियोट है, ये यूकैरियोट है, ये यूकैरियोट है, ये यूकैरियोट है, ये यूकैरियोट है। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, कौन यूनिसेलुलर है और कौन मल्टीसेलुलर है, ठीक। अब ये कैसा है? यूनिसेलुलर है। प्रोटिस्टा कैसा है? यूनिसेलुलर है। ये मोस्टली कैसा है? मोस्टली कैसा है? ये मोस्टली मल्टीसेलुलर है, ठीक, मोस्टली मल्टीसेलुलर है। बट फंगस में आता है ईस्ट। ईस्ट कैसा है? यूनिसेलुलर है। मतलब यहां पर सेल्स लूजली अरेंज होती हैं, सेल्स लूजली अरेंज होती हैं, जिसको आप कहते हैं लूज टिश्यू।
जिसको आप बोलते हैं लूज टिश्यू, और यहां पर आपका टिश्यू लेवल भी है, आपका ऑर्गन लेवल भी है, यहां आपका टिश्यू भी है, आपका ऑर्गन भी है, और आपके ऑर्गन सिस्टम भी आपके प्रेजेंट हैं। तो बच्चों आपसे पूछे कौन uni-, unicellular, unicellular, mostly multicellular, multicellular, और ये भी आपका मल्टी सेलुलर। तो ये आपको बॉडी ऑर्गेनाइजेशन आपको यहां पर पता चल गया है। ठीक सर, सीधा चैट, क्या देखूं चैट में, क्या देखूं चैट में? एस्कोमाइसिटीज का पार्ट है ईस्ट, ठीक है, जब फंगस पढ़ाएंगे तो बता देंगे कि एस्कोमाइसिटीज का पार्ट है ईस्ट। ठीक, देख लिया चैट में। अब और क्या देखूं चैट में, और क्या देखूं चैट में, पढ़ाऊं या चैट में देखूं? एक महीना रह गया है, एक महीना भी नहीं रहा NEET के लिए, एक महीना भी नहीं रहा NEET के लिए, इसलिए मैं आया सीधा एक मिनट बात की, इनफ ऑफ टॉक बोला और पढ़ाना स्टार्ट कर दिया। ठीक, आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दी कंप्लीट करेंगे क्वालिटी के साथ, आप जल्दी घर पे जाएंगे और सेल्फ स्टडी करेंगे। ठीक, आइए रिप्रोडक्शन। मोनेरा के अंदर सिर्फ कौन सा रिप्रोडक्शन होता है? एसेक्सुअल होता है। प्रोटिस्टा के अंदर एसेक्सुअल भी है, ठीक है, एसेक्सुअल भी है और सेक्सुअल भी है। फंगस में एसेक्सुअल भी है, सेक्सुअल भी है। प्लांटे में एसेक्सुअल भी है और सेक्सुअल भी है। एसेक्सुअल को यहां पर बोल देते हैं वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव। और एनिमेलिया के अंदर है आपका सेक्सुअल। ठीक, ये आपका हो गया। उसके बाद है आपका न्यूट्रिशन। मोनेरा जो होते हैं वो ऑटोट्रॉप्स हैं और हेटेरोट्रॉप्स भी हैं, मेनली हेटेरोट्रॉप्स हैं। मेनली क्या है, ठीक है, रिया मेहरा लिख रही है if you comfortable so talk with me about your relationship. अरे रिया, पहले बता देता हूं ये रिया नहीं है, ये रोहन है, रिया का भेस बदल के बैठा हुआ है। समझ में आया? मोहे मोहे हो जाएगा। ठीक, अगर ये रोहन है तो मोहे मोहे हो गई, अगर ये सच में रिया है तो तब भी मोहे मोहे ही होगा बेटा। ठीक है, आ जाओ।
कविता लिख रही है सर अमीबा तो प्रोकैरियोट है। अरे कविता छोड़, अब समझा नहीं सकता मैं अमीबा क्या है, ठीक है। अब, अब मैं अमीबा बताऊं क्या है, प्रोकैरियोट नहीं है बेटा। ऑटोट्रॉप्स एंड हेटेरोट्रॉप्स, ठीक है। ऑटोट्रॉप्स में दो कैटेगरी है, ठीक। ये लाइट एनर्जी की हेल्प से खाना बनाएंगे तो आप इनको फोटो ऑटोट्रॉप बोलेंगे, और अगर ये केमिकल एनर्जी की हेल्प से खाना बनाएंगे तो आप इनको कीमो ऑटोट्रॉप्स बोलेंगे। बच्चों केमिकल एनर्जी का क्या मतलब होता है? मान लीजिए आपके पास कोई इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, अमोनिया मान लीजिए, ठीक। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के ऑक्सीडेशन से जो एनर्जी निकलती है उस एनर्जी को बोलते हैं केमिकल एनर्जी, और उस केमिकल एनर्जी को यूटिलाइज करके फूड बनाया जाता है। फिर से सुन सकते हैं आप, ठीक है, जैसे H2S हो गया, जैसे अमीबा, अ, ये अमोनिया हो गया, ठीक। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के ऑक्सीडेशन से जो एनर्जी रिलीज होती है उस एनर्जी को यूटिलाइज करके अगर फूड बनाते हैं तो उसको कीमो ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं, केमिकल एनर्जी। तो फोटो ऑटोट्रॉप्स में एनर्जी कैसी होगी? फोटो ऑटोट्रॉप्स में एनर्जी होगी लाइट एनर्जी। कीमो ऑटोट्रॉप्स में जो एनर्जी होगी वो होगी केमिकल। तो ऑटोट्रॉप्स भी हैं, हेटेरोट्रॉप्स भी हैं। मेनली आपके क्या हैं? हेटेरोट्रॉप्स हैं। प्रोटिस्टा के अंदर ऑटोट्रॉप्स मिलेंगे लेकिन सिर्फ फोटो ऑटोट्रॉप्स मिलेंगे। सिर्फ कौन से मिलेंगे? फोटो ऑटोट्रॉप्स। और आपके हेटेरोट्रॉप्स भी यहां पर मिलेंगे, आपके हेटेरोट्रॉप्स भी मिलेंगे। हेटेरोट्रॉप्स में आपके सैप्रोफिटिक मिलेंगे जो डेड डिकेइंग पे फीड करेंगे, आपके पैरासिटिक भी मिलेंगे, आपके होलोजोइक भी मिलेंगे। होलोजोइक मतलब जो एनिमल्स के अंदर होता है, ठीक, फर्स्ट इंजेशन देन उसका डाइजेशन। सैप्रोफिटिक डेड डिकेइंग पे जो फीड करते हैं, मरे हुए लोगों पे जो फीड करते हैं, ठीक, पेड़ से पत्ते गिरे डेड हो गए, उनके ऊपर जो फीड करते हैं। सैप्रोफिटिक, पैरासिटिक, होलोजोइक, हेटेरोट्रॉप्स के अंदर आ गए। फंगस जो होता है, फंगस तो खाना नहीं बनाएगा। फंगस कैसा है? हेटेरोट्रॉप्स है, और हेटेरोट्रॉप्स में यहां पर आपका सैप्रोफिटिक मिलेगा, आपका कैसा मिलेगा? पैरासिटिक मिलेगा, ठीक। प्लांटे की मैं बात करता हूं तो प्लांटा, प्लांटा, सॉरी, प्लांटे जो है वो क्या है, मेनली क्या है, सब खाना ही बनाते हैं, वो आपके क्या हो गए? ऑटोट्रॉप्स हो गए, ठीक। एनिमेलिया की मैं बात करता हूं तो एनिमेलिया क्या है? हेटेरोट्रॉप्स हैं, जिनमें आपके सैप्रोफिटिक मिलेंगे, आपके पैरासिटिक मिलेंगे, आपके होलोजोइक मिलेंगे। ठीक, फाइलोजेनी का मतलब होता है इवोल्यूशनरी हिस्ट्री। इवोल्यूशनरी हिस्ट्री मतलब आप जब भी कोई क्लासिफिकेशन देंगे तो आप इस चीज का ध्यान रखेंगे कि कौन किससे इवॉल्व हुआ। जैसे कि एल्गी से ब्रायोफाइट इवॉल्व हुए, ब्रायोफाइट से टेरिडोफाइट इवॉल्व हुए, टेरिडोफाइट से जिम्नोस्पर्म इवॉल्व हुए, जिम्नोस्पर्म से एंजियोस्पर्म इवॉल्व हुए। ठीक, तो आप इस तरीके से एंसेस्टर्स की रिस्पेक्ट करेंगे, ध्यान रखेंगे अपने क्लासिफिकेशन के टाइम। ठीक, तो ज्यादा हम इसकी बात नहीं करेंगे। ये पांच आपके क्राइटेरिया थे। इसके अलावा एनसीईआरटी में दो और लिखे हैं, बट वो क्राइटेरिया नहीं है। I repeat, mark my words, दो चीजें और लिखी हुई हैं उसके अंदर, एक तो न्यूक्लियस से रिलेटेड है और एक सेल वॉल से रिलेटेड है, बट वो दोनों क्राइटेरिया में नहीं आते। किताब के अंदर टेबल में दिया हुआ है डिफरेंस की फॉर्म में। Write little larger because I can't see properly in my mobile. ठीक है सुंदर राम, ठीक है, करता हूं अभी थोड़ा मेक it large करता हूं। तो जो दो मैं बोल रहा हूं, सेल वॉल और दूसरा न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये दोनों इसके क्राइटेरिया नहीं है। एनसीईआरटी में टेबल की फॉर्म में, डिफरेंस की फॉर्म में दिया है, तो उन्होंने भी कहीं ये मेंशन नहीं किया कि ये क्राइटेरिया है। तो मैं आपको उनको भी बता देता हूं, उसको दूसरे कलर से बता देता हूं। ठीक, nuclear membrane, nuclear membrane criteria नहीं है, ग्रीन पेन से लिख रहा हूं, ध्यान से देखिएगा। मोनेरा में नहीं होती, प्रोटिस्टा में है, फंगस में है, प्लांटे में है, एनिमेलिया में है। और एक डिफरेंस और दिया हुआ है, वो है सेल वॉल का, वो है सेल वॉल का। मोनेरा की सेल वॉल जो है वो नॉन सेलुलोजिक है, मतलब सेल वॉल में सेलुलोज नहीं मिलता। आपको मालूम है पेप्टाइडोग्लाइकन मिलता है, cell the unit of life में बताया था। ठीक, प्रोटिस्टा में कुछ के अंदर सेलुलोजिक सेल वॉल मिलेगी, ठीक, सम या फ्यू, कुछ के अंदर आपकी सेलुलोजिक सेल वॉल मिल जाएगी। फंगस की सेल वॉल काइटिन से बनी है, तो फंगस की सेल वॉल भी कैसी हो गई है, नॉन सेलुलोजिक हो गई है। मैं एक्सेप्शन पे नहीं जा रहा, अगर ज्ञान देने वाली बात है तो मैं भी आपको बता सकता हूं कि फंगस में एक क्लास होती है ऊमाइसिटीज, जिसकी सेल वॉल, मतलब जो फंगस ऊमाइसिटीज क्लास में आते हैं उनकी सेल वॉल काइटिन से नहीं बनती, उनकी सेल वॉल सेलुलोज से बनती है। यह ज्ञान देने वाली बात है। जनरल बोलूंगा तो फंगस की सेल वॉल किससे बनती है? काइटिन से बनती है, मतलब नॉन सेलुलोजिक है। प्लांटे में सेलुलोजिक है और एनिमेलिया में सेल वॉल जो है एब्सेंट है। तो बच्चों ये हमने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन कर लिया। बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो एक बार आप हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए। यहां तक की आपको पढ़ाई समझ में आई तो आप एक बार यस लिख दीजिए। सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन, भाई पांच किंगडम क्या थे? मोनेरा था, प्रोटिस्टा था, फंगस था, प्लांटे था, एनिमेलिया थे, यही थे फाइव किंगडम आपके। अब इन्होंने मोनेरा को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। एक को इन्होंने बोला archaebacteria, archaebacteria, archaebacteria primitive bacteria होते हैं, प्रिमिटिव बैक्टीरिया है। तो आर्की बैक्टीरिया और बैक्टीरिया में देखिए आप जो नॉर्मल बोलते हैं, ठीक है, और दूसरा है आपका you bacteria, ठीक, दूसरा है you bacteria. आप जो नॉर्मल बोलते हैं बैक्टीरिया, आपने बोला बैक्टीरिया तो आप बोलते हैं you bacteria. इनके अलावा कुछ और भी बैक्टीरिया होते हैं जो बहुत प्रिमिटिव होते हैं, उनको बोलते हैं आर्की बैक्टीरिया, जिनके अंदर मिथेनोजेंस वगैरह जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि इनके बीच में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ऐसा नहीं है। दोनों में सेवेंटी एस राइबोसोम है, दोनों का डीएनए आपका सर्कुलर है। कुछ कैरेक्टर्स हैं जो इन बैक्टीरिया और इन बैक्टीरिया के डिफरेंस हैं, वो मैं आपको बता दूंगा, आगे जाके मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। जैसे कि इसकी जो सेल वॉल है, इसकी सेल वॉल में पेप्टाइडोग्लाइकन प्रेजेंट है, बट इसकी सेल वॉल में पेप्टाइडोग्लाइकन क्या है? एब्सेंट है, ठीक। तो अब आप काउंट करिए, archaebacteria, eubacteria, protista, fungus, Plantae, Animalia, आपके टोटल सिक्स किंगडम हो गए। और ये जिसने दिया था उनका नाम था कार्ल वूस, उनका नाम था कार्ल वूस, कार्ल वूस साहब ने दिया था। तो अब सिक्स किंगडम आर्की बैक्टीरिया एक दो तीन चार पांच छह।
अब इनसे डोमेन बनाई गई, प्रोटिस्टा, फंगस, प्लांटे, एनिमेलिया। ये चारों के चारों कैसे हैं सर? ये चारों के चारों यूकैरियोट्स हैं। तो किंगडम को मिलाकर जो चीज बनती है उसको डोमेन बोलते हैं। तो यहां से एक डोमेन बनाई गई जिसको आप बोलते हैं यूकैरिया। ये चारों यूकैरियोट्स हैं, तो इन चार किंगडम से मिलाकर बनाई गई डोमेन उसको बोला यूकैरिया। तो ये क्या हुई? डोमेन हुई। डोमेन के अंदर आते हैं किंगडम। तो इन चार किंगडम से मिलाकर एक डोमेन बनी यूकैरिया। ठीक, you bacteria से मिलाकर डोमेन बनी बैक्टीरिया और आर्की बैक्टीरिया से मिला के डोमेन बनी आर्किया। तो अगर मैं आपसे कहूं कि अगर मैं आपसे कहूं कि कितनी डोमेन बनी, तीन डोमेन हो गई। पहली डोमेन है आर्किया, दूसरी है बैक्टीरिया, तीसरी है यूकैरिया। मोनेरा से कितनी डोमेन बनी? मोनेरा से दो बनी और इन चार से आपकी एक बनी। तो डोमेन लग रहा है किंगडम से भी बड़ी हो गई, क्योंकि डोमेन के अंदर किंगडम आ रहे हैं। बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई है तो आप यस लिखिए। अब हम एक एक करके पढ़ेंगे। देखिए 10:35 हुए हैं और हमने इतनी सारी चीजें पढ़ ली। तो बच्चों जैसे जैसे समय बीतता गया साइंटिस्ट लोगों को यह रियलाइज हुआ कि आप क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया बढ़ाइए। ठीक, आप सेल वॉल के स्ट्रक्चर पढ़ते थे, आप, आप सेल वॉल का कॉम्पोजिशन लेकर आइए, आप फाइलोजेनी लेकर आइए, आप रिप्रोडक्शन लेकर आइए, आप न्यूट्रिशन लेकर आइए। ठीक है, आप क्राइटेरिया बढ़ाइए। जब आप क्राइटेरिया बढ़ाएंगे तो आपका क्लासिफिकेशन बेस्ट होता जाएगा। तो जैसे जैसे 2 kingdom, 3 kingdom, 4 kingdom, 5 kingdom, 6 kingdom तक आप जाते रहे, दो नाम थे जो चेंज नहीं हुए, प्लांटे और एनिमेलिया। प्लांटे और एनिमेलिया 2 किंगडम में भी थे, 3 किंगडम में भी थे, 4 किंगडम में भी थे, 5 किंगडम में भी थे, 6 किंगडम में भी थे। प्लांटे एनिमेलिया किंगडम 2 किंगडम में भी थे, 3 में भी थे, 4 में भी थे, 5 में भी थे, 6 में भी थे। ठीक ठीक है सर, डोमेन वाला पार्ट एग्जाम में आएगा क्या? छोड़ देना, बाय हार्ट एक बार रीड कर लेना, ठीक, पढ़ लेना। तो 2 kingdom, 3 kingdom, 4 kingdom, 5 kingdom, 6 kingdom में वो दो जो हर उसमें थे वो है प्लांटे और एनिमेलिया। तो प्लांटे और एनिमेलिया हर क्लासिफिकेशन में थे, बट इसके अंदर जो ऑर्गेनिज्म थे वो निकल निकल के एक दूसरे किंगडम में शिफ्ट होते रहे। जैसे chlorella Chlamydomonas, chlorella Chlamydomonas two kingdom के अकॉर्डिंग कहां रखा गया था? प्लांटे में रखा गया था, बट थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग प्रोटिस्टा में रखा गया था। प्रोटोजोआ टू किंगडम के अकॉर्डिंग आपका एनिमेलिया में था, थ्री किंगडम के अकॉर्डिंग प्रोटिस्टा में था। तो ये दो नाम प्लांटे और एनिमेलिया किंगडम तो फिक्स रहे, बट इनके अंदर जो ऑर्गेनिज्म थे वो शिफ्ट होते रहे डिफरेंट किंगडम के अंदर। ये चीज मैंने इसलिए बोली क्योंकि ये लाइन एनसीईआरटी के अंदर लिखी हुई है। मोनेरा, बच्चों मोनेरा जो है इसका जो सोल मेंबर है वो है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया बहुत ज्यादा पाया जाता है, मोस्ट एबेंडेंट ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, और काफी छोटा होता है, ठीक है, स्मॉल होता है, ठीक है। तो मोनेरा का जो सोल मेंबर है वो आपका क्या है? बैक्टीरिया है, ठीक। बैक्टीरिया कैसे होते हैं? बड़े तो नहीं होते, छोटे होते हैं, और ये हर जगह मिलता है, फाउंड एवरीवेयर, हर जगह आपका मिलता है। अगर आप एक मुट्ठी, आप एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आएंगे, हैंडफुल ऑफ सॉइल, एक मुट्ठी मिट्टी लेकर आएंगे तो उसमें भी आपको हंड्रेड बैक्टीरिया मिल जाएंगे। ये बैक्टीरिया ऐसी जगह भी मिलते हैं, मोस्ट हार्श कंडीशन, ये बैक्टीरिया ऐसी जगह भी मिलते हैं जहां पर कोई दूसरी लाइफ एग्जिस्ट करना पसंद नहीं करती। जैसे मैं आपको कहूं hot spring, hot spring, hot spring, जहां टेम्परेचर बहुत ज्यादा पाया जाता है, ठीक है, जहां टेम्परेचर बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो जो वॉल्केनो होता है, ज्वालामुखी होता है, उसमें से जो लावा जो निकलता है, जो मैग्मा होता है, वो मैग्मा, वो मैग्मा देखिए, हॉट स्प्रिंग वो जगह होती है जहां समुद्र का जो पानी होता है वो पानी उस जगह से घूम के आता है जिस जगह पे ज्वालामुखी हुआ हो, वॉल्केनो हुआ हो, जिसकी वजह से उस पानी का तापमान बढ़ जाता है। ऐसे रीजन को हॉट स्प्रिंग बोलते हैं, हॉट सल्फर स्प्रिंग बोलते हैं, ठीक। तो हॉट स्प्रिंग में आपका टेम्परेचर बहुत ज्यादा मिलेगा। ये हॉट स्प्रिंग में मिल सकते हैं आपके, ये आपके डेजर्ट में मिल सकते हैं, ये आपके कोल्ड रीजन में, आर्कटिक और एंटार्क्टिक रीजन में मिल सकते हैं, आपके डीप ओशन में मिल सकते हैं। ठीक, तो बैक्टीरिया जो होते हैं ये आपके पैरासिटिक मोड ऑफ लाइफ में भी मिल सकते हैं। तो ऐसी हार्श कंडीशन में भी ये रहना पसंद रह लेते हैं जहां दूसरी लाइफ फॉर्म एग्जिस्ट करना पसंद नहीं करती। ठीक, ये हल्का सा आपको बैक्टीरिया के बारे में बताया गया। फिर हम आगे गए शेप। बताइए मैंने शेप किस चैप्टर में डिस्कस किया था? अगर आप मेरे रोज के कस्टमर हैं तो आपको पता होगा। बताइए ये मैंने कहां डिस्कस किया था? अगर आप मेरे रोज के कस्टमर हैं तो आपको पता होगा कि शेप ऑफ बैक्टीरिया मैं डिस्कस कर चुका हूं। आप जाइए cell the unit of life में, अभी मत जाना, अभी यहीं बैठे रहना। ठीक, बैक्टीरिया देखने में तो बहुत छोटा सा है, एक सिंपल सा स्ट्रक्चर है, ठीक, लेकिन जब आप इसका न्यूट्रिशन पढ़ोगे, डिफरेंट टाइप का न्यूट्रिशन मिलेगा। आप रिप्रोडक्शन पढ़ोगे तो इसमें आपको एक अलग ही तरह की चीज देखने को मिलेगी, ठीक है, कि इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं मिलता है। ठीक है, तो है तो इतना छोटा सा ही स्ट्रक्चर है, ठीक है, लेकिन बिहेवियर में कैसा है? बिहेवियर में ये इजी नहीं है। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि एक छोटा सा ऑर्गेनिज्म है, अभी इसके बारे में पढ़ के साइड में रख देता हूं, नहीं, आप रिसर्च में जाएंगे, इसके बारे में आपको बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी मिलेगी, भले ही चीज इतनी सी है। E is equal to M C square, छोटी सी इक्वेशन है, बट कितना बड़ा कॉन्सेप्ट है। ठीक, बिहेवियर में कॉम्प्लेक्स है, स्ट्रक्चर में सिंपल है। न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो मेनली जो न्यूट्रिशन मिलता है वो हेटेरोट्रॉप्स मिलता है। ऑटोट्रॉप्स में दो टाइप्स के हैं, ठीक है, एक है फोटो लिथो ऑटोट्रॉप्स। फोटो का मतलब होता है कि जो एनर्जी का सोर्स है वो है आपका लाइट, एनर्जी का सोर्स है लाइट, ठीक है, और कार्बन का जो सोर्स है वो है CO2। Litho का मतलब क्या हुआ? लीथो का मतलब क्या हुआ सर? लीथो का मतलब क्या हुआ? लीथो का मतलब हुआ कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का जो सोर्स है वो है इनऑर्गेनिक कंपाउंड। लीथो का मतलब होता है इनऑर्गेनिक, लीथो का मतलब है इनऑर्गेनिक। जैसे एग्जाम्पल मैं बोला H2S, तो यहां इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का सोर्स, यहां फोटोसिंथेसिस की इक्वेशन में वाटर नहीं होता, H2S होता है, और H2S ही इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन प्रोवाइड करता है। H2S inorganic compound है। तो बच्चों फोटोसिंथेसिस वाले चैप्टर में भी बताया था कि यहां पर वाटर नहीं है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का जो सोर्स है इनऑर्गेनिक कंपाउंड वो H2S है, इसलिए लीथो लिखा। ऑटोट्रॉप्स का बच्चा, ऑटोट्रॉप्स का मतलब तो बच्चा दूसरी तीसरी क्लास में समझ जाता है। वो लोग जो लाइट एनर्जी की हेल्प से खाना बनाएंगे और खाना बनाने के टाइम इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन के लिए इनऑर्गेनिक कंपाउंड H2S या फिर थियोसल्फेट यूज करते हैं, उनको बोलते हैं फोटोलिथो ऑटोट्रॉप्स। तो ये बैक्टीरिया फोटोसिंथेटिक होते हैं, ठीक, फोटोसिंथेटिक होते हैं, जिसमें दो तरह की कैटेगरी जाती है। एक है पर्पल सल्फर बैक्टीरिया, पल पल उसकी यादों में मर रहा हूं, कह दो उसे कि उन यादों की चिता बना के जला दे, बट उन चिता से उठता हुआ धुआं भी उसी के प्यार का होगा। ये चीज NEET में नहीं आएगी, ठीक है। पर्पल सल्फर बैक्टीरिया और दूसरा है आपका ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया। पर्पल और ग्रीन क्यों बोला? इनका कलर है। सल्फर क्यों बोला? क्योंकि आपको पता चल गया होगा H2S use करते हैं, तो ये फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया है, ठीक। ये हमने पहली चीज पढ़ ली ऑटोट्रॉप्स के बारे में। तो ऑटोट्रॉप्स में हमने पहली कैटेगरी क्या पढ़ी? पहली कैटेगरी पढ़ी फोटो ऑटोट्रॉप्स, ठीक है। हम भी थोड़ी बहुत शायरी कभी-कभी कर लेते हैं, लेकिन ये चीज तुरंत याद हो गई। दीपक कह रहा है, अरे दीपक इन चीजों से दूर रहना बेटा, नहीं तो दीपक बुझ जाएगा, ठीक। आ जाओ। अब ऑटोट्रॉप में दूसरा टाइप है कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप। कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप्स ये कौन से बैक्टीरिया होते हैं? ये जो एनर्जी लेते हैं वो केमिकल लेते हैं, ठीक। कार्बन का जो सोर्स है वो CO2 है और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का सोर्स जो है वो आपका इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। जैसे एग्जांपल देखिए आपको बताता हूं, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, अमोनिया, ठीक है, बैलेंस नहीं करूंगा। अमोनिया टूटा किसमें?
नाइट्राइट में टूटा, ठीक है, और नाइट्राइट किसमें टूटा, नाइट्रेट में टूटा। तो जब ये चीजें हो रही होती हैं, अमोनिया का ऑक्सीडेशन हुआ नाइट्राइट, नाइट्राइट का ऑक्सीडेशन हुआ नाइट्रेट, तो इस दौरान आपकी क्या निकलती है, इस दौरान आपकी एनर्जी निकलती है, इस दौरान आपकी एनर्जी निकलती है। इसी एनर्जी को बोलते हैं केमिकल एनर्जी। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड, ये कैसा कंपाउंड है, इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसका क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड के ऑक्सीडेशन से एनर्जी निकलती है, उस एनर्जी को केमिकल एनर्जी बोलते हैं और वो एनर्जी फूड बनाने के लिए यूज होती है। यहां आपका एग्जाम्पल आ गया है नाइट्रोजोमोनास, ठीक है, और यहां आपका आ गया है नाइट्रोबैक्टर। एक और याद कर लो अगर करना चाहो, नाइट्रोकोकस, ठीक, और यहां पर नाइट्रोसिस्टिस। नीचे के दो याद ना कर पाओ कोई बात नहीं, लेकिन नाइट्रोजोमोनास और नाइट्रोबैक्टर याद रखना। अमोनिया से नाइट्राइट नाइट्रोजोमोनास करता है, नाइट्राइट से नाइट्रेट नाइट्रोबैक्टर करता है, ठीक। आयरन बैक्टीरिया भी है, सल्फर बैक्टीरिया भी है। मैं चाहूं तो इनके एग्जाम्पल भी बता सकता हूं, बट किताब में नहीं है। इसके एग्जाम्पल है फेरोबैसिलस, नहीं लिख रहा। सल्फर बैक्टीरिया का एग्जाम्पल है थियोबैसिलस एंड बेजोटा, नहीं लिख रहा, ठीक। आप सिर्फ इसका यूज करिए, बस इतना याद रखिएगा। आयरन बैक्टीरिया, सल्फर बैक्टीरिया भी इन्हीं के अंदर है और ये न्यूट्रिएंट के रिसाइकलिंग करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। न्यूट्रिएंट का रिसाइकलिंग, ठीक है, मतलब जो भी आपकी जो चीजें होती हैं उनको ब्रेक डाउन करेंगे, न्यूट्रिएंट आपका सॉइल में जाएगा, सॉइल से वापस से कहां जाएगा, प्लांट्स में जाएगा, ठीक है। रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है, रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट में हेल्प करते हैं, ये आप याद रखिएगा, ठीक। ये है आपका कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉप। तो आपने ऑटोट्रॉप में दो कैटेगरी देखी, फोटोलिथो ऑटोट्रॉप देखी, ठीक है, खून से लिखी कहानी है, सियाही से नहीं बनेगी, आगे बढ़ाना है तो खून ही मांगेगी, बिल्कुल सही है बेटा। कुछ, कुछ लेक्चर खून से लिखे होते हैं, जैसे प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस और मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का लेक्चर था, याद है क्या थे तुम उस लेक्चर में? 11 घंटे का खतरनाक लेक्चर था प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस का। वो लेक्चर कितना खतरनाक था, वो खून से ही लिखा गया था।
नेक्स्ट है हेट्रोट्रॉप्स, ठीक है। ज्यादातर बैक्टीरिया कैसे होते हैं? हेट्रोट्रॉप्स होते हैं। तो मोस्टली बैक्टीरिया कैसे होते हैं? हेट्रोट्रॉप्स होते हैं। और हेट्रोट्रॉपिक बैक्टीरिया में मोस्टली क्या मिलते हैं? डिकम्पोजर मिलते हैं, ठीक है, डिकम्पोजर मिलते हैं। डिकम्पोजर कौन हुए? डिकम्पोजर कौन बैक्टीरिया हुए जो किस पे फीड करेंगे? जो डेड और डिकेइंग मटेरियल पर फीड करते हैं, जो डेड और डिकेइंग मटेरियल पर फीड करते हैं। तो सर उन बैक्टीरिया को तो हम सैप्रोफिटिक भी बोलते हैं, बिल्कुल सही। तो अगर कहीं पर सैप्रोफिटिक बैक्टीरिया है जैसे स्यूडोमोनास, वो आपके कहां जाएंगे? वो आपके हेट्रोट्रॉप्स में जाएंगे। और इनका ह्यूमन अफेयर्स, ह्यूमन अफेयर्स का मतलब हमारे लिए, मतलब वेलफेयर, हमारा ह्यूमन वेलफेयर में इनका रोल होता है, हमारे लिए फायदेमंद है। हमारे लिए इनका क्या फायदा है? देखिए, कर्ड है, दूध, हे माई दूध दे दे, तो मिल्क से आपने बनाया कर्ड। ये बनाने के लिए जो बैक्टीरिया है वो है लैक्टोबैसिलस। तो भैया दही तो घरों घरों में यूज होती है, है ना, दही तो घरों में ह्यूमन वेलफेयर में यूज हो रही है। तो लैक्टोबैसिलस कैसा बैक्टीरिया हुआ? हेट्रोट्रॉप हुआ। ये बैक्टीरिया सबसे ज्यादा एंटीबायोटिक में यूज होते हैं। जैसे एक एंटीबायोटिक सुनी होगी स्ट्रेप्टोमाइसिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक किस बैक्टीरिया से बनाई गई? ये बनाई गई एक बैक्टीरिया से जिसको हमने बोला स्ट्रेप्टोमाइसिस। तो स्ट्रेप्टोमाइसिस कैसा बैक्टीरिया हुआ? हेट्रोट्रॉप हुआ। नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करते हैं। अच्छा, नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करते हैं, जैसे, जैसे सिम्बायोटिक। अगर मैं सिम्बायोटिक की बात करता हूं तो आपको दो बैक्टीरिया याद आते हैं। एक आता है राइजोबियम, तुझे लगी ना शर्म, राइजोबियम। दूसरा, तूने मुझे फोन किया, फ्रैंकिया। फ्रैंकिया, राइजोबियम और फ्रैंकिया, राइजोबियम एंड फ्रैंकिया। तो rhizobium and Frankia, rhizobium gram negative bacteria है, फ्रैंकिया ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है। ग्राम नेगेटिव ग्राम पॉजिटिव की हल्की फुल्की बात किस चैप्टर में की थी बताइए? राइजोबियम जो होता है रॉड जैसा दिखता है, रॉड लाइक बैक्टीरिया है। फ्रैंकिया जो है ये एक फिलामेंटस बैक्टीरिया है, ठीक। और दोनों के दोनों नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। ये कहां मिलता है और ये कहां मिलता है? ये मिलता है रूट ऑफ लेग्यूम्स में। लेग्यूम्स मतलब दालें आ गई, पल्सेस आ गई, मूंगफली आ गई, ग्राउंड नट आ गई, सोयाबीन आ गया, चना आ गया, बीन आ गया, खा ले, ठीक। फिलामेंटस बैक्टीरिया है, ये मिलता है root of non legumes, non leguminous plant. Non leguminous plant, यहां से NEET में क्वेश्चन आया था, आपका हो गया एलनस और दूसरा आपका हो गया है कैजुरीना। ये दोनों के दोनों नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। जब ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं उस टाइम ये कैसे बिहेव करते हैं, उस टाइम ये एनारोबिक होते हैं। तो कोई आपसे पूछे कि जब ये लोग नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं तो उस टाइम ये किस तरह की मोड ऑफ लाइफ जीते हैं, तो आप बोलोगे एनारोबिक। लेकिन अगर कोई आपसे पूछे कि बताओ ये दोनों बैक्टीरिया, क्या ये दोनों बैक्टीरिया जो आपको दिख रहे हैं सिम्बायोटिक है, क्योंकि ये प्लांट की रूट में है, कहां पर है, प्लांट की रूट में है, ठीक। ये दोनों बैक्टीरिया आपके कहां है, प्लांट की रूट में है, तो सिम्बायोटिक हो गए, किसी के साथ है। <laughs> तुम कमरे पे अकेले हो तो फ्री लिविंग है, ठीक। तू, तुम कमरे में अपने पेरेंट्स के साथ हो तो सिम्बायोटिक है। लेकिन अगर कोई आपसे पूछे कि ये दोनों बैक्टीरिया क्या फ्री लिविंग रह सकते हैं, बिना रूट के रह सकते हैं, तो आप क्या लिखोगे? Yes, can live free living, अकेले रह सकते हैं। तुम हंस क्यों रहे हो? समझ तो मैं सब रहा हूं लेकिन मैं बोलूंगा नहीं, समझ में आया? घर वालों ने मना किया है कि जमानत नहीं कराएंगे। तो symbiotic can live free living, अकेले रह सकते हैं, बट जब ये अकेले रहेंगे तब ये एरोबिक रहते हैं, एनारोबिक नहीं रहते। Can live free living in soil, तो जब ये अकेले रहेंगे तब ये, जब ये सॉइल में अकेले रहेंगे, बिना रूट्स के रहेंगे, तो उस टाइम ये एरोबिक रहते हैं और कांट फिक्स नाइट्रोजन, नाइट्रोजन को फिक्स नहीं कर सकते, नाइट्रोजन को फिक्स नहीं कर सकते, ठीक। नाइट्रोजन फिक्सेशन करने के लिए इनको फ्री लिविंग से सिम्बायोटिक में आना पड़ता है, एरोबिक से एनारोबिक में आना पड़ता है, ठीक। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो अकेले ही नाइट्रोजन फिक्सेशन कर देते हैं, उन्हें रूट्स की जरूरत नहीं पड़ती, वो फ्री लिविंग रहते हैं। उनमें दो कंडीशन है, एरोबिक और एनारोबिक। एरोबिक में आया आपका एजेटोबैक्टर और बेजरनिका, और एक और आ गया रोडोस्पाइरलम, और एनारोबिक में आपका आया है क्लोस्ट्रीडियम, एनारोबिक में आया आपका क्लोस्ट्रीडियम। तो बच्चों ये हमारा ऑटोट्रॉप और हेटेरोट्रॉप था। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए। पैरासिटिक बैक्टीरिया, ठीक है, पैरासिटिक बैक्टीरिया है, ठीक है, जो आपका इंफेक्शन करते हैं, ठीक है, पेट्स पे इंफेक्शन कर रहे हैं, एनिमल पे कर रहे हैं, प्लांट्स पे कर रहे हैं, ह्यूमन पे कर रहे हैं, ठीक। जैसे डिजीज, एक दो डिजीज लिखी हुई है, टाइफॉइड लिखी हुई है आपकी, कॉलेरा लिखा है, टिटनेस आपका लिखा हुआ है, एक और लिखा हुआ है सिट्रस कैंकर। बीमारी के बारे में नहीं पढ़ना है इधर, ठीक। करता कौन है? टाइफॉइड कौन करता है? आपका साल्मोनेला टाइफी करता है, ठीक। कोलेरा आपका विब्रियो करता है, ठीक। टिटनेस जो है आपका क्लोस्ट्रीडियम टेटनी करता है, ठीक। सिट्रस कैंकर जो है वो आपका जेंथोमोनास सिट्री करता है, ठीक। तो ये आपका कुछ बीमारियां हैं जो आपको याद करनी है। रिप्रोडक्शन, बैक्टीरिया में रिप्रोडक्शन सिर्फ कौन सा मिलता है? एसेक्सुअल मिलता है। और एसेक्सुअल में दो है, फेवरेबल कंडीशन और एक अनफेवरेबल कंडीशन। जब कंडीशन फेवरेबल होगी सब बढ़िया रहेगा, तो उस टाइम आपका होता है बाइनरी फिशन। बाइनरी फिशन बताने की जरूरत नहीं है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि उसका फेवरेट मोड क्या है, किस मोड से वो करना पसंद करेगा, तो आप बोलेंगे, ठीक है, वो बोलेंगे बाइनरी फिशन उसका फेवरेट मोड है। अनफेवरेबल कंडीशन में स्पोर का नाम तो नहीं लिखा किताब में, सिर्फ स्पोर फॉर्मेशन लिखा है, तो मैं आपको सिर्फ स्पोर का नाम बता देता हूं। अनफेवरेबल कंडीशन में जो स्पोर बनती है वो है एंडोस्पोर। तो ये बैक्टीरिया में एसेक्सुअल में दो हैं, फेवरेबल कंडीशन और अनफेवरेबल कंडीशन।
फिर सर किताब में एक लाइन क्यों लिखी हुई है, sort of sexual reproduction present, ऐसा क्यों लिखा है? आप तो कहते हो कि बैक्टीरिया के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है, बिल्कुल, तो फिर किताब में ये एक लाइन क्यों लिखी हुई है? क्या लिखा है बेटा? ये लिखा है। और एक और चीज, बाइनरी फिजन जो होता है वो किससे होता है? वो होता है एमाइटोसिस से। बच्चों एमाइटोसिस सिलेबस में नहीं है, हमें पढ़ना नहीं है, बस नाम याद रखना, ठीक। ना माइटोसिस होता है, ना मियोसिस होता है, ना गैमेट का फॉर्मेशन होता है, ना फर्टिलाइजेशन होता है, ना जाइगोट बनता है। बाइनरी फिजन यहां जिस मोड से होता है उसको आप कहते हैं एमाइटोसिस। एमाइटोसिस क्या है नहीं बताऊंगा, सिलेबस में नहीं है, बस नाम याद रखना। एक बार क्वेश्चन आया था, ये पूछा था कि बाइनरी फिजन किससे होता है, आंसर गया था एमाइटोसिस, ठीक है, ये आप याद रखना, ठीक। यहां पर जी वन एस जी टू ये सब नहीं होता, G one S G two interphase ये सब नहीं होता। यहां पर डीएनए रेप्लिकेशन जो होता है, ये भी क्वेश्चन आया था NEET में, डीएनए रेप्लिकेशन कब होगा, जी वन एस जी टू या प्रायर टू बाइनरी फिजन। तो आप बोलोगे प्रायर टू बाइनरी फिजन। यहां बाइनरी फिजन से पहले डीएनए रेप्लिकेट कर जाता है, यहां ये जी वन एस और जी टू नहीं होता, ये सब यूकैरियोट में होता है। तो डीएनए रेप्लिकेशन अगर आपसे कोई पूछेगा तो आप कहेंगे prior to binary fission, prior to binary fission, ठीक। चलिए, सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से क्या मतलब है? सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से मतलब है कि एक बैक्टीरिया का डीएनए दूसरे बैक्टीरिया में जाता है, इसको बोला गया है primitive type of DNA transfer. इसी को बोलते हैं जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, इसी को बोलते हैं जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। तो बच्चों primitive method, sort of sexual reproduction का क्या मतलब है? सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को बोला गया है primitive type of DNA transfer. एक बैक्टीरिया का डीएनए दूसरे बैक्टीरिया में ट्रांसफर होता है, इसी को सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोला गया, जिसको तीन तरीके से किया गया है। एक है कॉन्जुगेशन, इनका डिटेल भी हमें नहीं पढ़ना है। दूसरा है ट्रांसफॉर्मेशन, बट किताब में ये लाइन लिखी है एनसीईआरटी में, तो मैं ये लाइन एक्सप्लेन करने के लिए बस थोड़ा सा बता रहा हूं। और एक है आपका ट्रांसडक्शन।
बच्चों कॉन्जुगेशन क्या होता है? कॉन्जुगेशन अगर मैं आपसे कहूं कि भाई कॉन्जुगेशन क्या है, कॉन्जुगेशन आपका क्या है, तो मेरे पास दो बैक्टीरिया हैं, एक है B1 और एक है B2। तो B1 का डीएनए चले जाए B2 में, किसके थ्रू जाए, किसके थ्रू जाए, एक ट्यूब के थ्रू जाए। ये ट्यूब बताओ मैंने कहां बताई थी, किस चैप्टर में बताई थी? इस ट्यूब को बोलते हैं कॉन्जुगेशन ट्यूब। सेल चैप्टर में पढ़ाई थी, जिसको पिलाई बना रहा था। दो बैक्टीरिया के बीच में कांटेक्ट होगा, कांटेक्ट एक ट्यूब के थ्रू होगा, जिस ट्यूब को कॉन्जुगेशन ट्यूब बोलते हैं, जिसके थ्रू B1 का डीएनए B2 में चला गया, तो B1 से B2 में चला गया, इसको बोलते हैं कॉन्जुगेशन। यहां पर भी डीएनए कहां गया, B1 से B2 में गया। तो सर इन दोनों में क्या डिफरेंस है? यहां कांटेक्ट हुआ, यहां कांटेक्ट नहीं हुआ। यहां जो डीएनए गया वो किसके थ्रू गया, वायरस के थ्रू गया। B1 bacteria का डीएनए वायरस B2 में ले जाए, वायरस B1 का डीएनए B2 में ले जाए, ट्रांसडक्शन। बिना वायरस के हो कॉन्जुगेशन, कांटेक्ट के थ्रू हो कॉन्जुगेशन, बिना कॉन्टेक्ट के थ्रू हुआ ट्रांसडक्शन। ट्रांसफॉर्मेशन में क्या हुआ? ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर मान लीजिए ये एक बीकर है और इस बीकर के अंदर क्या है, बैक्टीरिया है, ये है बैक्टीरिया, ठीक, और इसके अंदर ये है सॉल्यूशन, ये क्या है आपका सॉल्यूशन है, ये है आपका सॉल्यूशन, और यहां पर पड़ा हुआ है डीएनए, यहां पर पड़ा हुआ है डीएनए, किसी दूसरे बैक्टीरिया का डीएनए पड़ा हुआ है, और ये डीएनए इस बैक्टीरिया में चले जाए। तो अगर सॉल्यूशन से डीएनए किसी बैक्टीरिया में जाए तो इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। ये तीन तरह का आपका होता है, दो तीन मिनट में हमने इसको बता दिया। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो एक बार आप हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए। पूरा कवर करूंगा एनसीईआरटी का और फुल डिटेल में कवर करूंगा और मिनिमम टाइम में कवर करूंगा। आप पूरा एनसीईआरटी से मिला के देखिएगा पूरा का पूरा, ठीक है, देखते रहिएगा। अब है आपका आर्की बैक्टीरिया, अब है आपका आर्की बैक्टीरिया, अब है आपका आर्की बैक्टीरिया, ठीक। आर्की बैक्टीरिया देखिएगा, आर्की बैक्टीरिया क्या है? आर्की बैक्टीरिया प्रिमिटिव बैक्टीरिया है। Where they can survive, they can survive in harsh condition, Adverse condition. Archaebacteria जो है आपके प्रिमिटिव बैक्टीरिया हैं। तो आप जनरली जो बैक्टीरिया बोलते हो, ठीक है, जिनको आप ट्रू बैक्टीरिया बोलते हो, वो एक्चुअल में आप उनको, जैसे आपने क्या बोला, आप एक आम बोलचाल भाषा में बोलते हो बैक्टीरिया, तो इसका मतलब आपने बोला you bacteria, but इनके अलावा भी कुछ प्रिमिटिव बैक्टीरिया होते हैं जिनको आप आर्की बैक्टीरिया बोलते हैं। इनकी सेल वॉल स्यूडोम्यूरिन की बनी होती है, पेप्टाइडोग्लाइकन की नहीं बनी होती। स्यूडो मतलब फॉल्स म्यूरिन, ठीक है, और इनकी सेल वॉल जो है वो बनी है पेप्टाइडोग्लाइकन की, जिसको आप बोलते हैं म्यूरिन। हिस्टोन प्रोटीन आपको मालूम है कि बैक्टीरिया में एब्सेंट होते हैं, ये आप पढ़ते हुए आए हो, बट इनमें कुछ प्रोटीन होते हैं जो हिस्टोन के साथ रिजेंबल शो करते हैं। तो देखिए डिफरेंस आ गया, डिफरेंस आ गया, ठीक। इनकी जो सेल मेम्ब्रेन होता है, इनकी सेल मेम्ब्रेन में जो लिपिड्स मिलते हैं वो ब्रांच चेन लिपिड मिलते हैं। अब मुझे ब्रांच चेन बताने की जरूरत नहीं है, जैसे मैं बोलूं आपको, अब आईयूपीएसी नेम पढ़े थे छोटे में टू मिथाइल करके, जैसे मैंने बोला टू मिथाइल मतलब ब्रांचिंग है, ठीक। एक होता है बिना ब्रांचिंग के, मतलब जो लिपिड की जो चेन है, जो लिपिड्स हैं वो स्ट्रेट चेन लिपिड है। तो यहां पर मिलते हैं straight chain lipid, straight chain lipid. तो इनके यहां पर ब्रांचिंग नहीं है, यहां आपके मिलेंगे इनकी सेल मेम्ब्रेन में ब्रांच चेन लिपिड। तो ये एडवर्स कंडीशन में, हार्श कंडीशन में क्यों सर्वाइव कर जाते हैं, इसके दो रीजन हैं, बट किताब में एक ही लिखा है। पहला रीजन है इनका डिफरेंट सेल वॉल स्ट्रक्चर। अब डिटेल कुछ लिखा नहीं है तो हमें आपको पढ़ाना नहीं है, आप डायरेक्ट याद रखिए कि एडवर्स कंडीशन में सर्वाइव करने वाली ताकत इनकी सेल वॉल के कॉम्पोजिशन में है, ठीक है। इसके अलावा कुछ उसमें लिखा नहीं है तो हमें ज्यादा पढ़ना नहीं है। दूसरा कारण है इसका, ये एनसीईआरटी में नहीं दिया है, ब्रांच चेन लिपिड। इनसे क्या फर्क पड़ता है कि ये हार्श कंडीशन में है, पहले मेडिकल कॉलेज में पहुंच जा, ज्ञान बाद में ले लेना, किताब में नहीं दिया है। किताब में बस ये लिखा है सेल वॉल स्ट्रक्चर इसका कारण होता है। तो आपने हल्का सा आर्की बैक्टीरिया और you bacteria के अंदर आपने डिफरेंस को देखा। अब हार्श कंडीशन कैसी, हार्श कंडीशन कैसी, हार्श कंडीशन का एग्जाम्पल लिख के बताया हुआ है, ठीक है। तीन टाइप के लोग दिए हुए हैं, एक है मीथेनोजेंस, एक है हेलोफाइल्स और एक है आपका थर्मो एसिडोफाइल्स। ऐसे बैक्टीरिया जो आपके थर्मो मतलब हाई टेम्परेचर, ऐसे बैक्टीरिया जो हाई टेम्परेचर, एसिडोफाइल का मतलब हो गए एसिडिक कंडीशन, हाई टेम्परेचर और एसिडिक कंडीशन, एसिडिक कंडीशन मतलब लो पीएच पर सरवाइव करते हैं, उनको बोलते हैं थर्मो एसिडोफाइल्स। ऐसे बैक्टीरिया जो ऐसी जगह पर सरवाइव करना पसंद करते हैं जहां नमक ज्यादा होता है, सैलिनिटी ज्यादा होती है, सलाइन कंडीशन। ऐसे बैक्टीरिया जो आपका मार्शी रीजन, दलदली रीजन, ठीक है, मार्शी रीजन में आपका रहते हैं, उनको बोलते हैं मीथेनोजेंस। मीथेनोजेंस जो होते हैं ये आपके क्या प्रोड्यूस करते हैं, ये आपके प्रोड्यूस करते हैं मीथेन। बच्चों यहां मैं थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहूंगा, ठीक है, थोड़ा सा प्रकाश डालना चाहूंगा, ठीक है। जैसे मैंने आपको बोला कैटल, मैंने आपको बोला कैटल, कैटल का जो गट है, जो मैं आपका स्टमक बोल रहा हूं, उसका एक पार्ट होता है जिसको आप बोलते हैं र्यूमेन। कैटल का जो स्टमक है उसका एक पार्ट है र्यूमेन, उसका एक पार्ट है र्यूमेन, ठीक। उस र्यूमेन के अंदर जो मीथेनोजन पाया जाता है उस मीथेनोजन का नाम है आपका मिथेनोबैक्टीरियम, याद रखिए आप, या आप याद रखिए र्यूमेनोकोकस, ठीक है, र्यूमेनोकोकस, र्यूमेनोकोकस याद रखिएगा, ठीक है, र्यूमेनोकोकस याद रखिएगा, या तो मिथेनोबैक्टीरिया बोल दो, मिथेनोबैक्टीरियम, या फिर र्यूमेनोकोकस। तो कैटल के गट के र्यूमेन पार्ट में मिलता है र्यूमेनोकोकस, याद रखिए। इसका एक और एग्जाम्पल होता है मिथेनोजेंस का, वो है मिथेनोबैक्टीरियम, ठीक। तो कैटल का जो फूड होता है वो फूड जनरली कैसा होता है, सेलुलोज रिच होता है। तो उसके र्यूमेन पार्ट में जो र्यूमेनोकोकस मिलता है वो उसके स्टमक में जो सेलुलोज होता है उसके डाइजेशन में हेल्प करता है।
तो गाय भैंस जो चारा खाती हैं वो चारा सेलुलोस रिच होता है, वो स्टमक में जाता है, स्टमक में रुमेनोकोकस बैठा हुआ है, वो उस सेलुलोस के डाइजेशन में हेल्प करता है और बदले में इस बैक्टीरिया को वहाँ रहने के लिए जगह मिलती है, इसको शेल्टर मिलता है। तो ये बैक्टीरिया कैटल के अंदर किस तरह की रिलेशनशिप शो करता है? पहला ऑप्शन आया डिस्टेंस रिलेशनशिप डीएलपी प्रोग्राम, दूसरा आया सिम्बायोटिक। तो क्या लगाओगे? इनकी जो रिलेशनशिप होती है वो सिम्बायोटिक रहती है। और गाय भैंस जो गोबर करेंगे, भाई गोबर में भी क्या मिलेगा? गोबर जो होगा एक्सक्रीटा भी क्या होगा? एक्सक्रीटा भी सेलुलोस रिच ही होगा, ठीक है। तो उनके गोबर में ये रुमेनोकोकस भी मिल जाएगा, उनके गोबर में रुमेनोकोकस भी मिल जाएगा, ठीक। और गाय भैंस का ये जो गोबर होता है इसी से आप रूरल एरियाज में क्या प्रोड्यूस करते हो? मीथेन प्रोड्यूस करते हो, मीथेन प्रोड्यूस करते हो। तो बच्चों आपको जब मैं माइक्रोब इन ह्यूमन वेलफेयर पढ़ाऊँगा तो मैं आपको बताऊँगा कि ये जो बैक्टीरिया होते हैं इनको आप बायोगैस प्रोडक्शन में, बायोगैस प्लांट में भी यूज करते हो। मैं आपको बताऊँगा माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर में कि बायोगैस प्लांट में भी इनको हम यूज करते हैं। और ये बैक्टीरिया जो होते हैं एनारोबिक होते हैं, ऑब्लिगेट एनारोब होते हैं, मतलब असली वाले एनारोबिक, ऑक्सीजन की एब्सेंस में ही रहना पसंद करते हैं, असली वाले एनारोबिक, ठीक। तो यहाँ तक आपको सम, ये देखो ये पुच पुच करने लगा फिर से, ऐसे कहता है पुच पुच। यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए। अब है आपका माइकोप्लाज्मा, फिर पढ़ेंगे ब्लू ग्रीन एल्गी, फिर पढ़ेंगे ब्लू ग्रीन एल्गी, और फिर बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी और माइकोप्लाज्मा में डिफरेंस देखेंगे, ठीक है। माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं मिलती, माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं मिलती, इसलिए इनका डेफिनेट शेप नहीं होता, क्योंकि शेप को मेंटेन करती है सेल वॉल। जिनका सेल वॉल नहीं है उनका शेप भी फिक्स नहीं होता, इसलिए आप यहाँ वर्ड यूज करते हैं प्लियोमॉर्फिक। इसको जोकर ऑफ प्लांट किंगडम भी बोलते हैं, बट एनसीईआरटी में नहीं है तो नहीं बता रहा। ये आपका स्मॉलेस्ट सेल है, ये आपका जो है स्मॉलेस्ट सेल है, ये आपका स्मॉलेस्ट सेल है, या मैं कहूँ स्मॉलेस्ट प्रोकैरियोट है। ठीक, अब एक एंटीबायोटिक होती है जिसको आप कहते हैं पेनिसिलिन। क्या बोलते हैं? पेनिसिलिन। बच्चों पेनिसिलिन एंटीबायोटिक अगर किसी बैक्टीरिया को मारती है तो उसकी सेल वॉल को तोड़ देती है, इसलिए बैक्टीरिया मर जाता है। अगर किसी बैक्टीरिया को पेनिसिलिन के द्वारा मारा जाता है, ठीक है, तो पेनिसिलिन किसी बैक्टीरिया में उसको कैसे उसकी कैसे उसको मारती है? पेनिसिलिन उस बैक्टीरिया की सेल वॉल को तोड़ देती है, जिसकी वजह से बैक्टीरिया मर जाता है। अब माइकोप्लाज्मा कह रहा है मेरे पास तो सेल वॉल ही नहीं है, तो पेनिसिलिन मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इसका मतलब ये लोग पेनिसिलिन के लिए सेंसिटिव हुए या इनसेंसिटिव हुए? ये पेनिसिलिन के लिए हुए हैं इनसेंसिटिव। डिस्कवरी बच्चों, कैटल में लंग्स के वहाँ पर जो फ्लूइड मिलता है उस फ्लूइड को बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड। कैटल्स के लंग्स के पास जो फ्लूइड मिलता है उसको बोलते हैं प्लूरल फ्लूइड। वहाँ पर एक ऑर्गेनिज्म को देखा गया, वो ऑर्गेनिज्म कैटल को कर रहा था निमोनिया, निमोनिया, और उस ऑर्गेनिज्म का नाम दिया गया पीपीएलओ, जिसका फुल फॉर्म सेल चैप्टर में लिखा गया था प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। ये माइकोप्लाज्मा की ही श्रेणी है, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। कैटल्स के लंग्स के पास जो फ्लूइड है प्लूरल फ्लूइड, वहाँ एक ऑर्गेनिज्म देखा गया जो कैटल में निमोनिया कर रहा था, उसको बोला गया पीपीएलओ। इज इट बैक्टीरिया? नहीं, ये बैक्टीरिया नहीं है, ये बैक्टीरिया से भी छोटा है। तो बच्चों एक फिल्टर होता है जिसको बोलते हैं बैक्टीरियल फिल्टर। बैक्टीरियल फिल्टर का पोर साइज छोटा होता है, ठीक। बैक्टीरियल एक फिल्टर होता है, जैसे घर में हम चाय छानने के लिए छन्नी यूज करते हैं, फिल्टर ही है। तो एक फिल्टर होता है बैक्टीरियल फिल्टर, तो उस बैक्टीरियल फिल्टर से बैक्टीरिया क्रॉस नहीं हो सकते, बैक्टीरियल फिल्टर से बैक्टीरिया क्रॉस नहीं हो सकते। मतलब जितना बैक्टीरिया का साइज है उससे भी छोटा साइज उन फिल्टर्स की पोर का होता है, तभी तो बैक्टीरिया पास नहीं हो रहे हैं भाई। किसी फिल्टर से बैक्टीरिया पास नहीं हो रहे, इसका मतलब यह हो गया कि इस फिल्टर का पोर साइज बैक्टीरिया के साइज से भी छोटा है, लेकिन इस फिल्टर से माइकोप्लाज्मा पास हो जाता है। इसका मतलब यह हुआ माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया से भी छोटा है। तो is it bacteria? No, because it can pass through bacterial filter. Is it virus? No, because it can grow on synthetic media. मतलब आप लैब में माइकोप्लाज्मा को सिंथेटिक मीडिया, आर्टिफिशियल मीडिया पे ग्रो करा सकते हो, लेकिन वायरस को ग्रो नहीं करा सकते। वायरस तो लिविंग ऑर्गेनिज्म पे ही ग्रो करता है। तो ये बैक्टीरिया भी नहीं है, ये वायरस भी नहीं है। Can survive in absence of O2, oxygen की एब्सेंस में सरवाइव कर जाता है। ये NEET में आया था, ठीक। पैथोजेनिक है दोनों के लिए, प्लांट्स के लिए भी, एनिमल्स के लिए भी, हमें भी इंफेक्शन करता है, हमें भी इंफेक्शन करता है। तो ये आपने थोड़ा सा जाना, ऑक्सीजन की एब्सेंस में कर जाता है सरवाइव, इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है। फिल्टर वाला भी क्वेश्चन NEET में आया हुआ है, आप याद रखेंगे। अब इसके बाद आप थोड़ा सा आगे जाएंगे तो आपको मिलेगा ब्लू ग्रीन एल्गी। अब blue green algae bacteria mycoplasma, बच्चों इसकी जो सेल वॉल है वो पेप्टाइडोग्लाइकन की है। यहां पर सेल वॉल में पेप्टाइडोग्लाइकन भी है, लिपिड भी है, ठीक। और यहां पर सेल वॉल में मैनी लेयर्स प्रेजेंट है, मैनी लेयर्स प्रेजेंट है, ठीक है। यहां सेल वॉल में आपकी ये लेयर्स हटा देता हूं, सिंगल लेयर, ठीक है। मतलब मेनली यहां बैक्टीरिया में आपका पेप्टाइडोग्लाइकन है, यहां सेल वॉल में काफी लेयर्स हैं, और यहां माइकोप्लाज्मा में सेल क्या है, एब्सेंट है। माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल क्या है, एब्सेंट है। राइबोसोम यहां पर भी 70S है, यहां भी 70S है और यहां भी 70S है। हिस्टोन प्रोटीन बैक्टीरिया में एब्सेंट है, ब्लू ग्रीन एल्गी में एब्सेंट है, माइकोप्लाज्मा में एब्सेंट है।
नॉन हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट है, प्रेजेंट है, और यहां पर भी नॉन हिस्टोन प्रोटीन आपका प्रेजेंट है। ठीक, न्यूक्लियोलस एब्सेंट है, एब्सेंट है, एब्सेंट है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, एब्सेंट है, एब्सेंट है। ट्रू क्रोमोसोम वर्ड यूज नहीं करते, ट्रू क्रोमोसोम एब्सेंट है। ठीक है, ट्रू क्रोमोसोम वर्ड यूज नहीं करते, यहां हिस्टोन प्रोटीन नहीं मिलता। यहां भी ट्रू क्रोमोसोम नहीं बोलते, यहां भी ट्रू क्रोमोसोम नहीं बोलते। फॉल्स क्रोमोसोम यहां भी बोलेंगे, यहां भी फॉल्स क्रोमोसोम। फॉल्स क्रोमोसोम किसको बोलते हैं? फॉल्स क्रोमोसोम इसके double standard circular naked DNA को बोलते हैं। इसका डीएनए भी डबल स्टैंडर्ड है, सर्कुलर है, नेकेड है। इसका डीएनए भी डबल स्टैंडर्ड है, सर्कुलर है, नेकेड है, बट कभी-कभी लीनियर डीएनए भी मिल जाता है, सम टाइम लीनियर, कभी-कभी लीनियर डीएनए भी मिलता है कुछ स्पीशीज में। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल किसी में नहीं है, यहां भी नहीं, यहां भी नहीं और यहां भी नहीं। ठीक, क्लोरोफिल यहां भी एब्सेंट है, यहां क्लोरोफिल ए प्रेजेंट है, क्लोरोफिल ए प्रेजेंट है, यहां क्लोरोफिल एब्सेंट है। ठीक है, यहां जो क्लोरोफिल मिलता है वो क्लोरोफिल नहीं मिलता, यहां मिलता है बैक्टीरियोक्लोरोफिल। तो ये क्लोरोफिल क्लोरोफिल नहीं होता, क्लोरोफिल क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल क्लोरोफिल होता है। ये अलग टाइप का स्ट्रक्चर है, इसको बैक्टीरियोक्लोरोफिल ही बोलते हैं। तीनों का जो तीनों है, तीनों का जो तीनों है, ठीक है, ये जो होता है ये फोटोसिंथेसिस में ऑक्सीजन नहीं निकालता, तो इसका फोटोसिंथेसिस नॉन ऑक्सीजेनिक होता है। ठीक है, इसका फोटोसिंथेसिस कैसा है? ऑक्सीजेनिक है, और यहां पर फोटोसिंथेसिस एब्सेंट है क्योंकि ये लोग हैं आपके हेटेरोट्रॉफ्स। तीनों के अंदर सिंपल स्ट्रक्चर है और बिहेवियर में कॉम्प्लेक्स है। बच्चों टेबल बना दी गई है शानदार, काफी डिफरेंस इसके अंदर किए गए हैं। आपको ये चीज समझ में आ गई, bacteria, blue green algae, mycoplasma में कुछ डिफरेंसेस आपको बताए गए हैं। ये चीज आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए, ठीक है। ये चीज आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए। अब ब्लू ग्रीन एल्गी के वो पॉइंट्स जो मैं आपको टेबल की फॉर्म में नहीं बता सकता था, ठीक, तो मैं वो पॉइंट मैंने आपको अलग लिखे हुए हैं, ठीक। पिगमेंट्स कौन से मिलेंगे? पिगमेंट्स मिलेंगे क्लोरोफिल ए, और क्या मिलेगा? कैरोटिन मिलेगा, और क्या मिलेगा? जेंथोफिल मिलेगा, ठीक है। क्लोरोफिल ए मिलेगा, कैरोटिन मिलेगा, जेंथोफिल मिलेगा, ठीक है। और ये सब आपके होते हैं photo autotrophs. Red colour of Red Sea NCERT में नहीं है, इसलिए फुल एक्सप्लेनेशन नहीं दूंगा। अगर कोई आपसे पूछे कि रेड सी का लाल कलर किस ब्लू ग्रीन एल्गी की वजह से है, रट्टा मार के रखना, कॉन्सेप्ट नहीं समझाऊंगा क्योंकि किताब में नहीं है। ट्राइकोडेस्मियम, पूरा नाम है ट्राइकोडेस्मियम एरिथ्रम, पूरा नाम नहीं लिखूंगा, कॉन्सेप्ट नहीं दूंगा इसका क्योंकि एनसीईआरटी में नहीं है। Red colour of Red Sea किस ब्लू ग्रीन एल्गी की वजह से है? आप बोलेंगे ट्राइकोडेस्मियम। फाइकोबिलिन्स, इनके अंदर कुछ वाटर सॉल्युबल पिगमेंट्स मिलते हैं, कुछ वाटर सॉल्युबल क्या मिलते हैं? पिगमेंट्स मिलते हैं। इनमें कुछ वाटर सॉल्युबल पिगमेंट्स मिलते हैं जिनको आप फाइकोबिलिन्स बोलते हैं। सर एग्जाम्पल, उन पिगमेंट्स का एग्जाम्पल आपने एल्गी में भी देखा होगा, रेड एल्गी में। एक को बोलते हैं सी फाइकोसाइनिन, सी मतलब साइनोबैक्टीरिया, क्लोरो, अ, साइनोफाइसी, ठीक, और एक को बोलते हैं सी फाइको एरिथ्रिन। बच्चों फाइकोसाइनिन का जो कलर है वो है ब्लू और फाइको एरिथ्रिन का जो कलर है वो है आपका रेड। तो इसका कलर है आपका ब्लू और इसका कलर है आपका रेड। इनकी फॉर्म्स लिखी हुई हैं, ये कैसे कैसे होते हैं, है तो सारे यूनिसेलुलर ही होंगे, बात को समझिएगा भाई, ब्लू ग्रीन एल्गी है, बैक्टीरिया है तो सब यूनिसेलुलर, बट उनकी अपीयरेंस के बेसिस पे कुछ एक सिंगल सेल की तरह दिखेंगे आपको, कुछ आपको कॉलोनियल दिखेंगे, कुछ आपको फिलामेंट की फॉर्म में दिखेंगे, ठीक। तो ब्लू ग्रीन एल्गी जो होते हैं वो फ्रेश वाटर भी होते हैं, वो आपके मैरीन भी होते हैं, वो आपके टेरेस्ट्रियल भी होते हैं। आपको फिलामेंटस में एग्जाम्पल याद रखना है, फिलामेंटस में एग्जाम्पल आपको याद रखना है स्पाइरुलिना। रिचेस्ट सोर्स है किसका? प्रोटीन का, जिसको आप माइक्रोब इन ह्यूमन वेलफेयर में सिंगल सेल प्रोटीन के अंदर भी पढ़ाते हैं। स्पाइरुलिना रिचेस्ट सोर्स है प्रोटीन का, स्पेस फूड है। जब आप स्पेस में जाएंगे, ठीक, तो मंचूरियन और रसमलाई ये नहीं लेके जाएंगे, आप लेके जाएंगे किसको? स्पाइरुलिना को, ठीक है। ये इसका एग्जाम्पल हो गया है। पहले इसको यूनिसेलुलर के अंदर लिखा जाता था, लेकिन आप याद रखिएगा एक फिलामेंटस का एग्जाम्पल है स्पाइरुलिना, ठीक है। दूसरा आप याद रखिएगा नॉस्टॉक, और तीसरा तेरे बिना, जिसको आप बोलेंगे एनाबिना, ठीक है। नॉस्टॉक, एनाबिना, स्पाइरुलिना, ठीक है। और दे देता हूं ऑसिलोटोरिया, चौथा एग्जाम्पल है ऑसिलोटोरिया। ये चार आप याद रखेंगे, ठीक। फिर आप आगे जाएंगे तो इनकी रिलेशनशिप बताई गई है, ठीक है, रिलेशनशिप बताई गई है। नॉस्टॉक और एनाबिना वैसे तो कैसे हैं? फ्री लिविंग है, बट ये सिम्बायोटिक भी रह सकते हैं। ये कैसे रह सकते हैं? सिम्बायोटिक भी रह सकते हैं, ठीक है। अब एक टेरिडोफाइट है, ठीक है, एनाबिना कहां रहता है? एक टेरिडोफाइट है, उसकी लीफ में रहता है, उस टेरिडोफाइट का नाम है एजोला, ठीक है। और ये एनाबिना कहां मिलता है? एक जिम्नोस्पर्म है, उसकी रूट में मिलता है, साइकस। तो जब प्लांट किंगडम पढ़ाया था तब भी बताया था कि साइकस के अंदर एक रूट मिलती है जिसको कोरोलॉइड रूट बोलते हैं, ठीक है। उस रूट को आप बोलते हैं कोरोलॉइड रूट, क्योंकि ये रूट जमीन में नीचे की तरफ नहीं, थोड़ी ऊपर की तरफ ग्रो करती है। मतलब ये रूट आपकी नेगेटिवली जियोट्रॉपिक हुई, क्योंकि वो नीचे की तरफ नहीं जा रही, ऊपर की तरफ जा रही है। उसकी रूट में मिलता है आपका, आ, उसकी रूट में आपका मिलता है एनाबिना, ठीक। ये दो आपके हो गए। अब जो चीज मैं आपको बता रहा हूं वो मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा, क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट किताब के अंदर नहीं है, ठीक है। अगर आपको राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज करना है, अगर आपको राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज करना है, आपको कड़ी चावल, राजमा चावल का बिजनेस बढ़ाना है, आपको राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज करना है, तो आप अपनी फील्ड में एजोला लगाइए, ठीक है। और एजोला के अंदर आपको मिलेगा एनाबिना। और ये लोग, ये गुदड़ी के लोग, ये गुदड़ी के लाल नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करते हैं, तो इनकी वजह से वहां राइस का जो प्रोडक्शन है, सर क्लास कितनी देर चलेगा? साढ़े चार घंटा।
ठीक है, पांच घंटा मैक्सिमम, साढ़े चार घंटा, ठीक है। तो राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। तो फील्ड में लगाइए आप एजोला, एजोला के अंदर मिलेगा एनाबिना, जिसकी वजह से राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है, ठीक। ये लोग सॉइल की फर्टिलिटी भी इंक्रीज करते हैं, ठीक है, सॉइल की फर्टिलिटी भी क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। मान लीजिए आपको एजोला नहीं मिला तो भाई एक और है, नाम याद रखिएगा, एक ब्लू ग्रीन एल्गी है जिसका इस चैप्टर में नहीं मिलेगा या एनसीईआरटी में, ओलोसीरा। ओलोसीरा कैसा है? Free living blue green algae है। डायरेक्ट याद रखिएगा, ये भी राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकता है। यहां राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज करने के लिए आपको दोनों चाहिए, एजोला चाहिए और एनाबिना चाहिए, क्योंकि एजोला के अंदर एनाबिना मिलेगा। यहां ओलोसीरा बिना किसी प्लांट के राइस का प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकता है, यह आप याद रखिएगा। वाटर ब्लूम और एल्गल ब्लूम क्या होता है, ठीक है, Excessive growth of blue green algae in polluted water. एक गंदे पानी में ब्लू ग्रीन एल्गी की बहुत ज्यादा ग्रोथ आ जाती है, ठीक, और ये वहां पर टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं। क्या प्रोड्यूस करते हैं? टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं और ऑक्सीजन को कंज्यूम करते हैं, जिसकी वजह से जो एक्वेटिक लाइफ होती है उनके लिए खतरा होता है, डेंजर टू एक्वेटिक लाइफ। तो यहां तक आपको जो पढ़ाई आई समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए, यहां तक आपको समझ में आया तो आप यस लिख दीजिए, यहां तक आपको समझ में आया तो हाँ आज दूंगा NEET एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एक दो चैप्टर के आज भी दूंगा, छह सात चैप्टर के तो मैं दे चुका हूं, ठीक है। तो जो चीज आपको डायरेक्ट बताई जाती है उसको डायरेक्ट याद रखो, उसका एक्सप्लेनेशन एनसीईआरटी में नहीं है। पहले NEET का एग्जाम निकालना है, एक महीने से भी कम का समय रह गया है, ठीक है। फोटोसिंथेसिस मैं आपको बता चुका हूं, इसका फोटो ऑटोट्रॉप्स होते हैं। अब एक और चीज है हेट्रोसिस्ट, इसको समझ लीजिएगा। Some filamentous form, some filamentous blue green algae, जैसे है आपका एग्जाम्पल नॉस्टॉक। कुछ फिलामेंटस एल्गी है जैसे है आपका नॉस्टॉक, तो कुछ फिलामेंटस ब्लू ग्रीन एल्गी है, देखिए ये फिलामेंट आपको दिख रहा है, फिलामेंटस ब्लू ग्रीन एल्गी, ये है आपका डायग्राम नॉस्टॉक का। तो इनमें आपको एक सेल सबसे अलग दिख रही होगी, इस सेल को बोलते हैं हेटेरोसिस्ट। ठीक, हेटेरोसिस्ट कैसी सेल है? बाकी से थोड़ी अलग है, एक बड़ी सी, भाई बाकी से साइज में थोड़ी अलग है, तो एक स्पेशलाइज्ड सेल हुई, एक बड़ी स्पेशलाइज्ड सेल है जिसकी जो वॉल है वो काफी थिक है, जिसकी वॉल काफी थिक है, जिसकी वॉल क्या है, थिक है और इंपरमिएबल है। किसके लिए? ऑक्सीजन के लिए। तो बच्चों अंदर क्या नहीं जाएगा, इसमें अंदर क्या नहीं जाएगा, अंदर आपका ऑक्सीजन नहीं जाएगा। अंदर क्या नहीं जाएगा? अंदर आपका ऑक्सीजन नहीं जाएगा। ठीक, तो जब अंदर ऑक्सीजन नहीं जाएगा तो इस सेल के अंदर कैसी कंडीशन होगी बताइए, एरोबिक या एनारोबिक? सर इस सेल के अंदर एनारोबिक कंडीशन होगी। और इस सेल के अंदर एक एंजाइम पाया जाता है, इस सेल के अंदर एक एंजाइम पाया जाता है, उस एंजाइम का नाम है नाइट्रोजिनेस। और ये नाइट्रोजिनेस क्या करता है? ये नाइट्रोजिनेस नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। तो बच्चों आप मेरे को बताइए हेटेरोसिस्ट क्या है? एक फिलामेंटस ब्लू ग्रीन एल्गी में एक सेल है जो बाकी सेल से थोड़ी स्पेशल है, इसका साइज बड़ा है, इसकी वॉल थिक है, इसमें ऑक्सीजन नहीं जा सकता, इसलिए अंदर कंडीशन एनारोबिक होती है। और इस सेल में एक एंजाइम मिलता है नाइट्रोजिनेस, और ये एंजाइम नाइट्रोजन का फिक्सेशन करता है। और बाकी जो सेल्स होती हैं ये है वीसी वेजिटेटिव सेल्स। ये जो सेल्स आपको दिख रही हैं वीसी, इनको बोलते हैं वेजिटेटिव सेल्स। और ये वेजिटेटिव सेल्स क्या करती हैं? फोटोसिंथेसिस करती हैं। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए भगवान ने हेटेरोसिस्ट दिया और फोटोसिंथेसिस करने के लिए वेजिटेटिव सेल दी। बच्चों ब्लू ग्रीन एल्गी हमने क्वालिटी के साथ कंप्लीट किया, हमने मोनेरा क्वालिटी के साथ कंप्लीट किया। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए। देख लीजिए डेढ़ घंटा हुआ है करीब, और हम मोनेरा आपका क्वालिटी के साथ फुल डिटेल में आपका कंप्लीट किए हैं। ऐसा नहीं है कि ऊपर ऊपर से कंप्लीट किए हैं, पूरा फुल डिटेल में कंप्लीट किए हैं। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई है तो आप यस लिख दीजिए।
अब है आपका नेक्स्ट प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा देखिएगा, प्रोटिस्टा के अंदर किनको रखा गया? प्रोटिस्टा के अंदर रखा गया यूनिसेलुलर यूकैरियोट को। प्रोटिस्टा कैसे होते हैं? मोस्टली एक्वेटिक होते हैं। कुछ बायोलॉजिस्ट, कुछ बायोलॉजिस्ट इनको प्लांट्स बोलते हैं क्योंकि इनके अंदर फोटोसिंथेसिस होता है। कुछ बायोलॉजिस्ट प्रोटिस्टा को प्लांट्स बोलते हैं और कुछ बायोलॉजिस्ट इनको फोटोसिंथेसिस करने वाले प्रोटिस्टा बोलते हैं। तो कुछ बायोलॉजिस्ट कहते हैं कि भाई ये तो प्लांट्स हैं। क्यों कहते हैं ऐसा? कहते हैं कि इनके अंदर क्लोरोफिल मिलता है और ये लोग फोटोसिंथेसिस करते हैं। तो कुछ लोग ये कहते हैं कि प्रोटिस्टा प्लांट्स हैं। क्यों? क्योंकि इनमें क्लोरोफिल मिलता है और ये फोटोसिंथेसिस करते हैं। बट कुछ लोग ये कहते हैं कि सारे के सारे प्रोटिस्टा में क्लोरोफिल नहीं मिलता। ठीक, तो कुछ लोग बस इनको ये कहते हैं कि ये एक ऐसे प्रोटिस्टा हैं जिनमें फोटोसिंथेसिस होता है, तो लोग इसको फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्टन बोलना पसंद करते हैं। इनकी जो बाउंड्री है is not well defined. जैसे एग्जाम्पल हो गया आपका युगलिना। युगलिना में प्लांट के भी कैरेक्टर हैं और एनिमल के भी कैरेक्टर हैं, तो इनकी बाउंड्री वेल डिफाइंड नहीं है। क्यों? क्योंकि ये कैरेक्टर शो करते हैं, क्योंकि ये शो करते हैं कैरेक्टर, प्लांट के भी कैरेक्टर शो करते हैं, एनिमल के भी कैरेक्टर शो करते हैं। प्लांट के कैरेक्टर शो करेंगे, एनिमल के भी कैरेक्टर शो करेंगे और फंगस के भी कैरेक्टर शो करेंगे। मतलब ये प्लांट के भी कैरेक्टर शो कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस हो रहा है, सेल वॉल नहीं मिलती, एनिमल का भी कैरेक्टर शो करता है, और फंगस का कैरेक्टर बाद में बताऊंगा, क्योंकि अभी मैं बोलूंगा फ्रूटिंग बॉडी मिलती है तो आपको ये चीज समझ नहीं आएगी। पहले से आपने पढ़ा है तो आप समझ जाओगे, नहीं तो आप पूछोगे फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है। इसलिए अभी मैं इतना बता रहा हूं कि ये प्लांट, एनिमल और फंगस के कैरेक्टर शो करते हैं। तो ये भैया प्लांटे में भी जा सकते थे, एनिमेलिया में भी जा सकते हैं, फंगस में भी जा सकते हैं। तो इन, इनके अंदर जो लोग आए उनकी बाउंड्री वेल डिफाइंड नहीं है। तो इस किंगडम की जो बाउंड्री है वो वेल डिफाइंड नहीं है।
तो होते हैं ना कई लोग जो यहां भी मुंह मारते हैं, वहां भी मुंह मारते हैं, यहां मिल रहा है यहां भी मुंह मार लो, वहां भी मार लो, यहां मार लो, जहां मिल रहा है मार लो। दस था, दस कटोरियां थाली में आ गई, समझ आ नहीं रहा कौन सी सब्जी खाऊं। रोटी आई है एक, और आया है एक बड़ी रोटी आई है और एक पापड़ आया है, सब्जियां दस आई हैं, रायता वायता भी आया है, सलाद भी आया है। अब समझ नहीं आ रहा ये एक रोटी किसके साथ खाऊं, पनीर के साथ खाऊं या तो दाल के साथ खाऊं, किसके साथ खाऊं। तो ये लोग बेचारे भूखे ही चले जाते हैं। ठीक, न्यूक्लियस मिलता है, बढ़िया न्यूक्लियस मिलता है, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस। तो कई बार ज्यादा रिसोर्स होना भी खतरनाक होता है, क्योंकि लोगों को रिसोर्स को यूज करना नहीं आता। ठीक है, तो कभी-कभी जरूरत से ज्यादा सब्जियां जो होती है ना, वहां भी आदमी भूखा रह जाता है। भाई घर में एक दाल बनाओ, अब भाई पता है कि आज ये दाल बनी है तो बस यही है, दबा के सात आठ रोटी खा जाओ। एक सब्जी बनाओ तो एक सब्जी है, टूट पड़ो, नहीं तो पता ही नहीं चलेगा किसके साथ लगाऊं ये टुकड़ा, किसके साथ लगाऊं वो टुकड़ा। मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल प्रेजेंट होते हैं। मूवमेंट के लिए भगवान ने कुछ में सीलिया दिया है, कुछ में फ्लैजिला दिया है और कुछ में सीडोपोडिया दिया है। सीडोपोडिया जैसे अमीबा के अंदर होते हैं, साइटोप्लाज्म के एक्सटेंशन होते हैं। सर बस दो ही खाते हैं हम। अच्छा दो ही खाते हो। <laughs> तुम्हारे टाइम तो मैं पांच खा जाता था, अब तो मैं काफी खाता हूं, कभी कभी अब तो थोड़ी सी कम कर दिया है। अभी बाहर आया हुआ हूं घर से तो भूख ज्यादा लगती है, तो पांच सात तो मैं अभी खा रहा हूं, सात तो मैं खा ही रहा हूं। वैसे जब मैं अपने घर में होता हूं तो रोटी थोड़ी कम ही खाता हूं। सीलिया, फ्लैजिला, सीडोपोडिया, ठीक है। रिप्रोडक्शन जो है दोनों तरह का है, एसेक्सुअल भी है और आपका सेक्सुअल भी है। बच्चों एसेक्सुअल में सबसे पहले क्या होगा? सर गैमेट का फ्यूजन होगा। गैमेट को क्या बोलते हैं? गैमेट को सेल बोलते हैं। तो गैमेट का क्या हुआ? फ्यूजन हुआ। फ्यूजन से क्या बनेगा? फ्यूजन से आपका जायगोट बनेगा। बच्चों इसको उठा के, इसको उठा के क्या करिएगा, इसको उठा के यहां सेक्सुअल कर दीजिएगा और यहां एसेक्सुअल कर दीजिएगा, यहां कर दीजिएगा सेक्सुअल और यहां कर दीजिएगा एसेक्सुअल, ठीक है। और एसेक्सुअल में जो फेवरेट है वो है बाइनरी फिशन, वो है आपका बाइनरी फिशन। ठीक, अब जो पहला आप पढ़ोगे प्रोटिस्टा के अंदर क्या क्या आए भाई, प्रोटिस्टा के अंदर आपके क्राइजोफाइट्स आए, आपके डाइनोफ्लैजिलेट आए, आपके यूग्लिनॉइड्स आए, आपके स्लाइम मोल्ड्स आए, आपके प्रोटोजोआ आए। तो एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। तो क्राइजोफाइट्स के अंदर आपके आते हैं डायटम्स एंड डेस्मिड्स। डेस्मिड को किताब में लिखा है गोल्डन एल्गी, ठीक है। मेनली इनका जो कलर होता है वो ब्राउन होता है, ठीक। बोथ ये आपके मैरीन इन्वायरमेंट में भी मिलेंगे और आपके फ्रेश वाटर इन्वायरमेंट में भी मिलेंगे। फ्लैजिला इनके अंदर एब्सेंट होता है बच्चों, फ्लैजिला इनके अंदर एब्सेंट होता है। तो सर अगर फ्लैजिला एब्सेंट है, फ्लैजिला एब्सेंट है तो जो वाटर करंट होता है उसकी हेल्प से ये मूव करते हैं। और इनके अंदर कुछ लाइट वेट लिपिड्स भी मिलते हैं। अब एनसीईआरटी में ये लाइन तो लिखी नहीं कि लाइट वेट लिपिड्स हैं, तो मैं आपको बताऊंगा नहीं। इनके अंदर लाइट वेट लिपिड्स भी होते हैं जो इनको फ्लोट करने में हेल्प करते हैं। फ्लैजिला एब्सेंट है तो ये मूव करते हैं with the help of water current. Water current बहुत माइक्रोस्कोपिक होते हैं, छोटे होते हैं। प्लैंक्टन्स, जब कोई चीज वाटर करंट की हेल्प से मूव कर रही है तो उसको आप प्लैंक्टन्स बोलते हैं, ठीक। तो वाटर करंट की हेल्प से ये क्या करते हैं, मूव करते हैं। न्यूट्रिशन इनके अंदर जो मोस्टली होता है वो फोटोसिंथेटिक होता है, फोटोसिंथेटिक होता है, ठीक है। फोटोसिंथेटिक इनके अंदर मोस्टली आपका होता है, ठीक। सेल वॉल के बारे में हम देखेंगे, इनकी सेल वॉल के बारे में आप देखेंगे। फोटोसिंथेटिक होता है, ठीक है। और सेल वॉल कैसी होती है, इनकी जो सेल वॉल है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाती है, ये ऊपर वाली और ये नीचे वाली, ठीक है। इनकी जो सेल वॉल है divided into, divided into two parts, ठीक है। तो इनकी जो सेल वॉल है वो कैसी है, थिन है, कितने पार्ट्स में है, दो पार्ट्स में है, और क्या कर रही है, ओवरलैप कर रही है, ठीक है। ये देखिए, ये ऊपर वाला पार्ट है सेल वॉल का, बड़ा लग रहा है, और ये नीचे लोअर पार्ट है। तो इनकी जो सेल वॉल है दो पार्ट में है, और यहां पर क्या कर रही है, ओवरलैप कर रही है, ठीक है, ओवरलैप कर रही है। तो इनकी सेल वॉल जो है वो दो पार्ट में डिवाइड है और ऐसा लग रहा है जैसे साबुनदानी हो, सोप बॉक्स की तरह दिख रहा है, ठीक। इनकी जो सेल वॉल है उसमें एम्बेडेड है, बीच सेल वॉल में क्या है, सेल वॉल में एम्बेडेड है, घुसा हुआ है क्या, सिलिका। तो सेल वॉल जो है embedded with cell wall embedded, cell wall embedded with silica. तो सेल वॉल में बीच बीच में सिलिका प्रेजेंट है, ठीक है, जिसकी वजह से, ठीक है, जिसकी वजह से, ठीक है, जिसकी वजह से इसकी जो सेल वॉल है वो आपकी इनडिस्ट्रक्टिबल हो जाती है। इनडिस्ट्रक्टिबल मतलब not able to damage, not able to damage, आप इसको डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते। तो होता क्या है, होता क्या है, मान लीजिए ये आपका समुंदर है, तैर के जाना है, ये समुंदर का पानी है, ये समुंदर का पानी है, ठीक है, और ये समुंदर का जो नीचे का एरिया है, ये समुंदर का है बॉटम, ये नीचे का क्या है, बॉटम है, ठीक है। तो होता क्या है, ये जो डायटम्स होते हैं, ठीक है, ये जो डायटम्स होते हैं, मरने के बाद इनकी जो सेल वॉल है, मरने के बाद इनकी जो सेल वॉल है वो नीचे पानी में कलेक्ट होती रहती है। तो ये देखिए इनकी सेल वॉल लेफ्ट बिहाइंड, तो ये किसकी सेल वॉल है, ये किसकी सेल वॉल है, cell wall left behind collected at bottom. और ये चीज हो रही है काफी सालों से, billions of year. Cell wall नीचे इकट्ठी होती जा रही है, इनकी सेल वॉल नीचे इकट्ठी होती जा रही है। तो लग रहा है कि पानी की जो सतह है वो बहुत ज्यादा हार्ड हो गई है, क्योंकि ये डिस्ट्रॉय तो होगा नहीं, ये डैमेज तो होगा नहीं, क्योंकि इसके अंदर सेल वॉल में सिलिका प्रेजेंट है। तो नीचे की जो पानी की सतह है वो बहुत ही ज्यादा हार्ड हो गई है। इस सतह को बोलते हैं डायएटोमेशियस अर्थ, इसी को बोलते हैं डाईएटोमाइट। बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए।
ये यहां पर डायटोमेशियस डायटोमेट और कैसलगढ़, तो ये चीज मैं आपको एक्सप्लेन्ड कर चुका हूं, ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड, ठीक। ऑलरेडी मैं आपको एक्सप्लेन, ये आउट ऑफ एनसीईआरटी पॉइंट है तो मैं इसको हटा देता हूं, ऑलरेडी मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं। पिगमेंट कौन से हैं? पिगमेंट है क्लोरोफिल ए और सी, बहुत दबा के फोटोसिंथेसिस करते हैं। Chief producer in ocean, chief producer तो प्लांट के अंदर, पानी के अंदर जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, फिर से इसने पुछ किया, पता नहीं क्या निकालता रहता है, बीच बीच में छिड़कता रहता है। तो पानी के अंदर जो फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं उनको फाइटोप्लैंक्टन्स बोलते हैं। तो फोटोसिंथेसिस तो इनके अलावा और भी करते हैं, और भी एल्गी प्रेजेंट होते हैं, बट ये सबसे ज्यादा ऑक्सीजन कंट्रीब्यूट करते हैं पानी के अंदर, तो इसलिए इनको चीफ प्रोड्यूसर इन ओशन बोला जाता है, ठीक है। ग्रिटी मतलब हो गया ये हार्ड है, ठीक है। इनका यूज है, ये थ्योरेटिकल है, याद कर लेना, ठीक है। Filtration of oil, stone polishing में इनका यूज होता है, और भी इनके यूज हैं, ठीक है। जो साउंड प्रूफ हाउस घर होते हैं, कमरे होते हैं, वो बनाने में इनका यूज होता है, ठीक है। रात में जो पेंट यूज होते हैं, जो नाइट की विजिबिलिटी ज्यादा होती है, आप लाइट मारते होंगे, ठीक है, उन पेंट में भी इसका यूज होता है। इंसुलेशन में भी इनका यूज होता है। ये रट्टे मारने वाली चीज है। तो बच्चों हमने प्रोटिस्टा आपका क्वालिटी के साथ पढ़ा, समझ में आया तो आप यस लिखिए। अब पढ़ेंगे डायनोफ्लैजिलेट, फिर यूग्लिना, फिर तीनों में मैं आपका टेबल बना के डिफरेंस बताऊंगा इस तरीके से। डायनोफ्लैजिलेट, डायटम और यूग्लिना तीनों का टेबल बना दूंगा, ठीक है। अभी तो पहले सिंगल सिंगल करके पढ़ा देता हूं, ठीक है। अब है आपका डायनोफ्लैजिलेट। सारे के सारे छोटे भाई बहन बने रहिएगा। लेक्चर कैसा लगा बाद में कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। ये नहीं लेक्चर खत्म हुआ भग गए, नहीं, भागना नहीं है, ठीक है। डायनोफ्लैजिलेट, डायनोफ्लैजिलेट जो होते हैं, डायनोफ्लैजिलेट मोस्टली कैसे होते हैं, आपके मैरीन होते हैं, ठीक। अपीयरेंस ये आपका ब्राउन कलर का हो सकता है, ब्लू हो सकता है, आपका ग्रीन हो सकता है, एटीसी डिपेंड कर रहा है, डिपेंड अपॉन पिगमेंट, ठीक। इसकी जो सेल वॉल है, इसकी जो सेल वॉल है वो बनी हुई है सेलुलोज से। अब ध्यान से समझिएगा, ध्यान से समझिएगा बच्चों, मैं आपके सामने खड़ा हुआ हूं, ठीक। मैं छोटी छोटी प्लेट्स लेकर आऊं और यहां पे लगा दूं, एक प्लेट यहां, एक प्लेट यहां, एक प्लेट यहां, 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 यहां प्लेट्स, यहां प्लेट्स, तो आपको ऐसा लगेगा कि मेरे शरीर पर एक कवच बना हुआ है सेलुलोज का। मतलब इसकी जो सेल वॉल होती है वो प्लेट्स की फॉर्म में होती है, ठीक है, प्लेट्स की फॉर्म में होती है। मतलब, मतलब मैं छोटी छोटी प्लेट्स लेकर आऊं, यहां लगा लूं, यहां लगाऊं, यहां लगाऊं, यहां लगाऊं, यहां लगा लूं, यहां लगाऊं, यहां लगाऊं, यहां लगाऊं, यहां लगाऊं, यहां लगाऊं, पूरे शरीर पर नीचे तक पूरा का पूरा सेलुलोज की प्लेट्स, ठीक है। तो यहां पर जो सेल वॉल है वो सेलुलोज की बनी है और प्लेट्स की फॉर्म में डिवाइड होती है, ठीक है। फ्लैजला मिलते हैं, दो फ्लैजला आपको इसके अंदर मिलते हैं, ठीक है। अगर मैं इसका एक रफ डायग्राम आपको बनाऊं इस तरीके से, ऐसा लगेगा तबला बजा रहे हैं, देखिएगा, देखिए इस तरीके से मैंने डायग्राम बनाया है एक डायनोफ्लैजेलेट का, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। अब ये जो जगह आपको दिख रही है, इस जगह को आप बोल सकते हैं फरो, ठीक है, और इसके अंदर आपके होते हैं फ्लैजला, ठीक है। एक फ्लैजला आपका ये रहा और एक फ्लैजला आपका, एक फ्लैजला आपका ये रहा, ठीक है। दो फ्लैजला आपके हो गए हैं। इस फ्लैजला को बोलेंगे एल एफ लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजला, इसको बोलेंगे टी एफ ट्रांसफर फ्लैजला। तो ये फ्लैजला अपने अपने फरो में प्रेजेंट होते हैं। तो दो फ्लैजला होते हैं, एक को आप बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजला और दूसरे को आप बोलते हैं ट्रांसफर फ्लैजला। और दोनों फ्लैजला बच्चों एक दूसरे के 90 डिग्री पर होते हैं, लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजला और ट्रांसफर फ्लैजला, ठीक। अब नेक्स्ट देखिएगा, पिगमेंट की मैं बात करूं तो इसमें भी क्लोरोफिल ए और सी है, ए सेक्सुअल बी एफ, बी एफ मतलब बाइनरी फिजन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी इसके अंदर आपका प्रेजेंट है, ठीक है। बायोल्यूमिनेसेंस की बात ज्यादा नहीं करूंगा क्योंकि किताब में नहीं है, ठीक। रेड टाइड और टॉक्सिन, रेड टाइड बच्चों एक आया था रेड सी, रेड सी था ब्लू ग्रीन एल्गी ट्राइकोडेस्मियम की वजह से, ठीक। रेड टाइड क्या होता है, रेड टाइड क्या होता है, देखिए आपका समुंदर है, दिखाओ सर समुंदर दिखाओ, ये रहा समुंदर। तो समुंदर के कुछ कुछ एरियाज, जैसे ये रीजन, ये रीजन, कुछ कुछ जगह पर समुंदर में कैसा कलर हो जाता है, रेड हो जाता है। इसको बोलते हैं रेड टाइड। समुंदर में कुछ कुछ जगह का कलर रेड हो जाता है, इसको बोलते हैं रेड टाइड। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यहां पर एक डाइनोफ्लैजिलेट मिलता है जिसका एग्जाम्पल है गोनियोलेक्स, ठीक है, गोनियोलेक्स, ठीक है, गोनियोलेक्स, गोनियोलेक्स बहुत फास्ट मल्टीप्लाई करता है। तो इस रीजन में बहुत सारे गोनियोलेक्स मिलते हैं जो रिप्रोडक्शन करके अपने नंबर को बढ़ा लेते हैं, ठीक, और इनके अंदर कैरोटिनॉइड्स मिलते हैं जिसकी वजह से वहां कलर रेड हो जाता है, इसको बोलते हैं रेड टाइड, रेड टाइड। और यही गोनियोलेक्स, यही गोनियोलेक्स एक टॉक्सिन निकालता है जिसको बोलते हैं सेक्सी टॉक्सिन। तो ये जो गोनियोलेक्स है एक टॉक्सिन सिक्रीट करता है जिसको बोलते हैं सेक्सी टॉक्सिन। और ये टॉक्सिन को कौन कंज्यूम कर लेता है? आपकी मैरीन फिश। भाई ये मोस्टली मैरीन होते हैं, ठीक। तो ये जो गोनियोलेक्स है जो समुद्र में पड़ा हुआ है, इसने एक टॉक्सिन निकाला, सेक्सी टॉक्सिन। इस टॉक्सिन ने मछली के अंदर गया, तो ये टॉक्सिन जो होता है ये नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट करता है, तो ये आपका पैरालाइज कर देगा, ठीक है। तो जो मैरीन फिश होती है उसको क्या हो जाता है, इंफेक्शन हो जाता है, और इसको अगर हमने खा लिया तो हमें पैरालाइज हो जाएगा, ठीक है। ये टॉक्सिन के बारे में आपको बताना है। बायोल्यूमिनेसेंस किताब में नहीं है तो इसलिए मैं आपको बायोल्यूमिनेसेंस नहीं बताऊंगा। बस ये होता है कि रात में चमकते हैं, लाइट को स्प्रेड करते हैं, है ना, रात में चमकते हैं, उससे था आपका लेना देना। ये आपका हो गया है डाइनोफ्लैजिलेट। बच्चों समझ में आया तो यस लिखिए। फिर है आपका यूग्लिनॉइड्स, ठीक है। फिर है आपका, देखिए अभी दो घंटा हुआ है, प्रोटिस्टा खत्म हो जाएगा थोड़ी देर में, आधे घंटे में, ठीक है। फिर है आपका यूग्लिनॉइड्स, फिर है आपका यूग्लिनॉइड्स। मेजोरिटी ऑफ, ज्यादातर कहां मिलेंगे? फ्रेश वाटर में मिलेंगे। कहां मिलेंगे? फ्रेश वाटर में मिलेंगे। यूग्लिनॉइड्स के अंदर आप क्या पढ़ते हैं? यूग्लिनॉइड्स के अंदर यूग्लिना पढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि यूग्लिनॉइड्स में अकेला यूग्लिना ही आता है, नहीं, यूग्लिना जैसे ऑर्गेनिज्म यूग्लिनॉइड्स के अंदर आते हैं। तो यूग्लिनॉइड्स का जो सबसे बड़ा जीनस है वो यूग्लिना है, लेकिन ऐसा नहीं है कि यूग्लिनॉइड्स का मतलब सिर्फ यूग्लिना होता है, नहीं। एक एग्जाम्पल और है पैरानीमा, एक और एग्जाम्पल है रेबडोमोनास, ये सब भी यूग्लिनॉइड्स ही हैं, लेकिन इसका सबसे बड़ा जीनस यूग्लिना होता है, तो इसलिए आप यूग्लिना से रिलेट कर जाते हैं। पानी, रुका हुआ पानी, मानो सब कुछ थम सा गया हो, जैसे NEET आ रहा है, लग रहा है सब कुछ रुक गया है, ठीक है सर कहां मिलेंगे NEET एक्सपेक्टेड क्वेश्चन? बेटा ऐप में मिलेंगे। स्टेगनेंट वाटर, रुका हुए पानी में मिलते हैं, ठीक है, रुके हुए पानी में मिलते हैं। तो इसकी जो बॉडी होती है, इसकी जो आपकी बॉडी होती है, ये मैं एक रफ यूग्लिना बनाऊं तो इसकी बॉडी के बाहर सेल वॉल तो मिलेगी नहीं, क्योंकि इनमें सेल वॉल क्या है, एब्सेंट है यूग्लिना में। तो सेल वॉल क्या है, एब्सेंट है। तो सेल वॉल एब्सेंट है तो बॉडी किससे कवर्ड है? बॉडी बाहर एक प्रोटीनेशियस कवरिंग से कवर्ड है, जिसको बोलते हैं पैलिकल। तो body covering by, body covered by, body covered by proteinaceous, body covered by proteinaceous layer, जिसको आप बोलेंगे पैलिकल, ठीक है, फ्लेक्सिबल होती है ये। तो यूग्लिना के बाहर एक प्रोटीन की कवरिंग होती है, उसमें प्रोटीन बहुत ज्यादा मिलता है, जिसको आप बोलते हैं पैलिकल, ठीक है। इसमें आपके दो फ्लैजला मिलते हैं। कितने फ्लैजला मिलते हैं? दो फ्लैजला, एक बड़ा फ्लैजला है और एक आपका छोटा फ्लैजला है। तो कितने फ्लैजला हैं आपके भाई? दो फ्लैजला हैं, जिसमें से बड़ा वाला फ्लैजला, दो फ्लैजला है, ठीक है, एक है लॉन्ग और एक फ्लैजला है शॉर्ट, जिसमें से एक काम करता है, लॉन्ग वाला होता है फंक्शनल और शॉर्ट होता है नॉन फंक्शनल। तो बच्चों इसमें दो फ्लैजला आपके मिलते हैं, एक बड़ा और छोटा। बड़ा काम करता है, छोटा काम नहीं करता है, ठीक है। और जब आपके पास लाइट होगी, जब यूग्लिना को लाइट मिलेगी तो यूग्लिना फोटोसिंथेसिस करेंगे।
जब यूग्लिना को लाइट मिलेगी तो यूग्लिना क्या करना पसंद करेगा? फोटोसिंथेसिस करना पसंद करेगा। मैं मनदीप किंग कह रहा है मेरा नाम ले लो। <laughs> अरे दीवाने, तेरा नाम तो वो भी नहीं ले आएगी। लाइट नहीं होगी तो ये लोग फीड करते हैं छोटे छोटे इंसेक्ट पर। अगर यूग्लिना को लाइट मिलेगी तो ये फोटोसिंथेसिस करना पसंद करेगा, अगर इसको लाइट नहीं मिलेगी तो ये छोटे छोटे इंसेक्ट पर फीड करेगा, मतलब ये प्रीडेटर वाली जिंदगी जिएगा। तो लाइट की प्रेजेंस में अलग मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, लाइट की एब्सेंस में अलग मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। तो दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो गया, ड्यूअल न्यूट्रिशन। ऐसे न्यूट्रिशन को बोलते हैं मिक्सोट्रॉपिक। दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो गए, लाइट की प्रेजेंस में अलग है, लाइट की एब्सेंस में अलग है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन से, मतलब ऐसे डिवाइड कर जाता है दो पार्ट में, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में। तो एसेक्सुअल होता है longitudinal binary fission, sexual reproduction इसके अंदर एब्सेंट है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके अंदर एब्सेंट है। उत्तराखंड में मेडिकल कॉलेज के लिए कितने नंबर चाहिए एससी कैटेगरी को? उत्तराखंड में जो कट ऑफ है वो कम जाती है, लेकिन अब वहां पे भी थोड़ी ज़्यादा जाने लगी है, बट अदर जो स्टेट है उनके कंपैरिजन में आपकी कम जाती है, है ना। आप फाइव, फाइव नाइन्टी, फाइव एट्टी इतने मार्क्स लाएंगे आपको कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। दो कॉलेज हैं वहाँ, एक हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज है, ठीक है, एक government medical Haldwani medical college तो हल्द्वानी में है, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज देहरादून में है, एक और है उत्तराखंड वाले श्रीनगर के अंदर जो सेमी गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है। तो जो अच्छा कॉलेज है वहाँ पर उत्तराखंड में वो हल्द्वानी मेडिकल कॉलेज है, बट उसकी फीस भी काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो वहाँ पर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है लेकिन वहाँ पर फीस एक साल की पाँच लाख रुपए। तो वहाँ के जो भी स्कॉलर्स वगैरह है वो स्ट्राइक भी कर रहे थे कि इतनी फीस कर दी है आप लोगों ने, तो उन्होंने हड़ताल वगैरह भी की थी कि वहाँ की जो फीस है वो कम किया जाए। तो अब शायद कुछ फीस पहले के मुकाबले कम हो गई है, ठीक। तो आ जाओ, डाइनोफ्लैजेलेट, डायटम एंड यूग्लिना, ठीक है। सेल वॉल में क्या था? सेलुलोज था। यहां सेल वॉल में क्या है? सिलिका है। यहां सेल वॉल एब्सेंट है। हैबिटेट की मैं बात करूं, मोस्टली कैसे हैं? मैराइन है। ये कैसे थे? मैराइन है और फ्रेश वाटर में भी थे। ये कैसे थे?
फ्रेश वाटर थे, ठीक है, ये आपके फ्रेश वाटर थे। Pigment chlorophyll A C, chlorophyll A C, chlorophyll A B, इसके जो पिगमेंट हैं वो सिमिलर हैं किसके, हायर प्लांट के। फ्लैजला, दो फ्लैजला हैं, फ्लैजला एब्सेंट है, दो फ्लैजला हैं। न्यूट्रिशन जो है मोस्टली फोटो है, मोस्टली फोटो है। यहां मिक्सोट्रॉपिक है, मिक्सो में फोटो भी आ गया और प्रीडेटर भी आ गया। कलर जो है आपका डिफरेंट कलर है, आपका ब्राउन है, रेड है, ब्लू है, ग्रीन ईटीसी। यहां मोस्टली ब्राउन होता है, गोल्डन होते हैं, गोल्डन कलर। यहां कलर मेंशन नहीं किया तो मैं कलर लिख नहीं रहा किताब में। एसेक्सुअल बीएफ से है, binary fission, BF binary fission, BF binary fission. Sexual reproduction present है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है। बच्चों डाइनोफ्लैजेलेट, डायटम और यूग्लिना फुल डिटेल में क्वालिटी के साथ कंप्लीट हुआ। समझ में आया तो यस लिखिए, समझ में आया तो आप यस लिखिए, समझ में आया तो आप यस लिखिए। आमीन लिख रहा है सर आप क्वेश्चन भी कराएंगे इस चैप्टर के। बेटा हर, हर में कराए जाते हैं क्वेश्चन PYQ, तो इसमें भी कराए जाएंगे। हाँ, प्लांट और एनिमल के बीच में कलेक्टिंग लिंक है, इसमें भी कराए जाएंगे बेटा, है ना। पहली बार आए हो क्या इस क्लास को लगाने के लिए? पहले भी तो कराए हैं ना बेटा। अब है आपका स्लाइम मोल्ड, ठीक है, अब है आपका स्लाइम मोल्ड। तो स्लाइम मोल्ड को आप समझिएगा, ठीक है, स्लाइम मोल्ड को आप समझिएगा, ठीक है। अरे मार्क जुकरबर्ग भी आया है क्लास लगाने के लिए नाम बदल के। <laughs> अरे दीवाने, मैंने कहा इतने बड़े आदमी यहाँ हमारी क्लास में क्या कर रहे हैं। Mark Zuckerberg is a big shot, ठीक है। महा रिवीजन भी स्टार्ट होने वाला है बेटा, महा रिवीजन में भी एक दिन में पूरी इलेवेंथ, एक दिन में पूरी ट्वेल्थ, ठीक है, उसके लिए साहब लोग प्लानिंग कर रहे हैं और जल्दी आपके सामने महा रिवीजन भी आएगा, ठीक है।
भाई महा रिवीजन कोई मिस मत करना, एक रात आपकी रात बना देगी, समझ रहे हो? मतलब समझे इसका मतलब, समझ जाओ ना, एक दिन तुम्हारी पूरी रात बना देगा, एक रात तुम्हारा पूरा दिन बना देगी, क्योंकि मतलब लंबा चलता है ना वो, पूरा देर तक बैठना पड़ता है, रात भर जागते हैं, इसलिए कह रहा हूं मैं। न्यूट्रिशन स्लाइम मोल्ड कैसे होते हैं? Slime mould feed on dead decaying, ठीक है, ट्विग। बच्चों पेड़ से पत्ते गिरे, पेड़ से छोटी छोटी ब्रांचेस गिरी। अब पेड़ से जो छोटी छोटी ब्रांचेस गिरती हैं उनको ट्विग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ट्विग, ठीक है। छोटी ब्रांच गिरी तो उस, उस पर क्या होगा, जो ये ट्विग होगी उसमें क्या होगा? मान लीजिए आपके लीव्स हैं, ठीक है, पेड़ से आपकी ब्रांच गिरी है, तो इनके अंदर क्या होगा? ऑर्गेनिक मटेरियल होगा, सेलुलोज होगा, लिग्निन होगा, तो इसके ऊपर फीड करते हैं। अब भाई पेड़ से पत्ते गिर गए, ब्रांचेस गिर गए, तो अब ये जिंदा थोड़ी ना रहे, तो डेड हो गए। तो उनमें जो ऑर्गेनिक पार्ट होता है, उसमें जो सेलुलोज और लिग्निन होता है, उसको एनगल्फ करते हैं, उसके ऊपर फीड करते हैं आपके स्लाइम मोल्ड। तो बताइए स्लाइम मोल्ड की जिंदगी कैसी हुई? स्लाइम मोल्ड की जो जिंदगी हुई वो सैप्रोफिटिक हुई है, ठीक है। तो वो एनगल्फिंग वाला पॉइंट मैंने आपको यहीं पर बता दिया, ठीक है। अब इसकी लाइफ साइकिल आपको देखनी है, ठीक है। अब आपको इसकी क्या देखनी है? लाइफ साइकिल आपको देखनी है। चलिए जरा लाइफ साइकिल की हम बात करते हैं पहले, ठीक है। आइए आइए, आपका इंतजार था। चार घंटे में हो जाएगा कंप्लीट, है ना? बारह से बारह, बारह, एक, हाँ, चार, साढ़े चार घंटे में, साढ़े चार घंटे में लेक्चर कंप्लीट हो जाएगा क्वालिटी के साथ। बने रहना सारे के सारे। लाइफ साइकिल समझिए, लाइफ साइकिल समझेंगे। अब इतना बड़ा, चलिए लाइफ साइकिल समझेंगे। महारिवीजन कब होगा डेट नहीं पता, अभी होने वाला है, बस जल्दी होगा, NEET से पहले होगा, ठीक है। आ जाओ, लाइफ साइकिल समझिएगा स्लाइम मोल्ड की। बच्चों इस तरीके से कुछ स्लाइमी मास होता है, ठीक है। ये आप इस तरीके से आपका आपको स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, ये देखिए, ये कुछ चिपचिपी चीज है, स्लाइमी मास है, जिसमें आपके न्यूक्लियस हैं। अब होता क्या है, जब फेवरेबल कंडीशन आती है, जब फेवरेबल कंडीशन आती है तो ये जो स्ट्रक्चर है फेवरेबल कंडीशन में ये स्ट्रक्चर आपका एग्रीगेट हो जाता है। तो अगर कोई कहे कौन सी कंडीशन, फेवरेबल कंडीशन में ये तीनों इकट्ठे हो जाएंगे और इकट्ठे होने के बाद आपका एक स्ट्रक्चर बनेगा बड़ा सा, फ्यूज हो गए हैं, ठीक है, तीनों लोग फ्यूज हो गए, एक बड़ा सा स्ट्रक्चर आपका बना है जिसमें बाहर की तरफ आपको जो दिख रही है वो सेल मेम्ब्रेन है, इसका मतलब सेल वॉल एब्सेंट है, इसका मतलब सेल वॉल एब्सेंट है। और ये जो आपको सिक्स मैंने दिखाए हैं, दो दो चार पांच छह, ये क्या है, न्यूक्लियस है। इसका मतलब ये स्ट्रक्चर कैसा है, मल्टी न्यूक्लिएटेड है। तो ये येलो येलो कलर से न्यूक्लियस है और व्हाइट व्हाइट कलर से क्या है, ये व्हाइट व्हाइट कलर से क्या है, साइटोप्लाज्म है। व्हाइट व्हाइट कलर से क्या है, साइटोप्लाज्म है, येलो कलर से न्यूक्लियस है। तो आपको एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, nucleus plus cytoplasm is equal to protoplasm. तो आपको दिख रहा है एक स्ट्रक्चर जिसको आप कह रहे हो मल्टी न्यूक्लिएटेड प्रोटोप्लाज्म, जिसको आप कह रहे हैं मल्टी न्यूक्लिएटेड प्रोटोप्लाज्म, ठीक है, आ जाओ। तो आपका एक स्ट्रक्चर फॉर्म्ड हुआ है जो कि एक मल्टी न्यूक्लिएटेड प्रोटोप्लाज्म है, जो सेल मेम्ब्रेन से सराउंडिंग है, और ये स्ट्रक्चर आपका डिप्लॉयड होता है जो कि फेवरेबल कंडीशन में बनता है। फेवरेबल कंडीशन में बहुत सारे स्लाइमी मास एग्रीगेट हो जाते हैं। इस तरीके से आपका एक स्ट्रक्चर बनता है एग्रीगेशन की वजह से। तो ये जो चीज आपकी बनी है बच्चों, इसको बोलते हैं प्लास्मोडियम। तो स्लाइम मोल्ड की जो मेन बॉडी है, स्लाइम मोल्ड की जो मेन वेजिटेटिव बॉडी है, इसको वेजिटेटिव बोलते हैं क्योंकि ये रिप्रोडक्शन नहीं कर रही, ठीक है। तो ये कैसी बॉडी है, ये इसका वेजिटेटिव या मैं कहूं ये सोमैटिक स्ट्रक्चर है, ये रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर नहीं है। तो स्लाइम मोल्ड की जो मेन बॉडी होती है उसको प्लास्मोडियम बोलते हैं। तो कोई आपसे पूछे प्लास्मोडियम कब फॉर्म्ड होता है, आप कहोगे एग्रीगेशंस ऑफ छोटे-छोटे स्लाइमी स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनमें अपना न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म है। ये एग्रीगेट करके एक बड़ी सी स्ट्रक्चर बनाते हैं जो कि वेजिटेटिव है, क्योंकि ये रिप्रोडक्शन नहीं कर रहा है, मतलब ये स्ट्रक्चर इसका गैमेट प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, ये वाला स्ट्रक्चर, तो इसलिए ये वेजिटेटिव है। ये स्ट्रक्चर डिप्लॉयड है, मल्टी न्यूक्लिएटेड है और सेल मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है। इसमें सेल वॉल आपका एब्सेंट होता है। श्रुति पढ़ लो, बातें मत करो। <laughs> निर्मल <laughs> ये बोल के भी कुछ नहीं मिलेगा, तू तो और भी बड़ा खतरनाक आदमी है। अरे वो पढ़े ना पढ़े, तू अपना पढ़ना है। अभी श्रुति थोड़ी देर में रिप्लाई करेगी, तू अपना पढ़, मैं तो नहीं पढ़ रही। फिर तू कुछ लिखेगा, फिर पांचवें कमेंट में तू कहेगा कि इंस्टा आईडी दे दो, इतने में पता चलेगा कि श्रुति तो सुरेश निकला। ठीक है, आ जाओ सर, आप हैंडसम हो। <laughs> अरे दीवाने, वो तो हैं। ठीक है, आ जाओ। तो ये बना प्लास्मोडियम। अब आया बुरा समय। बुरा समय बता के नहीं आता, पढ़ाई करोगे तो अच्छा समय रहेगा। ठीक है, अब आया बुरा समय। अब आपकी कंडीशन आई अनफेवरेबल। अब आपकी कौन सी कंडीशन आई? अनफेवरेबल। तो फेवरेबल कंडीशन में प्लास्मोडियम बना, अनफेवरेबल कंडीशन में आपका क्या बनेगा? अनफेवरेबल कंडीशन में आपका फ्रूटिंग बॉडी फॉर्म्ड होगी। ठीक है, अब आप कहोगे फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है? तो फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है बच्चों, ये जो स्ट्रक्चर है ये और बड़ा हो जाएगा, ये स्ट्रक्चर और बड़ा हो जाएगा, ये न्यूट्रिशन लेगा और ये स्ट्रक्चर और बड़ा हो जाएगा। तो एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है, it grow several feet, it grow several feet. जब इसको न्यूट्रिशन मिलेगा तो इसका साइज, सर मम्मी ने आपकी बात सुन ली, <laughs> अरे दीवा मम्मी हंस रही हैं, मम्मी को प्रणाम <laughs> है ना, तो नमस्ते मम्मी जी, मम्मी जी को, आंटी जी को प्रणाम। ठीक है, देखिए तो हाँ इधर आजा, ये स्ट्रक्चर न्यूट्रिशन मिलेगा तो इसका जो साइज है वो भी क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। ठीक है, सर <laughs> एक लिख रहा है it's me Monera, I am living, आप मेरा रिप्लाई नहीं दे रहे हो, ठीक है। अरे <laughs> यहाँ देख, दे दिया तेरा रिप्लाई। अनफेवरेबल कंडीशन में फ्रूटिंग बॉडी बनेगी। अब आप कहोगे कि सर फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है, देखिए जरा फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है। ये आपका स्ट्रक्चर था, बिल्कुल था, इसके ऊपर बनेगी फ्रूटिंग बॉडी, इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनेगा। ये प्लास्मोडियम पर इस तरीके से एक स्ट्रक्चर बनेगा जिसको बोलते हैं फ्रूटिंग बॉडी। ये क्या है? स्टॉक है। ये फूला फूला क्या है? आ, ये फूला फूला है sporangia. Stalk plus sporangia is equal to Facebook, FB. FB मतलब फ्रूटिंग बॉडी। तो इसके ऊपर एक स्ट्रक्चर बना जिसको आपने बोला फ्रूटिंग बॉडी। अब अंदर जो मल्टी न्यूक्लिएटेड डिप्लॉइड प्रोटोप्लाज्म था वो कहां चला गया? अंदर जो मल्टी न्यूक्लिएटेड डिप्लॉइड प्रोटोप्लाज्म था वो आपका चला गया है किसके अंदर? फ्रूटिंग बॉडी के अंदर चला गया है, फ्रूटिंग बॉडी में चला गया है। तो मैं यहां लिख सकता हूं मल्टी, देखिए खाली हो गया, खाली हो गया, ऊपर चला गया, सारा सारा माल ऊपर चला गया। Multi nucleated protoplasm transform into fruiting body. Multi nucleated protoplast कहां पे ट्रांसफॉर्म हो गया है? फ्रूटिंग बॉडी में हो गया है। अब नीचे का खाली हो गया है, नीचे का माला खाली हो गया है, तो मैं नीचे का रहने देता हूं, ऊपर ऊपर का कर लेता हूं, ठीक है। देखिए जरा, नीचे का नहीं कर रहा हूं, ऊपर ऊपर का करूंगा, ध्यान से देखिएगा, ठीक। अब क्या होगा, अब आपका क्या होगा, ये आपका ऊपर डिप्लॉयड स्ट्रक्चर था, ठीक। इस डिप्लॉयड स्ट्रक्चर में, इस मल्टी न्यूक्लिएटेड प्रोटोप्लाज्म में आपका हो गया है मियोसिस, ठीक है, मल्टी न्यूक्लिएटेड। अब देखिए ये कैरेक्टर किसका था, यहां सेल वॉल नहीं मिलती, तो प्लास्मोडियम अगर कोई आपसे पूछे कि प्लास्मोडियम किसका कैरेक्टर है, सेल वॉल नहीं मिलती, तो ये आपका एनिमल का कैरेक्टर है। फ्रूटिंग बॉडी का मिलना, फ्रूटिंग बॉडी फंगस में भी मिलती है, तो ये फंगस का भी कैरेक्टर है। तभी इनकी बाउंड्री फिक्स नहीं है। ये देखिए, ये स्ट्रक्चर एनिमल का कैरेक्टर शो कर रहा है क्योंकि इसमें सेल वॉल नहीं है। फ्रूटिंग बॉडी का मिलना फंगस का कैरेक्टर होता है। किसका कैरेक्टर होता है? फंगस का कैरेक्टर होता है। मतलब ये स्लाइम मोल्ड फंगस का कैरेक्टर भी शो करता है। अब ये जो मल्टी न्यूक्लियर प्रोटोप्लाज्म है, इसमें मियोसिस हुआ, इसमें मियोसिस हुआ तो आपकी हैप्लॉइड स्ट्रक्चर फॉर्म्ड हो गए। ये रहे हैप्लॉइड स्ट्रक्चर। और मजे की बात है कि इन हैप्लॉइड स्ट्रक्चर के चारों तरफ सेल वॉल प्रेजेंट है। तो ये जो स्ट्रक्चर आपके फॉर्म्ड हुए हैं, ये स्ट्रक्चर कैसे हैं? हैप्लॉइड है, ठीक। और इन स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? स्पोर बोलते हैं, जो किससे कवर्ड है? जो कवर्ड है आपके सेलुलोजिक सेल वॉल से। तो इनका जो स्पोर है वो आपका टिप पर फॉर्म्ड हुआ, spore formed at the tip. ये देखिए टिप पर फॉर्म्ड हुआ, स्पोरेंजिया में स्पोर बने हैं। तो एनसीईआरटी में एक लाइन है, spore produce at the tip, spore produce at the tip. Sporangia के अंदर स्पोर प्रोड्यूस हुए हैं और स्पोर में सेल वॉल मिलती है, स्पोर में सेल वॉल मिलती है। तो सेल वॉल का मिलना स्पोर में कैसा कैरेक्टर है? प्लांट का कैरेक्टर है। तो मैंने इसकी लाइफ साइकिल में, sir what is your name, <laughs> कौन है ये? मीम 235 मुनीसा, अरे दीवाने, मेरा नाम है धर्मपाल, ठीक, खुश आजा। तो बच्चों आपको मैंने फंगस का कैरेक्टर भी दिखाया। सर मेरी गर्लफ्रेंड नहीं बन रही है, दीपक लिख रहा है। अरे तेरी बनेगी भी नहीं कभी, ठीक है, तेरे लक्षण ही नहीं है, तेरे जो कर्म है ना वो सही नहीं है, तेरे लक्षण अलग तरीके के लक्षण है, तेरी कहां बनेगी, ठीक। आ जाओ। कहा था मैं, क्या बोल रहा था मैं, मैं कहा था मैं, मैं ये कह रहा था कि इसके अंदर एनिमल का भी कैरेक्टर है, इसके अंदर फंगस का भी कैरेक्टर है और इसके अंदर प्लांट का भी कैरेक्टर है, ठीक है। तो इस, ये लुखा है, इसकी बाउंड्री फिक्स नहीं है, कभी यहां मुंह मारेगा, कभी यहां मुंह मारेगा, कभी यहां मुंह मारेगा, ठीक है, कहीं से ऐसे इंस्टाइड ही नहीं मिलती, ये ब्लॉक ही किया जाता है, ठीक। तो बच्चों इसमें तीनों के कैरेक्टर हैं और ये जो स्पोर है ये स्पोर यहां से बाहर आ जाएंगी, स्पोर रिलीज फ्रॉम स्पोरेंजिया। बच्चों एनसीईआरटी में लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं की है, इसलिए मैं भी कंप्लीट नहीं करूंगा। इसे स्पोर से ये दोबारा कैसे बनेगा, एक हैप्लॉइड से डिप्लॉइड स्ट्रक्चर कैसे बनेगा, ये किताब में नहीं बताया, क्योंकि कौन हमने बताया नहीं, तो जब बताया नहीं तो हम भी आपको नहीं बताएंगे कि ये कैसे बनेगा। हैप्लॉइड से डिप्लॉइड कैसे बनेगा हम आपको नहीं बताएंगे, ठीक है, क्योंकि बताया नहीं है एनसीईआरटी में, हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक। तो स्पोर्स स्पोरेंजिया से बाहर आ गए और ये स्पोर जो होते हैं हाईली रेजिस्टेंट होते हैं। हाईली रेजिस्टेंट मतलब इनको प्रोटेक्ट करने के लिए बाहर सेल वॉल प्रेजेंट है, ठीक है, बाहर सेल वॉल प्रेजेंट है, ठीक। तो हाईली रेजिस्टेंट है मतलब ये सरवाइव कर सकते हैं in adverse condition for many years, काफी सालों तक ये सरवाइव कर सकते हैं एडवर्स कंडीशन में, और एक जगह से दूसरी जगह पर ये डिस्पर्स होते हैं हवा के through, disperse by air current. हवा, हवा चली सनासन, स्पोर उड़ी धनाधन, तेरे सिर पे जाके बैठ जाएगी, तेरा खेला कर देगी। तो एक जगह से दूसरी जगह पर स्पोर जा रहे हैं, किसके थ्रू जा रहे हैं? एयर के थ्रू जा रहे हैं, ठीक है। हाईली रेजिस्टेंट है क्योंकि सेल वॉल है, ठीक है, सर्वाइव इन एडवर्स कंडीशन। तो ये आपने इसके बारे में पढ़ लिया है, ठीक। अब है आपका प्रोटोजोआ, अब है आपका प्रोटोजोआ। तो जो प्रोटोजोआ है उसको मैं आपका यहां से कराऊंगा, ठीक है। ये देखिए प्रोटोजोआ है, छोटा सा ही है, किताब के अंदर हम उतना ही पढ़ेंगे। सलाम रॉकी भाई, सलाम बाबा, सलाम, ठीक है। देखिए ऑल प्रोटोजोन्स आर हेटेरोट्रॉफ्स, क्यों बोला? क्योंकि सेल वॉल नहीं मिलती है, और हेटेरोट्रॉम किसका कैरेक्टर होता है? एनिमल का कैरेक्टर होता है। प्रोटोजोआ यूनिसेलुलर है, लिव एज अ प्रीडेटर, मतलब छोटे छोटे एनिमल पर फीड कर सकते हैं, और ये पैरासाइट की तरह भी रह सकते हैं। पैरासिटिक का एग्जाम्पल हो गया आपका एंट अमीबा, जो कि एक डिसेंट्री करता है, ठीक। There are four major group of protozoa, चार मेजर ग्रुप हैं प्रोटोजोआ के। पहला है amoeboid protozoa. These organism live in fresh water में रहेगा, सी वाटर में रहेगा, मॉइस्ट सॉइल में रहेगा। They move and captured their prey by putting out pseudopodia, false feet. देखिए ये है आपका अमीबा, ये अमीबा में न्यूक्लियस है और ये इसका साइटोप्लाज्म है। तो ये अपने साइटोप्लाज्म को धक्का मारेगा मेम्ब्रेन पर, तो जब साइटोप्लाज्म मेम्ब्रेन से टकराएगा तो इसकी मेम्ब्रेन का पार्ट क्या हो जाएगा, लंबा हो जाएगा। तो ये जो स्ट्रक्चर है ये टेम्परेरी बना है, साइटोप्लाज्म वापस से इधर आएगा तो ये स्ट्रक्चर वापस से गायब हो जाएगा। भाई मेरे चोट लगी तो स्वेल कर गया, बाद में चोट ठीक हो गई, साइटोप्लाज्म ने धक्का मारा तो मेम्ब्रेन एक्सटेंड हो गई। तो ये जो एक्सटेंडेड पोर्शन है जो कि टेम्परेरी बनता है, टेम्परेरी बनता है, इस स्ट्रक्चर को सीडोपोडिया बोलते हैं। टेम्परेरी बनता है इसलिए इसको फॉल्स फीट बोलते हैं, ठीक। ये लोकोमोशन में हेल्प करता है, ठीक है। Marine form have silica shells, जिन मैरीन फॉर्म्स में सिलिका की शेल्स मिलती हैं उन मैरीन फॉर्म को रेडियोलेरिन्स बोलते हैं। आपको रेडियोलेरिन्स वर्ड यूज नहीं कर, याद नहीं करना है। Some of them such as Entamoeba are parasite. Entamoeba गंदा खाना और गंदा पानी पीने की वजह से आपके शरीर में घुस सकता है और आपको डिसेंट्री करता है। बीमारी को बोलते हैं अमीबॉइक डिसेंट्री। दूसरा क्लास है flagellated protozoa. Member of this group are या तो फ्री लिविंग है या पैरासिटिक है। They have flagella. The parasitic form cause disease such as sleeping sickness, African sleeping sickness. Joint और मसल्स में पेन होता है, कोऑर्डिनेशन प्रॉपर नहीं हो पाता। ठीक, एक फ्लाई है जिसका नाम है सीसी फ्लाई, जूलॉजी में भी आता होगा। ठीक है। <laughs> सर मेरी गर्लफ्रेंड का मैसेज आ रहा है, नाम है टाइगर। <laughs> सीसी फ्लाई, इसने ह्यूमन को काटा। ठीक है, सीसी फ्लाई है, फ्लाई है, फ्लाई मतलब क्या है, आर्थ्रोपोडा है। इसने हमें काटा, इसके काटने की वजह से हमारे शरीर में एंटर कर गया ट्रिप्नोजोमा। तो ये एक तरीके से क्या हुआ, वेक्टर हुआ, कैरियर हुआ, जो ट्रिप्नोजोमा को तुम्हारे शरीर के अंदर डाल रहा है। ट्रिप्नोजोमा क्या है? ट्रिप्नोजोमा फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ है जो आपके शरीर में सीसी फ्लाई, जो कि एक आर्थ्रोपोडा है, इसके काटने की वजह से आता है। और ये, ये आपका ट्रिप्नोजोमा आपको करता है स्लीपिंग सिकनेस, जिसके सिम्टम्स हैं ये। तीसरा है आपका स्पोरोजोन्स। ठीक है, तीसरा है आपका स्पोरोजोन्स, तीसरा आपका है स्पोरोजोन्स। एक मिनट रुकिएगा, सीलिएटेड प्रोटोजोआ भी जाएगा ना एक, ये देखिए। These are aquatic, actively moving organism because of the presence of thousand of cilia. They have cavity gullet that open to outside the cells. इसको मैं समझा देता हूं आपको, देखिए। तूने मेरे जाना कभी नहीं जाना। देखिए ये मैंने पैरामीशियम बनाया है। पैरामीशियम में आपको दो न्यूक्लियस दिख रहे हैं, एक छोटा और एक बड़ा। छोटे न्यूक्लियस को बोलते हैं माइक्रो न्यूक्लियस और बड़े को बोलते हैं मैक्रो न्यूक्लियस। ठीक, थाउजेंड्स ऑफ सीलिया, ये जो छोटे छोटे स्ट्रक्चर दिख रहे हैं आपको पैरामीशियम के ऊपर, इनको आप बोलते हैं सीलिया।
एक्वेटिक है तो सराउंडिंग में पूरी जगह क्या होगा, पानी होगा। अब ये वाला जो पार्ट है इसका, इस पार्ट को बोलते हैं माउथ, इसी को बोलते हैं गलेट, इसी को बोलते हैं ओरल ग्रूव, ठीक, जो कि इसके आउटर सरफेस पे प्रेजेंट है। भाई मुंह कहां है, आउटर सरफेस पर तो है, यहां पर मुंह। तो ये सीलिया पानी पर बीट करते हैं, ये सीलिया पानी पर बीट करते हैं, एक वाटर करंट जनरेट करते हैं, जिसकी वजह से ये फूड अंदर एंटर कर गया। अब ये फूड अंदर एंटर कर गया और ये फूड, फूड वैक्यूल के अंदर आया, वहां इसका क्या होगा, डाइजेशन होगा, और जो अनडाइजेस्टेड फूड होगा वो आपका बाहर आ जाएगा। किसके थ्रू बाहर आएगा, एनल ग्रूव के थ्रू बाहर आ जाएगा। तो जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो एनल ग्रूव के थ्रू बाहर आ गया। फूड का डाइजेशन फूड वैक्यूल में हुआ। फूड जहां से घुसा उसको मुंह बोलते हैं। किसकी हेल्प से घुसा, ये जो सीलिया है ये पानी में बीट करते हैं, वाटर करंट जनरेट करते हैं, तो अंदर फूड भी गया और पानी भी गया। एक्सेस वाटर को ये कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल बाहर निकाल देते हैं, इसको बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेशन। दो तरह का न्यूक्लियस मिलता है, ठीक है, बड़ा और छोटा, तो आप बोलते हैं डाइमॉर्फिक न्यूक्लियस, ये याद रखिएगा। कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल एक्सपेल्ड करता है एक्सेस पानी को। Cilia beat in water and generate water current. Now food enter into the gullet और थ्रू ओरल ग्रूव के थ्रू, गलेट और ओरल ग्रूव के थ्रू फूड वैक्यूल फॉर्म्ड हुआ, वहां डाइजेशन हुआ, अनडाइजेस्टेड फूड बाहर आ गया एनल ग्रूव के थ्रू। एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, यस लिख दीजिए। और लास्ट है स्पोरोजोन्स, ये मलेरिया वाला है, ठीक है, जिसके अंदर बहुत ही नॉटी बॉय है, ये रहा नोटोरियस बॉय प्लास्मोडियम, ठीक है, प्लास्मोडियम विच कॉज मलेरिया, ठीक है, a disease which is triggering, मतलब harmful effect on human population. अगर कहीं पर इस तरीके से प्लास्मोडियम लिखा है मतलब ये स्लाइम मोल्ड है, कहीं पर लेटा के लिखा है मतलब ये एक जीनस है मलेरिया वाला, ठीक है। तो बच्चों हमने प्रोटोजोआ क्वालिटी के साथ कंप्लीट किया। अब हमारा एक मेजर बचता है फंगस। वायरस वायरस तो छोटा टॉपिक है, उसमें तो पंद्रह मिनट में हो जाएगा, ठीक है। तो अब जो मेन बचता है वो है आपका फंगस। बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार हमारे सम्मान में यस लिख दीजिए। तो मुझे जो लगता है कि हम दो बजे तक, ग्यारह बारह एक दो, मैक्सिमम सवा दो बजे तक, मैक्सिमम ढाई बजे तक हम आपका कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो हमें जो लगता है आपका मैक्सिमम सवा दो और ढाई बजे तक हम आपका कंप्लीट कर लेंगे।
हम्म, तो आप बने रहिएगा इसी तरीके से, आप इसी तरीके से बने रहिएगा, अपना प्यार देते रहिएगा। जितने भी लोग हैं 6,60,641, ठीक है, ये सारे के सारे यहां पर बने रहिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं फंगस की, ठीक है। फंगस में स्टूडेंट को डिफिकल्टी फील होती है, बट मैं पढ़ाऊंगा आपको, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं लगेगा। आराम से देखिए कितना रिलैक्स टीचिंग है, कितना धीरे धीरे, ठीक है। फिफ्टी एक्स पे भी देखोगे तो भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। आ जाइए, फंगस का हम जनरल कैरेक्टर की बात करते हैं। क्लोरोफिल तो होता नहीं है, तो न्यूट्रिशन कैसा हुआ? न्यूट्रिशन जो हुआ वो आपका हुआ हेट्रोट्रोप्स, ठीक है, वो आपका हुआ हेट्रोट्रोप्स। मशरूम, मशरूम भी दो तरह की होती है, ठीक है। एक होती है एडिबल जो आप खाते हैं, एक होता है जहर जो आप नहीं खाते, जो आप दूसरे को खिलाना चाहते हैं, ठीक है, नॉन टॉक्सिक। तो जो एडिबल होता है उस मशरूम को आप बोलते हैं एगेरिकस, जो नॉन एडिबल मशरूम होती है उसको बोलते हैं टोडस्टूल। और ये मशरूम जो होती हैं ये आपकी जिस क्लास से बिलोंग करती हैं उस क्लास को आप बोलते हैं बेसिडियोमाइसिटीज। उस क्लास को आप बोलते हैं बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है, क्या बोलते हैं? बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक। मॉइस्ट ब्रेड, आज भूख बहुत लग रही है, आज तो एकदम खाने के टाइम पे पहुंचूंगा सवा दो बजे। सात आठ रोटी, खूब सारा चावल, दाल, पनीर पुनीर भी होगा वो भी खा लेंगे, स्वीट डिश में गुलाब जामुन खाएंगे खूब सारा, ठीक है। आ जाओ, मॉइस्ट ब्रेड, ब्रेड रोशन फ्रूट का मतलब होता है सड़े गले हुए फल। मॉइस्ट ब्रेड, ब्रेड पे जो ग्रो करता है उस फंगस का नाम है राइजोपस। मैं ब्रेड खुला छोड़ आई <laughs> और ब्रेड पे मुझे मिला शाम के टाइम राइजोपस, ठीक। तो ये जो राइजोपस होता है ये ब्रेड पे ग्रो करता है और इसकी जो क्लास होती है वो होती है फाइकोमाइसिटीज। पैरासिटिक फंगस का एग्जाम्पल है आपका एल्बुगो। एल्बुगो, एल्बुगो एक बीमारी करता है व्हाइट रस्ट। बीमारी का एक्सप्लेनेशन किताब में नहीं है बट बीमारी का नाम है, ठीक है। सफेद सफेद पाउडर निकालता है ये, किसके अंदर? मस्टर्ड प्लांट के अंदर। वो सफेद सफेद पाउडर की वजह से इसको बोलते हैं व्हाइट रस्ट। इसकी क्लास क्या है? इसकी क्लास है फाइकोमाइसिटीज। और किस प्लांट पे इंफेक्शन करता है? प्लांट का नाम है मस्टर्ड, प्लांट का नाम है मस्टर्ड। तो कैसा है? तकड़ा वाला पैरासाइट है, सिर्फ पैरासाइट मोड ऑफ लाइफ ही जिएगा, असली वाला ऑब्लिगेट मैंडेटरी। अब आते हैं नेक्स्ट, पैरासिटिक फंगस। बच्चों पैरासिटिक फंगस जो है आपका, अगर मैं आपसे बात करूं, एक फंगस है पक्सीनिया और दूसरा फंगस है यूस्टिलेगो। दोनों की जो क्लास है वो है बेसिडियोमाइसिटीज। अभी मैं आपको जनरल कैरेक्टर बता रहा हूं, जो एनसीईआरटी में एक बड़ा सा पैराग्राफ लिखा हुआ है ना, उसके अंदर लिखे हुए ये सारे पॉइंट। बेसिडियोमाइसिटीज में दो फंगस आए, पक्सीनिया एंड यूस्टिलेगो, दोनों के दोनों कैसे हैं? पैरासिटिक फंगस हैं। ठीक, ये जो बीमारी करता है उस बीमारी को बोलते हैं रस्ट डिजीज, ये जो बीमारी करता है उसको बोलते हैं स्मट डिजीज। ठीक, इंफेक्शन किसमें कर रहा है? वीट में कर रहा है, और में भी करता है, वीट में कर रहा है, बार्ले में कर रहा है। ठीक, ब्रेड बियर बनाने में जो यूज होता है वो है आपका ईस्ट। वो आपका कैसा है? ईस्ट है। ठीक है, ईस्ट को आप बोलते हैं सैक्रोमाइसिस। ठीक है, ईस्ट में ब्रीविंग इंडस्ट्री में जो यूज होता है वो है आपका ईस्ट। कॉस्मोपॉलिटन है, हर जगह मिलेगा, एयर में मिलेगा, वाटर पे मिलेगा, प्लांट्स पे मिलेगा, एनिमल पे मिलेगा, सॉइल में मिलेगा, वुड में मिलेगा, ईटीसी, हर जगह मिलेगा। ठीक, कॉस्मोपॉलिटन है। एंटीबायोटिक, एक एंटीबायोटिक निकाली जाती है फंगस से जिसका नाम है पेनिसिलिन। कहां से निकाली गई? पेनिसिलियम फंगस से निकाली गई। ठीक है, पेनिसिलियम फंगस से आपकी निकाली गई। हैबिटाट जो है आपका ग्रो करना पसंद करता है, grow like to grow in warm and humid condition. इतनी सारी जगह पे मिल रहा है, हवा, पानी, प्लांट, एनिमल, इतनी सारी जगह पे मिल रहा है। इसका मतलब डाइवर्सिटी में, इसका मतलब हैबिटेट में क्या है? डाइवर्सिटी है। हम अपना खाना रेफ्रिजरेटर में क्यों रखते हैं?
<laughs> ताकि हम फंगस और बैक्टीरियल के इन्फेक्शन से उसको बचा सकें, ताकि दोपहर की जो दाल बच जाए हम रात में खा सकें, और रात में भी अगर वो बच गई तो सुबह पराठे के अंदर आटे में गूंद सकें। भाई हमारे घर में तो यही होता है। और सुबह जब उसके पराठे बनते हैं ना, क्या टेस्टी पराठे बनते हैं। और कभी कोशिश देखिएगा, दोपहर की जो दाल बचती है और मम्मी रात में जब उसको मॉडिफाई करती है, उस पर दो टमाटर और दो प्याज डाल के जो उसको मॉडिफाई करती है, तुम भी कहते हो मम्मी ये दाल तो रात वाली दोपहर से भी मज़ेदार है। ठीक है, इसलिए दोपहर वाली दाल की जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी नॉर्मल रखी जाती है, खराब नहीं रहती, अच्छी होती है। लेकिन जब उस दाल को मॉडिफाई करके रात में दी जाती है ना भाई साहब, मजा आ जाता है। और अगर वो दाल बच जाए और सुबह उसके पराठे और आटे में गूंद दे तो भाई आग लग जाती है। ठीक है, कभी जो रात की बासी रोटी रह जाती है उसको सुबह तेल लगाकर, घी लगाकर उसके ऊपर नमक डाल के खाओ, अरे दीवाने कतई जहर भाई साहब। ठीक है, पेनिसिलिन की क्लास एस्कोमाइसिटीज है, वो मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि आगे जाके जब हम सब क्लासेस पढ़ेंगे तो वहां पर आना ही है वो तो। ठीक है, हाँ ना ना भाई आग मत लगाना, हम तो दिल से काम चला लेते हैं, आग तो कहीं और ही लगती है, यहाँ तो दिल दिल बनाया करो, यहाँ आग ना लगाया करो। Why we keep food in refrigerator? To protect from, to protect from bacterial and fungal infection. Bacteria और फंगल इंफेक्शन से बचाने के लिए। फंगस कैसा है? फिलामेंटस है, मल्टीसेलुलर है, लेकिन जो ईस्ट होता है वो तो एक सिंगल सेल है। ठीक है, तो ईस्ट कैसा है? ईस्ट आपका यूनिसेलुलर है। ठीक है, डाइवर्सिटी मिलती है कहां पर? हैबिटाट में, आप देख चुके हैं। ठीक है, हैबिटाट में डाइवर्सिटी मिल रही है। और कहां मिलती है? और मिलती है मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम। अब आप कहोगे कि सर ये नया वर्ड कहां से आ गया, माइसीलियम का मतलब क्या होता है? माइसीलियम का मतलब क्या होता है? इससे पहले तुम बोलो, मैं तुम्हें बताता हूं माइसीलियम का मतलब क्या होता है। ध्यान से देखिएगा, मैं एक माइसीलियम आपका बना रहा हूं, देखिएगा जरा ध्यान से देखिएगा। टूं टूं टिनिंग टिडिन टिडिन, ठीक, ये मैंने आपका बनाया है न्यूक्लियस। ठीक है, अब जरा यहां पर देखिएगा, हम्म, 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 हम्म। टेणिन। आसमान में लाखों तार। यहां पर आप ध्यान से देखिए, बीच बीच में आपको ये दिख रहे होंगे, ये देखिए, ये, ये है सेप्टा। सेप्टा को आप कह सकते हैं वॉल फॉर्मेशन, ठीक। यहां सेप्टा नहीं है, तो यहां सेप्टा क्यों नहीं है, यहां वॉल फॉर्मेशन क्यों है? क्योंकि यहां कैरियोकाइनेसिस भी हुआ है और कैरियोकाइनेसिस से न्यूक्लियस का नंबर बढ़ा। ये देखो, एक से न्यूक्लियस के नंबर बढ़ गए। न्यूक्लियस का नंबर तभी बढ़ा होगा जब कैरियोकाइनेसिस हुआ होगा। यहां कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस भी हुआ है, लेकिन यहां सिर्फ कैरियोकाइनेसिस हुआ है, साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ। इसलिए ये आपको न्यूक्लियस दिखाए गए और ये क्या है, ये वाइट वाइट कलर से क्या है, ये साइटोप्लाज्म है, ये वाइट वाइट से साइटोप्लाज्म है और ब्लू ब्लू कलर से आपको क्या दिख रहे हैं, न्यूक्लियस दिख रहे हैं। ये पिंक कलर से अमिताभ बच्चन, ये पिंक, ये पिंक, ये आपका क्या है, न्यूक्लियस है। और ये आपका वाइट वाइट कलर से क्या है, साइटोप्लाज्म है। तो यहां कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस हुआ, तो यहां बीच में वॉल फॉर्मेशन हो गया। यहां कैरियोकाइनेसिस के बाद साइटोकाइनेसिस नहीं हुआ। तो बच्चों ये है वन, ये है टू। लिख के बताइए किसका प्रोटोप्लाज्म आपको मल्टी न्यूक्लिएटेड दिख रहा है, बताइए, बताओ किसका प्रोटोप्लाज्म, सेप्टेट या एसेप्टेट, किसका प्रोटोप्लाज्म आपको मल्टी न्यूक्लिएटेड दिख रहा है? तो यहां है आपका multi nucleated protoplasm, multi nucleated protoplasm. इसी कंडीशन को यहां पर हम बोलते हैं सीनोसिटिक, इसी कंडीशन को हम बोलते हैं सीनोसिटिक। तो बच्चों ये जो बड़े-बड़े से आपको स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं, इन स्ट्रक्चर को बोलते हैं हाइफी। इन स्ट्रक्चर को आप बोलते हैं हाइफी। तो हाइफी क्या है? हाइफी एक लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, लॉन्ग ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है जो क्रिस क्रॉस to form mycelium. ये पूरा माइसीलियम है, ये पूरा माइसीलियम है और माइसीलियम बने हुए होते हैं छोटे छोटे स्ट्रक्चर से। दिखने में छोटे दिख रहे हैं पर होते वो लॉन्ग हैं, ठीक है। तो माइसीलियम बने होते हैं इन स्ट्रक्चर से, इन स्ट्रक्चर को आप बोलते हैं हाइफी। तो अगर मैं तुम्हें कोई फंगस बोलूं तो फंगस के शरीर को बोलते हैं माइसीलियम। माइसीलियम बना हुआ होता है किससे? हाइफी से। ये पूरा माइसीलियम है और ये इनके क्या है? हाइफी है। आप फंगस बोलो, आप माइसीलियम बोलो या आप हाइफी बोलो, ऐसा लगा जैसे सेम सेम, तीनों एक ही चीज है। फंगस बोलो या माइसीलियम बोलो या हाइफी बोलो। तो सेप्टेट माइसीलियम और एसेप्टेट माइसीलियम। तो एसेप्टेट माइसीलियम जो होता है वो कहां मिलता है? वो मिलता है एस्कोमाइसिटीज में। समझ में आया तो यस लिख। बेसिडियोमाइसिटीज में, ड्यूट्रोमाइसिटीज में, जहां पर आपका माइसीलियम कैसा होता है? सेप्टेट होता है और ब्रांच होता है, ठीक है। और एसेप्टेट आपका मिलता है फाइकोमाइसिटीज में। सेल वॉल किसकी बनी है? सेल वॉल बनी है आपकी काइटिन, या आप लिख दीजिए पॉलीसेकेराइड। यहां तक आपको समझ में आ गया है तो आप यस लिख दीजिए। यहां तक आपको समझ में आया है तो आप यस लिख दीजिए। करवा देंगे पोल भी बेटा, है ना हेमलता, पोल करवा देंगे बेटा, पोल बहुत जरूरी है, है ना, करवा देंगे बेटा। अभी कॉन्सेप्ट ले ले, बाद में पोल कर लेंगे, है ना। पोल ज्यादा जरूरी है, कॉन्सेप्ट कम जरूरी है, तो अभी पहले कॉन्सेप्ट ले लेते हैं, ठीक। सैप्रोफिटिक है, डेड डिकिंग पे फीड करेगा, पैरासिटिक भी है और सिम्बायोटिक भी है, ठीक है। सिम्बायोटिक में आपका लाइकन है जो मैं आपको लास्ट में पढ़ाऊंगा, एल्गी और फंगस साथ में रहते हैं, ठीक है। सबसे लास्ट में आपको पढ़ाऊंगा। एल्गी और फंगस की सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है। और माइकोराइजा मैंने आपको प्लांट किंगडम में पढ़ाया था, जिम्नोस्पर्म के अंदर भी पढ़ाया था, ठीक है। यहां पर फंगस कहां रहता है?
Fungus root of higher plant, higher plant की, हायर प्लांट की रूट में, हायर प्लांट की रूट में फंगस रहता है, माइकोराइजा। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्शन। तो अभी मैं आपको जनरल कैरेक्टर पढ़ा रहा हूं। General, thank you Mark Zuckerberg. ठीक है, जनरल कैरेक्टर के बाद मैं आपको इनकी अलग-अलग क्लासेस पढ़ाऊंगा। ठीक है, अभी हम जनरल कैरेक्टर पढ़ रहे हैं। ठीक है, आ जाओ रिप्रोडक्शन में देखिएगा आप वेजिटेटिव, ठीक है, बाइनरी फिजन से भी होता है, बताने की जरूरत नहीं है। फ्रेगमेंटेशन से भी होता है, ये भी बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इनका जो माइसीलियम था, भाई माइसीलियम क्या था, हाइफी से बना था। हाइफी अपने आप में क्या थी, सेल्स थी, उसमें न्यूक्लियस था, साइटोप्लाज्म था। तो कोई छोटा सा फ्रेगमेंट टूट जाएगा इनके शरीर का और उससे एक नया माइसीलियम बन जाएगा। ठीक है, फंगस जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, और तीसरा है आपका बडिंग। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप सबसे पहले पढ़ेंगे। सबसे पहले आप पढ़ेंगे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपका तीन टाइप का दिया हुआ है। ठीक है, एक है जूस्पोर, एक है स्पॉन्जियोस्पोर और एक है कोनिडिया। ठीक है, जूस्पोर का जो एग्जाम्पल आपका जाएगा वो एग्जाम्पल आपका जाएगा फाइकोमाइसिटीज। तो अगर जूस्पोर फाइकोमाइसिटीज में है तो अभी अभी आपने देखा था, गुरुजी ने बताया था कि फाइकोमाइसिटीज का माइसीलियम कैसा होता है, एसेप्टेट होता है। तो अब मैं जरा एक एसेप्टेट माइसीलियम आपका अगर यहां बनाना चाहूं, ये मैंने एसेप्टेट माइसीलियम आपका बना लिया। ये है आपका न्यूक्लियस, ठीक, और ये इसके सराउंडिंग में है आपका साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। जो ब्लू कलर से है वो न्यूक्लियस है और जो व्हाइट कलर से है वो साइटोप्लाज्म है। व्हाइट कलर से क्या है, साइटोप्लाज्म है। ब्लू कलर से क्या है, ब्लू कलर से है आपका न्यूक्लियस। तो बच्चों ब्लू कलर से है आपका न्यूक्लियस और व्हाइट वाला है आपका साइटोप्लाज्म। तो होता क्या है, इसके सराउंडिंग में आपका एक मेम्ब्रेन आ जाती है, सेल वॉल नहीं, मेम्ब्रेन। तो इसके सराउंडिंग में आपकी मेम्ब्रेन आ गई है, सेल वॉल नहीं आती, सेल वॉल एब्सेंट होती है, ठीक। और यहां पर आपके आ जाते हैं फ्लैजेला। तो मेम्ब्रेन आ गई, और आपके आ गए हैं फ्लैजला। तो जो स्ट्रक्चर आपका बना है ये, इस स्ट्रक्चर को मेम्ब्रेन, ये स्ट्रक्चर को आप बोलते हैं जूस्पोर। तो ये जूस्पोर जो आपकी फॉर्म्ड हुई है माइसीलियम के अंदर फॉर्म्ड हुई है, इसका मतलब ये जूस्पोर अंदर ही बनी है। कैसी है? एंडोजीनस है। फ्लैजला है तो कैसी है? मोटाइल है, ठीक है। और ये एंडोजीनस है आपकी कैसी है? मोटाइल है, जिसमें अपना न्यूक्लियस है, साइटोप्लाज्म है, ठीक है। और ये जूस्पोर कैसी है? हैप्लॉइड है। तो ये जूस्पोर हैप्लॉइड है, ये यहां से निकलेगी बाहर और जर्मिनेट करके बना लेगी एक नया माइसीलियम। माइसीलियम मतलब फंगस। तो जूस्पोर में आप ये ध्यान रखेंगे। स्पोरेंजियोस्पोर जो है इसी को बोलते हैं एप्लानोस्पोर। ये किताब में लिखा हुआ है फाइकोमाइसिटीज में। कहां मिलेगी? ये मिलेगी फाइकोमाइसिटीज के अंदर। तो मैं इसका माइसीलियम आपका बना देता हूं। ये मैंने इसका माइसीलियम बनाया, ये इसका न्यूक्लियस बनाया और ये इसका साइटोप्लाज्म बनाया, ये इसका साइटोप्लाज्म बनाया। तो इसमें क्या होता है देखिए आप, ये पूरा का पूरा प्रोटोप्लाज्म स्पोरेंजिया के अंदर चला गया। देख लीजिए तीनों न्यूक्लियस ऊपर चले गए, तीनों न्यूक्लियस ऊपर आपके चले गए। ये जो स्ट्रक्चर बना है इस माइसीलियम से, इसको बोलते हैं स्पोरेंजिया, इसको बोलते हैं स्टॉक। तो पूरा मल्टी न्यूक्लिएटेड प्रोटोप्लाज्म स्पोरेंजिया के अंदर चला गया, स्पोरेंजिया के अंदर चला गया। तो आप देख लीजिए तीन न्यूक्लियस है और साइटोप्लाज्म भी है। तो ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये, ये और ये करके दिखाओ, इन स्ट्रक्चर को बोलते हैं स्पोरेंजियोस्पोर, इन्हीं को बोलते हैं एप्लानोस्पोर। अब इन पे फ्लैजला नहीं है, इसका मतलब ये कैसे हैं? नॉन मोटाइल है। इनमें फ्लैजला क्या है? एब्सेंट है। और ये भी स्पोरेंजिया के अंदर बने हैं, तो ये भी कैसे हैं? एंडोजीनस है, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया है आपका स्पोरेंजियोस्पोर, ये हमने पढ़ लिया है आपका स्पोरेंजियोस्पोर। फिर है आपका कोनिडिया, ये मिलता है एस्कोमाइसिटीज में। तो बच्चों इसमें क्या होता है, ये इसका माइसीलियम है, ये रहा, ठीक है, इस माइसीलियम, ये इसका माइसीलियम है जिसको आप बोलते हैं कॉनिडियोफोर, जो कि आपको एक स्टॉक की तरह दिख रहा है, और इसके ऊपर आपके, इसके ऊपर आपके जो बनेंगे, ये देखिए चेन में, चेन में ये देखिए एक दो तीन चार, चेन में जो स्ट्रक्चर फॉर्म्ड हो रहे हैं, इन स्ट्रक्चर को बोलते हैं कॉनिडिया। कैसे होते हैं? नॉन मोटाइल होते हैं। कैसे होते हैं? थिन वॉल्ड होते हैं। ये इसी बंद हो गया, दम ही घुट गया पूरा सर, वो तो इसी बंद कर दिया, चला दो थोड़ा, सफोकेशन हो गया, पच्चीस छब्बीस पे चला दो। तो कॉनिडिया नॉन मोटाइल है, थिन वॉल्ड है। कैसे फॉर्म्ड होते हैं? चेन में फॉर्म्ड होते हैं, फॉर्म्ड इन चेन, चेन में फॉर्म्ड होते हैं, ठीक है। और ये कॉनिडिया जर्मिनेट करके क्या बना लेते हैं? नया माइसीलियम बना लेते हैं। तो आपने वेजिटेटिव देख लिया, आपने एसेक्सुअल देख लिया। अब आप देखेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक। वो भाई ने तो पूरा बंद ही कर दिया, अभी तो चल जाएगा ये, आठ घंटे चल जाता है ये। अच्छा मेरे वाले तो चलता है आठ घंटे घर पे। Hello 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 बोल के मेरे आगे पीछे डोल के। खाना रखवा देना बहुत सारा, आज दबा के खाऊंगा, ठीक है। चलो सर आपके बेटे को दिखाओ। बेटा तो अभी देहरादून में है बेटा, मैं तो नोएडा हूँ, है ना। हाँ, तो यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आ गई होगी बच्चों। यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए। यहाँ तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप एक बार यस लिखिए, ठीक है। आ जाओ, पूरा मजा ले रहे हो। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है फंगस का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। बस है, देखो यहाँ पे पूरा फोकस करना, ठीक है।
सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को तीन स्टेप में डाल, डाल, काट, डिवाइड किया गया है, तीन स्टेप्स में। पहला है प्लाज्मोगैमी, दूसरा है कैरियोगैमी और तीसरा है मियोसिस। पहला स्टेप है प्लाज्मोगैमी, दूसरा है आपका कैरियोगैमी और तीसरा है आपका मियोसिस। तो बच्चों कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? तीन पार्ट में। एक है प्लाज्मोगैमी, दूसरा है कैरियोगैमी, तीसरा है मियोसिस। ध्यान से समझिएगा बच्चों। मान लीजिए एक ये फंगस आया, ये इसका न्यूक्लियस है, ठीक है, और इसका साइटोप्लाज्म भी होगा, और आपका ये एक और फंगस आया, ये इसका न्यूक्लियस है और सराउंडिंग में ये क्या है, साइटोप्लाज्म है, ठीक है। इस तरीके से मान लीजिए ये लोग आ गए हैं, कहते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना चाहते हैं, तो करना मना कौन कर रहा है, ये आपके आ गए हैं, ठीक है, दो फंगस आ गए हैं, ठीक है, nucleus plus cytoplasm, nucleus plus cytoplasm. मान लीजिए ये है लुक्खा, ये मेल है और ये क्या है, फीमेल है। तो इस मेल ने क्या रिलीज किया, इस मेल ने रिलीज किया मेल गैमेट। ये रहा मेल गैमेट, इस मेल गैमेट में ये न्यूक्लियस है और आपका जो वाइट वाइट से है वो है आपका साइटोप्लाज्म। जो येलो वाला है, ठीक है, जो येलो वाला है वो न्यूक्लियस है। तो ये आपका क्या रिलीज हो गया, ये आपके गैमेट रिलीज हो गए, ठीक है। गैमेट कैसे होते हैं, हैप्लॉइड होते हैं, मेल गैमेट। और ये क्या रिलीज हुआ, ये रिलीज हुआ आपका फीमेल गैमेट। इसके अंदर ये न्यूक्लियस है और ये सफेद सफेद क्या है, आपका साइटोप्लाज्म है, ठीक है। ये भी कैसा है, हैप्लॉइड है, ठीक है। तो आपके मेल गैमेट और फीमेल गैमेट रिलीज हो गए। अब ये गैमेट, भाई गैमेट क्या है, सेल्स है। अब ये सेल्स क्या करेंगी, फ्यूज करेंगी। तो जब ये सेल्स फ्यूज करेंगी तो आप देखिए क्या होगा। जब ये सेल्स फ्यूज करेंगी, ये देखिए सेल फ्यूज कर गई, ठीक है, सेल फ्यूज कर गई। बताओ जरा सेल्स के क्या न्यूक्लियस फ्यूज करे हैं, देख के बताओ, क्या सेल्स के न्यूक्लियस फ्यूज करे हैं? साइटोप्लाज्म तो मिक्स हो गया बट न्यूक्लियस फ्यूज नहीं हुए। बताओ जरा, mixing of, mixing of प्रोटोप्लाज्म, प्रोटोप्लाज्म में जो साइटोप्लाज्म है वो तो आपका क्या हो गया है, आपका फ्यूज हो गया है, but no fusion of cytoplasm, लेकिन साइटोप्लाज्म बट न्यूक्लियस का फ्यूजन नहीं हुआ, no fusion of nucleus, nucleus का फ्यूजन नहीं हुआ, नो फ्यूजन ऑफ न्यूक्लियस। तो मिक्सिंग ऑफ प्रोटोप्लाज्म, दो सेल्स के, दो सेल्स के प्रोटोप्लाज्म मिक्स कर जाते हैं जिनमें न्यूक्लियस फ्यूज नहीं करते, इस कंडीशन को बोलते हैं प्लाज्मोगैमी, इसको बोलते हैं प्लाज्मोगैमी। अब बताओ कैरियोगैमी में क्या होगा? कैरियोगैमी में क्या होगा? दिमाग लगाओ। कैरियो का मतलब होता है न्यूक्लियस, गैमी का मतलब होता है फ्यूजन। तो कैरियोगैमी में क्या होगा? कैरियोगैमी के अंदर न्यूक्लियस फ्यूज कर गए, तो ये आपका टू एन हो गया और इस सेल को बोलेंगे जाइगोट। और कैरियोगैमी में क्या हुआ? फ्यूजन हुआ। किसका फ्यूजन हुआ? न्यूक्लियस का फ्यूजन हुआ। ठीक है, किसका फ्यूजन हुआ? न्यूक्लियस का फ्यूजन हुआ। ठीक है, और मियोसिस में क्या होगा बताओ? मियोसिस में क्या होगा? इसके अंदर जब आपका मियोसिस होगा तो आपकी कितनी स्पोर्स बनेंगी? आपकी चार स्पोर्स बनेंगी। दो आपकी येलो से बना दी, दो आपकी ब्लू से बना दी, और स्पोर्स आपकी बन गई। और स्पोर्स कैसी होती हैं? हैप्लॉइड होती हैं। तो अब स्पोर क्या करेंगी? स्पोर जर्मिनेट करेगी, और जर्मिनेट करके क्या होगा? ये वाली स्पोर बना लेंगी मेल माइसीलियम और ये वाली स्पोर बना लेंगी फीमेल माइसीलियम, और फिर से कहानी शुरू हो जाएगी, फिर से नैन मटक्का, धूम धड़क्का, शोर शराबा, फिर से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो बच्चों यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिखिए, यहां तक की आपको पढ़ाई समझ में आई तो आप यस लिखिए। अभी एनसीईआरटी के इस पेज पर डाइकैरियन, डाइकैरियोफेस, एस्कोस्पोर, बेसिडियोस्पोर, ऊस्पोर, ये सब वर्ड मेंशन है। पेशेंस रखिएगा, सब कराऊंगा, सब कराऊंगा, पेशेंस रखिएगा।
तो ये तीन स्टेप्स आपके हो गए हैं, ठीक है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के आपके ये तीन स्टेप्स आपके हो गए हैं। अब क्लासिफिकेशन ऑफ फंगस समझिएगा, क्लासिफिकेशन ऑफ फंगस समझिएगा, ठीक है। अब यहां पर वो सब समझाऊंगा, एस्कोस्पोर सब आएगा आपका, अब ठीक है। कौन कौन से वर्ड किस किस क्लास में होंगे, जैसे एस्कोस्पोर एस्कोमाइसिटीज में आएगा, ऊस्पोर फाइकोमाइसिटीज में आएगा, बेसिडियोस्पोर बेसिडोमाइसिटीज में आएगा, सब कराऊंगा, ठीक है। सब सब फाइकोमाइसिटीज में कैरियोगैमी एब्सेंट है, नहीं है बेटा, यूजर डॉट ह्यूमैनिटीज नहीं है एब्सेंट, प्रेजेंट है बेटा। तभी तो कह रहा हूं थोड़ा पकड़ के बैठ बेटा, मतलब सब्र, अपना जो सब्र है उसे पकड़ के बैठ, ठीक है। फंगस का क्लासिफिकेशन किया गया, किसके बेसिस पे किया गया? स्पोर फॉर्मेशन के बेसिस पे किया गया, ठीक है, स्पोर फॉर्मेशन के बेसिस पे किया गया, मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम के बेसिस पे किया गया, मतलब माइसीलियम कैसा है, माइसीलियम सेप्टेट है या फिर एसेप्टेट है, माइसीलियम कैसा है, सेप्टेट है या फिर एसेप्टेट है, इस बेसिस पे किया गया, ठीक है। और तीसरा फ्रूटिंग बॉडी, फ्रूटिंग बॉडी क्या होती है मैं अभी आपको समझाऊंगा। फ्रूटिंग बॉडी, इनके बेसिस पे आपका क्लासिफिकेशन किया है। तो सबसे पहली क्लास है फाइकोमाइसिटीज। फाइकोमाइसिटीज क्लास का कॉमन नेम है एल्गल फंगस, याद रखना एल्गल फंगस। फाइकोमाइसिटीज के अंदर जो फंगस आते हैं उनकी सेल वॉल काइटिन से नहीं बनी होती, सेलुलोज से बनी होती है, और सेलुलोजिक सेल वॉल एल्गी के अंदर भी मिलती है, मतलब इनके अंदर एल्गी का कैरेक्टर मिल रहा है, ठीक, एल्गी का क्या मिल रहा है, कैरेक्टर भी मिल रहा है, ठीक। हैबिटेट कहां मिलेंगे, एक्वेटिक कंडीशन में मिलेंगे, ठीक है, एक्वेटिक कंडीशन मिलेंगे, ठीक है। और कैसे हैं, पैरासिटिक भी हैं, ठीक है, पैरासिटिक भी हैं। और किस पे ग्रो कर सकते हैं, डिकेइंग वुड पे ग्रो कर सकते हैं। इसका मतलब ये कैसे हैं, सैप्रोफिटिक भी हैं। मॉइस्ट कंडीशन में भी ये ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। माइसीलियम बताओ, फाइकोमाइसिटीज का माइसीलियम कैसा था? फाइकोमाइसिटीज का माइसीलियम था आपका एसेप्टेट। तो जब एसेप्टेट होगा तो कंडीशन कैसी होगी, मल्टी न्यूक्लिएटेड होगी।
और आप बोलेंगे सिनोसिटिक। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दो तरीके से है, पढ़ा चुका हूं। पहला है जूस्पोर, दूसरा है एप्लानोस्पोर। जूस्पोर, जूस्पोर, जूस्पोर कैसी है? मोटाइल है। एप्लानोस्पोर कैसी है? नॉन मोटाइल है। ठीक, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीन तरीके से है, ठीक, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीन तरीके से है, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस, ऊगैमस। ध्यान से समझिएगा, अगर दोनों फ्यूजिंग गैमेट, अगर आपके दोनों के दोनों फ्यूजिंग गैमेट, अगर दोनों के दोनों फ्यूजिंग गैमेट, एक मेल गैमेट और फीमेल गैमेट दोनों एक दूसरे से एक, एक जैसे हैं देखने में, ठीक है, दोनों फ्यूजिंग गैमेट अगर मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं, अगर दोनों फ्यूजिंग गैमेट आपके मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं, ठीक है, उगी उगी हिंदी, चल निकल ले तू यहां से, है ना, तेरे लिए थोड़ी ना पढ़ा रहा हूं, ठीक है। ये उगी उगी हिंदी है, इसे ब्लॉक कर दो, ये मजा लेने के लिए आया है। ये उगी उगी हिंदी है ना, इसको ब्लॉक कर दो।
उगी हिंदी को।
हाँ, उगी हिंदी को। ये उरी का दोस्त है, जो बॉलीवुड में नहीं है उरी, ऐसे करके जो पोज में फोटो खिंचाता रहता है गंदे गंदे, हाँ ये वो है, इसे ब्लॉक कर दो।
उगी हिंदी ब्लॉग।
तू मजे लेने के लिए आया क्या यहाँ पर? <laughs> अबे मजे लेने के लिए आया तो फिर इंस्टा पे पर्सनल मैसेज करना, तुझे बताऊंगा मजे कहाँ लेने हैं, ठीक है, वहां मिलेंगे मजे। यहाँ तो पढ़ाई के लिए पढ़ाया जा रहा है बेटा, यहाँ जो बच्चे आए हैं वो पढ़ने के लिए आए हैं, मजे लेने के लिए थोड़ी ना आए हैं। मजा थोड़ी ना मिलेगा भाई, पढ़ाई में थोड़ी ना मजा है। <laughs> ठीक है, आ जाओ। मजा लेने के लिए तू मुंबई में जा, बॉलीवुड में जा, ठीक है, एक शाम उरी के साथ निकाल बेटा, <laughs> वहां तुझे मजा आएगा, ठीक है, आ जा। अगर दोनों फ्यूजिंग गैमेट, एक है आपका मेल गैमेट, एक है आपका फीमेल गैमेट, दोनों के दोनों मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर हैं तो आप बोलेंगे आइसोगैमस। अगर दोनों के दोनों मॉर्फोलॉजिकली डिसिमिलर है तो आप इसको बोलेंगे एनाइसोगैमस। ठीक, तीसरा है ऊगैमस। मैं ऐसे किसी को रोस्ट करता नहीं हूं, सीधा आदमी देखो तो अपना नॉर्मल पढ़ा रहा हूं, बहुत रेयरली बीच में देखा होगा हंसी मजाक रेयरली करता हूं, जब कोई कमेंट में लिखता है तो पढ़ के हंस देता हूं, नहीं तो नॉन स्टॉप पढ़ाया जा रहा हूं, ठीक है। लेकिन मैं रोस्ट बहुत खतरनाक करता हूं, ऐसे कोई बीच में आएगा तो फिर मैं उसको उरी के पास भेज दूंगा, और उरी क्या करता है वो तुम्हें मालूम है। एनाइसोगैमस मॉर्फोलॉजिकली डिसिमिलर है, दोनों फ्यूजिंग गैमेट मॉर्फोलॉजिकली डिसिमिलर है, अलग अलग है, एक, एक का शेप अलग हो सकता है, दूसरे का शेप अलग हो सकता है। ऊगैमस के अंदर एक गैमेट जो है आपका, जिसको मैं मेल बोल रहा हूं, वो छोटा है और कैसा है, मोटाइल है, ठीक। और जो दूसरा गैमेट है, भाई करने के लिए तो दो चाहिए, फीमेल वाला वो कैसा है, लार्ज है और कैसा है, नॉन मोटाइल है। क्या है, नॉन मोटाइल है, ठीक। अब यहां पर जो जाइगोट बनता है, ठीक है, यहां पर जो जाइगोट बनता है उस जाइगोट के चारों तरफ एक थिक वॉल आ जाती है। तो जब यहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, ठीक है, जब यहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, जब यहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा, ठीक है, जब यहां, हाँ यहां देखो, जब यहां सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जाइगोट बनेगा और उस जाइगोट के चारों तरफ थिक वॉल आ जाएगी। तो ऐसे जाइगोट जिसके चारों तरफ थिक वॉल आ जाती है, ऐसे जाइगोट को बोलते हैं जाइगोस्पोर, इसको बोलते हैं जाइगोस्पोर, ठीक। फाइकोमाइसिटीज के अंदर जाइगोट को ऊस्पोर भी बोलते हैं, ऊस्पोर भी जाइगोट ही है। तो यहां पर जाइगोट को ऊस्पोर भी बोलते हैं और कुछ फंगस के एग्जाम्पल हैं जहां जाइगोट को जाइगोस्पोर बोलते हैं। तो यहां जाइगोट के चारों तरफ थिक वॉल नहीं आती, जब जाइगोट के चारों तरफ थिक वॉल आ जाए तो उसको जाइगोस्पोर बोलते हैं, जब जाइगोट के चारों तरफ थिक वॉल ना आए तो उसको ऊस्पोर बोलते हैं। यह है आपका फाइकोमाइसिटीज, ये है आपका फाइकोमाइसिटीज। अब आप कहोगे कि सर फाइकोमाइसिटीज का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बताओ, तो मैं क्या करूंगा, मैं इस स्लाइड को कॉपी कर लूंगा और इसको लेके आ जाऊंगा इसके नीचे। ये देखो, ये रहा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके अंदर, फाइकोमाइसिटीज में, जहां पर प्लाज्मोगैमी के बाद तुरंत कैरियोगैमी हो गया। तो यहां पर Plasmogamy immediately followed by karyogamy. तो बच्चों ये देखिए फाइकोमाइसिटीज का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मैंने आपको बता दिया। पहले मैंने आपको जनरल कैरेक्टर में बढ़ाया और उसी चीज को मैंने कॉपी करके प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी, मियोसिस फाइकोमाइसिटीज में बता दिया। तो फाइकोमाइसिटीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के तीन स्टेप्स होंगे। पहला होगा प्लाज्मोगैमी, दूसरा होगा कैरियोगैमी और तीसरा होगा मियोसिस। बच्चों यहां तक कि आपको पढ़ाई समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए। ये सरोज प्रजापत फिर आ गया, क्या लिख रहा है ये, इसको भी ओरी के पास भेजना पड़ेगा क्या? यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो आप यस लिख दीजिए। यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में आई तो यस लिख दीजिए। ओके जुकरबर्ग, हम्म, यहां तक की पढ़ाई आपको समझ में, लिख दो यस, कहां हो? हाँ, अब दूसरी क्लास में जाने से पहले इसके <laughs> एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है आपका एल्बुगो, ठीक, एग्जाम्पल है म्यूकर। म्यूकर डंग पर, गोबर पे ग्रो करना पसंद करता है, इसलिए इसको डंग मोल्ड बोलते हैं। और एग्जाम्पल है राइजोपस, राइजोपस को बोलते हैं ब्रेड मोल्ड। एक और एग्जाम्पल है, याद रखना किताब में नहीं है, फाइटोपथोरा, ठीक है, फाइटोपथोरा थोड़ा सा याद रखना, ठीक है, फाइटोपथोरा, ठीक है। तो एक क्लास हमने पढ़ ली। अब दूसरी क्लास एस्कोमाइसिटीज, बेसिडोमाइसिटीज, यहां थोड़ा सा टाइम लगता है, ड्यूट्रोमाइसिटीज में टाइम नहीं लगता। फिर वायरस, वायरस में तो 15-20 मिनट लगेंगे बस, ठीक है। वायरस तो मैं आपको स्लाइड से पढ़ाऊंगा बेहतरीन, ठीक है। आइए, कॉमन नेम सैक फंगस, क्यों बोला सैक फंगस? वेट करो, 15 मिनट का वेट करो, बताऊंगा। इसका जो कॉमन नेम है वो है सैक फंगस, क्यों बोला अभी बताऊंगा। एस्कोमाइसिटीज यूनिसेलुलर भी है, मल्टीसेलुलर भी है। मोस्टली क्या है? मल्टीसेलुलर है, लेकिन ईस्ट कैसा है? यूनिसेलुलर है, ठीक है। ईस्ट यूनिसेलुलर है तो ईस्ट में माइसीलियम नहीं मिलता। ईस्ट तो एक सिंगल सेल है, तो ईस्ट में माइसीलियम नहीं मिलेगा, मतलब माइसीलियम क्या है? एक फिलामेंट है।
तो ईस्ट के अंदर माइसीलियम क्या है? एब्सेंट है। ये बात मैंने ईस्ट के लिए लिखी है क्योंकि ईस्ट क्या है? एक सिंगल सेल वाला है, सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है। ठीक है, अब न्यूट्रिशन के अंदर अगर मैं आपसे बात करता हूं, न्यूट्रिशन क्यों लिख दिया है इन्होंने? ठीक है, न्यूट्रिशन तो हेटेरोट्रॉफ ही होगा। ठीक है, अच्छा ये ये बताना चाह रहे थे, अच्छा बताता हूं न्यूट्रिशन क्यों लिख दिया है। ये आपके सैप्रोफिटिक है, डेड डिकेइंग पे फीड करेंगे, पैरासिटिक है, कॉप्रोफिलस है। कॉप्रोफिलस का मतलब होता है जो आपके ग्रो करते हैं डंग पर, और कैसे हैं, और ये हैं आपके डिकम्पोजर। तो सैप्रोफिटिक है, पैरासिटिक है, डिकम्पोजर है और कॉप्रोफिलस है। माइसीलियम कैसा है? माइसीलियम आपका ब्रांच है और कैसा है? सेप्टेट है, ब्रांच है और सेप्टेट है। एसेक्सुअल स्पोर मैंने आपको बताई थी बच्चों, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किससे होता है? कोनिडिया से होता है, मैंने आपको बताया था। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो आपका कोनिडिया से होता है। ठीक, अब जरा इसकी लाइफ साइकिल को आप समझिएगा। ठीक है, इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को आप समझिएगा। देखिए जरा ध्यान से समझिएगा, पहले कह रहा हूं ध्यान से समझना इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, ये रहा आपका फंगस। ठीक है, ये है आपका फंगस, को बढ़िया से बनाता हूं। ये है आपका फंगस, ये है न्यूक्लियस, ये न्यूक्लियस और ये न्यूक्लियस। ठीक है, ये है साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म। ठीक है, दूसरा बना लेता हूं रेड कलर से। ये है आपका, भाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने के लिए दो लोग चाहिए, एक मेल चाहिए और फीमेल चाहिए। ठीक है, तो हमने आपका न्यूक्लियस दिखाया और ये आपका साइटोप्लाज्म, ये आपका साइटोप्लाज्म। ठीक, ये है आपका मेल फंगस, ये है फीमेल फंगस। ठीक, अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पहला स्टेप क्या था? सर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पहला स्टेप था प्लाज्मोगैमी। अब देखो प्लाज्मोगैमी में क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। प्लाज्मोगैमी में क्या होगा, दोनों माइसीलियम फ्यूज हो गए। ये देखिए दोनों माइसीलियम क्या हो गए हैं, फ्यूज हो गए हैं, ठीक है। दोनों माइसीलियम क्या हो गए हैं, फ्यूज हो गए हैं। देखिएगा जरा, दोनों माइसीलियम आपके क्या हो गए हैं, फ्यूज हो गए। तो दोनों माइसीलियम आपके फ्यूज हो गए। तो जब दोनों माइसीलियम फ्यूज हो गए तो साइटोप्लाज्म क्या आ गया, एक जगह पर आ गया। ये देख लीजिए, तो यहां कैसा है, एन है, यहां कैसा है, एन है, यहां, यहां कैसा है, एन है, यहां कैसा है, एन है। यहां क्या लिखूं, एन प्लस एन लिखूं या टू एन लिखूं, ये है एन प्लस एन। तो यहां आपकी क्या हो गई, प्लाज्मोगैमी हो गई। यहां आपकी प्लाज्मोगैमी हो गई। तो प्लाज्मोगैमी आपकी यहां पर कंप्लीट हो गई, यहां आपकी प्लाज्मोगैमी कंप्लीट हो गई, ठीक। तो आपने लिखा N plus N, N plus N. अब ध्यान से समझिएगा, अभी कैरियोगैमी नहीं होगी। अब क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, जो मैं आपको बताने जा रहा हूं ध्यान से। ये न्यूक्लियस क्या है, ये मेल न्यूक्लियस है, ये क्या है, ये फीमेल न्यूक्लियस है। अब क्या होगा, मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। अब क्या डिवाइड करेगा, मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। तो बच्चों अब आपका मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। तो अब आप देखिएगा जब आपका मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा तो क्या होगा, ध्यान से देखिएगा। जब आपका मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा तो आपका क्या होगा, देखो जरा, मेल न्यूक्लियस आपका डिवाइड करेगा तो क्या होगा, देख लेना, पूरा कॉन्सेप्ट का फील आएगा। जो कॉन्सेप्ट मैं आपको दूंगा एक अलग ही होगा, पूरा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा तो मेल न्यूक्लियस कितने हो जाएंगे, मेल न्यूक्लियस आपके दो हो गए, ठीक है, मेल न्यूक्लियस आपके दो हो गए, बिल्कुल सही। अब क्या होगा भाई, मेल न्यूक्लियस डिवाइड किया, एक से दो हो गया। अब ये एक मेल न्यूक्लियस यहां से इधर चला जाएगा, तो जब ये एक मेल न्यूक्लियस यहां से इधर जाएगा तो आपका क्या होगा उसको भी आप देख लीजिए। ये एक न्यूक्लियस यहां से हटाइए और इस एक न्यूक्लियस को यहां पर शिफ्ट कर दीजिए, ठीक है, यहां पर शिफ्ट कर दीजिए। तो अब जब यहां शिफ्ट किया तो ये भी हो गया एन प्लस एन। तो यहां क्या हुआ, male nucleus migrate, male nucleus migrate, male nucleus migrate, male nucleus माइग्रेट। अब दो एन प्लस एन कंडीशन हो गई, तो प्लाज्मोगैमी के बाद अभी तक कैरियोगैमी नहीं हुआ, तो प्लाज्मोगैमी के बाद अभी तक कैरियोगैमी नहीं हुआ। तो बच्चों ये जो कंडीशन है N plus N, in N plus N condition को बोलते हैं डाइकैरियन कंडीशन, और इस फेस को बोलते हैं डाइकैरियोफेस। तो प्लाज्मोगैमी के तुरंत बाद कैरियोगैमी नहीं होता। तो मैं लिख सकता हूं plasmogamy is not immediately followed by karyogamy. अगर मैं आपको यह चीज नहीं सिखाऊंगा तो एनसीईआरटी में एस्कोस्पोर वर्ड यूज किया गया है, फ्रूटिंग बॉडी एस्कोकार्प यूज किया गया है, ठीक, डाइकैरियन यूज किया गया है। तो ये चीजें आपको समझ नहीं आएंगी, इनको समझाने के लिए इतने अच्छे तरीके से मैं आपको ये चीज सिखा रहा हूं, ठीक। Dikaryon condition N plus N, जब दो न्यूक्लियस काफी समय तक साथ रहें बट फ्यूज ना करें, इस कंडीशन को बोलते हैं डाइकैरियन कंडीशन। तो मेल न्यूक्लियस और फीमेल न्यूक्लियस साथ में है बट फ्यूज नहीं कर रहे। अब क्या होगा भाई, प्लाज्मोगैमी के बाद डाइकैरियन आया, तो इसका मतलब यहां जो पहला स्टेप है वो है प्लाज्मोगैमी, फिर आया डाइकैरियोफेज। अब क्या होगा, अब क्या होगा, अब आप ध्यान से देखिएगा, अब आपका क्या होगा ध्यान से देखिएगा, ठीक। अब हमने क्या किया, इसको उठाया और यहां पर लेके गए, यहां पे हम लेके गए, ठीक, ये हमने हटा दिया। अब क्या होगा ध्यान से देखिएगा, इसके ऊपर कुछ स्ट्रक्चर निकल गया, ये देखिए इसके ऊपर स्ट्रक्चर आ गया और इसके ऊपर स्ट्रक्चर आ गया, ठीक है, इसके ऊपर स्ट्रक्चर आ गया। ये जो स्ट्रक्चर आए हैं इसको बोलते हैं एस्कस। ये जो स्ट्रक्चर फॉर्म्ड हुए हैं एस्कस, और एस्कस सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसलिए एस्कोमाइसिटीज का कॉमन नेम जो है वो एस्को सैक फंगस है। एस्कोमाइसिटीज का कॉमन नेम क्या था? सैक फंगस था, क्योंकि इस पर सैक लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं एस्कस। अब इसके बाद क्या होगा वो भी देख लीजिए।
इसके बाद क्या होगा वो भी देख लीजिए। बोथ न्यूक्लियस, मेल और फीमेल, दोनों के दोनों न्यूक्लियस, ढाई बजे से पहले खत्म हो जाएगा चैप्टर, ठीक है, सवा दो तक खत्म हो जाएगा। Both nucleus migrate into ascus, दोनों न्यूक्लियस आपके एस्कस में माइग्रेट कर जाएंगे, दोनों न्यूक्लियस एस्कस में माइग्रेट कर जाएंगे। तो जब दोनों न्यूक्लियस एस्कस में माइग्रेट कर जाएंगे तो क्या होगा वो भी आप इन आंखों से देख लीजिए। देखो अब जरा, दोनों न्यूक्लियस एस्कस में माइग्रेट कर जाएंगे, देखो कैसे कैसे, ये देखिए दोनों न्यूक्लियस कहां माइग्रेट कर गए, दोनों न्यूक्लियस आपके एस्कस के अंदर माइग्रेट कर गए, दोनों न्यूक्लियस आपके एस्कस में माइग्रेट कर गए। ठीक, अब एस्कस में होगा कैरियोगैमी, अब होगा आपका सेकंड स्टेप, अब जाके कैरियोगैमी हुआ, इसका मतलब कैरियोगैमी डिले हो गया। प्लाज्मोगैमी के बाद तुरंत कैरियोगैमी नहीं हुआ, प्लाज्मोगैमी के बाद डाइकैरियोफेज आया, लेकिन फाइकोमाइसिटीज में डाइकैरियोफेज नहीं आया था, फाइकोमाइसिटीज में डाइकैरियोफेज नहीं आया था। तो plasmogamy is not immediately followed by karyogamy. Plasmogamy के बाद डाइकैरियोफेज आया, फिर जाके आपका कैरियोगैमी अब होगा। तो जब अब जाके आपका कैरियोगैमी होगा तो क्या होगा, देखो जरा, अब आपका कैरियोगैमी होगा। तो जब अब आपका कैरियोगैमी होगा तो फ्यूज कर दीजिए, ये लो बेटा, बताओ जरा फ्यूजन होने के बाद क्या बनेगा? फ्यूजन होने के बाद बनेगा जाइगोट। फ्यूजन होने के बाद आपका बनेगा जाइगोट। फ्यूजन होने के बाद आपका बनेगा जाइगोट। यहां आपका कैरियोगैमी हुआ, ठीक है, ठीक है, जाइगोट आपका बन गया है, जाइगोट आपका बन गया है। अब तीसरा स्टेप क्या होगा उसको भी देख लीजिए। इसको यहां से उठा लेता हूं और यहां पे ले जाता हूं, प्लाज्मोगैमी, कैरियोगैमी। और तीसरा स्टेप क्या होगा, अब अब कैरियोगैमी हुआ है तो अब आपका जो होगा वो होगा मियोसिस। तो प्लाज्मोगैमी के बाद डाइकैरियोफेज आया, अब कैरियोगैमी आया, अब होगा आपका तीसरा स्टेप, थर्ड मियोसिस। अब ध्यान से देखिएगा, बताओ कितनी स्पोर बनेगी? जब मियोसिस होगा तो कितनी स्पोर बनेगी? ये, ये एक एस्कस में, एक एस्कस में कितनी स्पोर बनेंगी? एक एस्कस में कितनी स्पोर बनेंगी? चार बनेगी। तो, तो कैरियोगैमी और मियोसिस की साइट क्या है? कैरियोगैमी और मियोसिस कहां होता है? कैरियोगैमी और मियोसिस एस्कस में होता है। आप देख लीजिए, एस्कस में ही कैरियोगैमी हुआ, एस्कस में ही मियोसिस हुआ। तो कोई अगर आपसे पूछे कि site of karyogamy and meiosis क्या है, कोई आपसे पूछे कि site of karyogamy and meiosis क्या है, तो site of karyogamy and meiosis जो है आपका वो है एस्कस, वो है आपका एस्कस। याद रखिएगा, site of karyogamy and meiosis है आपका एस्कस। तो ये जो चार आपकी फॉर्म्ड हो गई हैं, फोर, इनको बोलते हैं एस्कोस्पोर, इनको बोलते हैं एस्कोस्पोर। तो आप मुझे बस ये बताइए, एस्कोस्पोर हैप्लॉइड होगी या डिप्लॉइड होगी? हैप्लॉइड होगी। एसेक्सुअल स्पोर है या सेक्सुअल स्पोर है? सेक्सुअल है। किसके अंदर बनी है? ये बनी है एस्कस के अंदर। अंदर बनी है तो एंडोजीनस या एक्सोजीनस? एंडोजीनस। ये होता है बेटा कॉन्सेप्ट, इसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट, ठीक है। इस तरीके से तुम्हें फंगस नहीं मिलेगा कहीं पर भी, इस तरीके से फंगस पूरे यूट्यूब पे नहीं है, छान मारो। फंगस इस तरीके से पूरे यूट्यूब पे नहीं है, छान मारो। ये है एंडोजीनस, ठीक, ये है एंडोजीनस। एस्कस पता चल गया, एस्कोस्पोर पता चल गया, ठीक है, एस्कस पता चल गया, एस्कोस्पोर पता चल गया। अब ये जो है येलो और रेड, ये जो बच गया था, ये येलो और रेड जो आपका बच गया था, ये बच गया था और ये बच गया था, ये क्या करते हैं, ये इनके चारों तरफ कवरिंग बना लेते हैं। ये देखिए, येलो से बन गई और ये रेड से बन गई। तो ये जो कवरिंग बनी है, ये जो कवरिंग बनी है, इस कवरिंग को बोलते हैं एस्कोकार्प और इसी को बोलते हैं फ्रूटिंग बॉडी। तो एस्कोकार्प के अंदर होते हैं एस्कस, एस्कोकार्प के अंदर होते हैं एस्कस और एस्कस के अंदर मिलती है एस्कोस्पोर्स। तो इनमें से आपकी चार एस्कोस्पोर्स थी, अगर ये माइटोसिस कर जाएगी तो चार से आठ बन जाएगी, अगर इसने माइटोसिस भी कर लिया, अगर सिर्फ मियोसिस किया तो सिर्फ चार ही रहेंगी। तो बच्चों यहां से इसने बना लिया मेल माइसीलियम, क्योंकि स्पोर्स कैसी होती हैं, हैप्लॉइड होती हैं, और फंगस भी कैसा होता है, हैप्लॉइड होता है। बच्चों कॉन्सेप्ट फील हो गया तो यस लिख दीजिए, कॉन्सेप्ट फील हो गया तो आप यस लिख दीजिए। यहां तक आपका समझ में आया तो आप यस लिख दीजिए। सोनाली तेरा नाम तो मैं अच्छे से लूंगा, पहले तू यहां लिख, समझ में आया। तेरा नाम कैसी है सोनाली तू है, तेरा नाम लेने से क्या हो जाएगा, NEET निकल जाएगा क्या उससे? मेरा नाम ले दो, लुखी है तू, चल लिख जल्दी से, समझ में आ गया तो। अब एस्कोमाइसिटीज के एग्जाम्पल, फिर बेसिडियोमाइसिटीज, फिर ड्यूट्रोमाइसिटीज। एडिबल फंगस, मॉरेल्स और ट्रफल्स, दोनों के दोनों एस्कोमाइसिटीज के हैं और दोनों को खाते हैं एडिबल, ठीक है, एडिबल। इसके अलावा इसमें एग्जाम्पल है पेनिसिलियम, इसमें एग्जाम्पल है एस्परजिलस, इसमें एग्जाम्पल है न्यूरोस्पोरा। बच्चों जो न्यूरोस्पोरा है इस पर जेनेटिक्स का काफी काम हुआ है, ठीक है, काफी, अ, बायोकेमिकल और जो जेनेटिक्स का जो वर्क है वो इसके ऊपर हुआ है। और चौथा है क्लेविसेप्स। क्लेविसेप्स से जो ऐसे सब्सटेंस होते हैं एलएसडी टाइप से, लाइसर्जिक डाइथैलेमाइड, हेलुसिनोजन, ऐसे सब्सटेंस निकाले गए हैं क्लेविसेप्स, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम्पल वाला पार्ट आपका हो गया, तो एग्जाम्पल वाला पार्ट आपका हो गया है। अगला जो है आपका वो है आपका बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक। अगला है आपका बेसिडियोमाइसिटीज। सर बड़ा लिखिए, ठीक है बेटा बड़ा लिखेंगे, ठीक, आजा। अब इसका कॉमन नेम क्या है? इसका कॉमन नेम है क्लब फंजाई।
पंद्रह मिनट वेट कर, पता चल जाएगा क्लब फंजाई क्यों बोलते हैं। जैसे मैंने तुझे यहां कहा था कि पंद्रह मिनट वेट कर, तेरे को पता चल जाएगा सैक फंगस क्यों बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर प्लाज्मो एस्कोमाइसिटीज में प्लाज्मोगैमी के बाद तुरंत कैरियोगैमी नहीं आता, plasmogamy is not immediately followed by karyogamy, dikaryophase आता है, ठीक है, आपका जो है डाई कैरियोफेस आता है, ठीक। अब है आपका बेसिडियोमाइसिटीज, इसमें मशरूम आता है, है ना। मशरूम मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं स्टार्टिंग में, एगेरिकस और टोडस्टूल, ये आपका पॉइजनस था और ये आपका नॉन पॉइजनस है। और इसके अंदर पफ बॉल है, ये इसके एग्जाम्पल है। इसके अंदर ब्रैकेट फंगस भी आते हैं, ठीक है। हैबिटेट की बात करते हैं तो भैया आपके सैप्रोफिटिक है, पैरासिटिक है, ठीक है, ग्रो ऑन वुड, वुड पे ग्रो कर रहे हैं, डिकम्पोजर भी हैं। रस्ट फंगस किसको बोला था? रस्ट फंगस बोला था पक्सीनिया को। स्मट फंगस किसको बोला था? यूस्टिलेगो को बोला था। माइसीलियम कैसा है? माइसीलियम ब्रांच है और कैसा है? सेप्टेट है। एसेक्सुअल स्पोर जनरली एब्सेंट है, बट वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है किससे? फ्रेगमेंटेशन। सेक्स ऑर्गन एब्सेंट होते हैं। बच्चों फाइकोमाइसिटीज क्लास है, एस्कोमाइसिटीज क्लास है, इसमें सेक्स ऑर्गन मिलते हैं। जैसे कि फाइकोमाइसिटीज में मिलता है एंथ्रीडिया एंड ऊगोनिया, समझे? एस्कोमाइसिटीज में मिलता है आपका एंथ्रीडिया एंड एस्कोगोनिया, लेकिन ये एनसीईआरटी में नहीं लिखे थे, ठीक है, इसलिए आपको नहीं बताए गए। जैसे मैं आपसे कहूं कि फाइकोमाइसिटीज क्लास हो गई आपकी, एस्कोमाइसिटीज हो गई, इनमें सेक्स ऑर्गन मिलते हैं। सेक्स ऑर्गन मतलब वो स्ट्रक्चर जो गैमेट प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, male sex organ, female sex organ. तो फाइकोमाइसिटीज में मेल सेक्स ऑर्गन को बोलते हैं एंथ्रीडियम, फीमेल को बोलते हैं ऊगोनियम। ये एल्गी का कैरेक्टर है, ठीक है। एस्कोमाइसिटीज में मेल को बोला एंथ्रीडियम, फीमेल को बोला एस्कोगोनियम। तो ये स्ट्रक्चर माइसीलियम पर फॉर्म्ड होते हैं। कहां फॉर्म्ड होते हैं? माइसीलियम पर फॉर्म्ड होते हैं। बट इस क्लास के अंदर सेक्स ऑर्गन नहीं मिलते। ये चीज किताब में नहीं है इसलिए आपको नहीं बताई गई, लेकिन ये वाली लाइन किताब में है कि सेक्स ऑर्गन एब्सेंट है। अब इसको समझाने के लिए यहां पर थोड़ा सा बताना, प्रिंटिंग मिस्टेक, अच्छा टोड स्टूल, <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ ये यहाँ पे प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई, शाबाश जिसने भी लिखा, डेबू ने लिखा प्रिंटिंग मिस्टेक, बहुत अच्छा लगा। आशुतोष ने भी लिखा प्रिंटिंग मिस्टेक, मतलब ये सब मेरे लुखे हैं, पुराने लुखे हैं, ठीक। तो थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई थी। टोड स्टूल जो है, अब क्या है, उम्र भी हो गई है, बुढ़ापा भी आ गया है। टोड स्टूल क्या है? पॉइजनस है जो हम लोगों को खिलाते हैं, और ये है आपका नॉन पॉइजनस जो हम खुद खाते हैं, ठीक। अब है इसकी लाइफ साइकिल। लाइफ साइकिल खत्म होते ही पांच मिनट नहीं लगते ड्यूट्रोमाइसिटीज खत्म कराने में, ठीक है, सवा दो से पहले खत्म हो जाएगा, ठीक। आ जाओ लाइफ साइकिल बच्चों, इसके अंदर आपका ये एक माइसीलियम है, ये रहा एक माइसीलियम, और ये आपका दूसरा माइसीलियम है। बच्चों ये दोनों के दोनों, इसको मैं मेल बोल देता हूं, इसको मैं फीमेल बोल देता हूं, दोनों पे सेक्स ऑर्गन नहीं है, और दोनों के दोनों कैसे माइसीलियम है? दोनों के दोनों सोमैटिक माइसीलियम है। आप माइसीलियम बोलो या हाइफी बोलो, एक ही चीज है। बच्चों अब सोमैटिक से आपके दिमाग में आया होगा भाई सोमैटिक का क्या मतलब हुआ। बच्चों जब भी फंगस में माइसीलियम बनते हैं स्टार्टिंग में, वो सोमैटिक माइसीलियम होते हैं। मतलब सोमैटिक कैसे हुए? वेजिटेटिव हुए। जैसे अब हमारे अंदर देखो, हमारे अंदर एकदम से मैच्योरिटी पीरियड नहीं आता, हमारे अंदर एकदम से रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी नहीं आती, एक टाइम के बाद हमारे अंदर रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी आती है। ऐसे ही फंगस के अंदर होता है। फंगस में स्टार्टिंग में जो माइसीलियम बनते हैं वो सोमैटिक बनते हैं, वो वेजिटेटिव बनते हैं। जब फंगस में रिप्रोडक्शन का टाइम आता है तो उसके जो वेजिटेटिव माइसीलियम होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं रिप्रोडक्टिव माइसीलियम में, और फिर वो गैमेट प्रोड्यूस करते हैं। I repeat, fungus में शुरू में जो माइसीलियम बनते हैं वो वेजिटेटिव बनते हैं, जिनको आप सोमैटिक माइसीलियम बोलते हैं।
वो गैमेट प्रोड्यूस नहीं करते। जब रिप्रोडक्शन का समय आता है तो जो वेजिटेटिव माइसिलियम होते हैं, सोमैटिक माइसिलियम होते हैं, वो रिप्रोडक्टिव माइसिलियम में कन्वर्ट हो जाते हैं और रिप्रोडक्टिव माइसिलियम गैमेट प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन बेसिडियोमाइसिटीज में उल्टा है, यहां पर बच्चे ही खेलना शुरू कर देते हैं, मतलब जो वेजिटेटिव माइसिलियम है वही डायरेक्टली फ्यूज कर जाते हैं, वेजिटेटिव माइसिलियम रिप्रोडक्टिव माइसिलियम में कन्वर्ट नहीं होते। सोमैटिक माइसिलियम और हाइफी यही आपस में क्या कर जाते हैं, फ्यूजन कर जाते हैं, ठीक है, जिस प्रोसेस को बोलते हैं सोमैटोगैमी। तो यहां प्लाज्मोगैमी का जो मेथड होता है, प्लाज्मोगैमी कराने का जो मेथड होता है उसको सोमैटोगैमी बोलते हैं, ठीक है, उसको आप क्या बोलते हैं, सोमैटोगैमी बोलते हैं। एक मिनट, इसको मैं अलग उस पे लेता हूं, नहीं तो ये कॉपी नहीं हो पाएगा। हाँ देखा, कॉपी नहीं हो पाएगा, फिर दिक्कत करेगा। तो मैं एक काम करता हूं, इसको अलग से लिखता हूं ब्लैंक स्लाइड पे। हम्म, लाइफ साइकिल, ये, ये, ये और ये करके दिखाओ, ठीक। और उसके बाद ये और ये, ये, ये और ये करके दिखाओ, ठीक। पूरा फोकस करिएगा। एक है लुक्खा, दोनों कैसे माइसीलियम है, दोनों आपके सोमैटिक और वेजिटेटिव माइसीलियम है जो आपके फ्यूज कर जाएंगे। सोमैटिक और वेजिटेटिव माइसीलियम बोलो या फिर आप हाइफी बोलो, बात एक ही है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पहला स्टेप जो होता है वो होता है प्लाज्मोगैमी। अब प्लाज्मोगैमी में इनको फ्यूज करा दो, ये लो तुम भी आओ ना, तुम क्यों पीछे रह गई, ये लो आ जाइए, ये लीजिए हम आ गए हैं, ये और ये, ये देखो मुबारक हो भाई, प्लाज्मोगैमी हो गई, प्लाज्मोगैमी हो गई, प्लाज्मोगैमी हो गई। एन एन, अब आपको समझ में आ जाएगा क्या होगा। एन एन, बताओ कौन सा न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, कौन सा न्यूक्लियस डिवाइड करेगा बताओ। सेम वैसा ही होगा, मेल न्यूक्लियस क्या करेगा, डिवाइड करेगा, मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। तो जब मेल न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, लुखो हमारा वाला डिवाइड करेगा, लुखियों का नहीं करेगा। ये देखो, ये हो गए दो। अब बताओ कौन माइग्रेट करेगा, कौन माइग्रेट करेगा? मेल वाला माइग्रेट करके इधर पे आएगा। तो जब मेल वाला माइग्रेट करके इधर आएगा तो क्या होगा, ये तो लुखो जश्न मनाओ, हमारा वाला जाता है, मेल न्यूक्लियस आपका माइग्रेट करेगा, ठीक है, मेल न्यूक्लियस आपका माइग्रेट करेगा। हाँ भाई, मैं नोएडा में हूं, पेगासिस वाली जो बिल्डिंग है इसी के अंदर हूं, ठीक है, नोएडा पेगास, पेगासिस, पेगासिस 68 में है शायद, ये 62 64 में है पेगासिस। वो 62 में जो मेन ऑफिस है वहां से 2 किलोमीटर पे है, ये पेगासिस बोलते हैं, ठीक है। आ जाओ, तो अब मेल न्यूक्लियस आपका माइग्रेट करेगा, ठीक है। तो मेल न्यूक्लियस जब आपका माइग्रेट करेगा तो अब क्या होगा देखिएगा, ये देखो, तो अब यहां आपका हो गया है n प्लस एन। तो यहां भी प्लाज्मोगैमी के बाद, ठीक है, अरे हरियाणवी गेमर फैन बन गया आपका, अरे दीवाने, तू तो मेरे को रोस्ट करता रहता है हर जगह, इंस्टा पे भी तू मुझे रोस्ट करता है। देखे मैंने पढ़े तेरे कमेंट, मैंने रिप्लाई नहीं किया, मैंने कहा छोड़ो यार कोई बात नहीं, भाई है करने दो, मैंने कहा भाई को अपनी जिंदगी जीने दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन मैंने तेरे लिए गलत शब्दों का प्रयोग नहीं किया कभी भी, लेकिन तेरे साथ अपना पुराना रिश्ता है एक, ठीक। आ जाओ, अब देखो मेल न्यूक्लियस माइग्रेट, तो मेल न्यूक्लियस आपका क्या करेगा, मेल न्यूक्लियस जो होगा आपका माइग्रेट करेगा, ठीक है। मेल न्यूक्लियस आपका, सर हम देहरादून आए तो आप नोएडा निकल गए। <laughs> अरे दीवाने, देहरादून आए तो आप नोएडा निकल गए। हाँ भाई मैं अभी आऊंगा देहरादून, है ना, पंद्रह तो पंद्रह तारीख को जाऊंगा, आ जाओ। So male nucleus migrate, male nucleus migrate कर गया, ठीक है, N plus N, N plus N. तो अब आपका क्या होगा, जैसे वहां पर हुआ था, ठीक है। अब इसके बाद क्या होगा, इसका मतलब आपकी पहला स्टेप क्या हुआ, प्लाज्मोगैमी हुआ, but plasmogamy not immediately followed by कैरियोगैमी। प्लाज्मोगैमी के बाद तुरंत आपका कैरियोगैमी नहीं हुआ। कोई बात नहीं हरियाणवी गेमर, कोई बात नहीं। प्लाज्मोगैमी के बाद तुरंत कैरियोगैमी नहीं हुआ क्योंकि थोड़ी देर लगेगी। आपका आ गया है डाइकैरियोफेस, ठीक है, मतलब आपकी डाइकैरियन कंडीशन आ गई है। तो डाइकैरियन, इसके बाद देखो मैं आपका टेबल भी बना दूंगा, ये देखो प्लास फाइको एस्को पूरा टेबल बना के दूंगा मैं, एसेक्सुअल सेक्सुअल पूरा टेबल बना के दूंगा, ठीक है। आप पूरा घबराना मत, एक जगह पे इकट्ठा करके दूंगा, बस आप डटे रहो, ठीक है। प्लाज्मोगैमी के बाद इमीडिएटली आपकी कैरियोगैमी नहीं होती, आपका डाइकैरियोफेस आता है, ठीक। तो अब इसमें क्या होगा वो भी आप देख लीजिए। यहां से आप उठाइए, इसको यहां पर लेके जाइए, इसके बाद इसके ऊपर आपके स्ट्रक्चर बनेंगे। ये देखिए, ये आपके क्लब लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं, क्लब लाइक, ये क्लब लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म्ड होते हैं, इनको बोलते हैं बेसिडियम, इनको बोलते हैं basidium. Club like structure formed होते हैं, इनको आप बोलते हैं बेसिडियम, इनको आप बोलते हैं बेसिडियम, ठीक। अब क्या होगा, बोथ न्यूक्लियस, बताओ जरा यहां पर, both nucleus migrate into basidium. यहां पे बताइए कि आपके दोनों न्यूक्लियस कहां माइग्रेट करेंगे, दोनों न्यूक्लियस कहां पर माइग्रेट करेंगे, बताइए, लिख के बताइए, दोनों न्यूक्लियस कहां माइग्रेट करेंगे, दोनों न्यूक्लियस आपके माइग्रेट करेंगे, कहां माइग्रेट करेंगे बताइए। यहां कैरियोगैमी और मियोसिस कहां होता है, लिख के बताइए। यहां कैरियोगैमी और मियोसिस कहां होता है, यहां आपका होता है बेसिडियम में। तो ये स्ट्रक्चर एस्कस नहीं है रे लुखे, ये स्ट्रक्चर बेसिडियम है, ठीक है, ये स्ट्रक्चर है बेसिडियम। तो अब आपका क्या होगा, अब आपका होगा कैरियोगैमी। तो जब आपका कैरियोगैमी होगा तो बहुत ही अच्छी बात है। अब देखो, जब आपका कैरियोगैमी होगा तो आपका जायगोट फॉर्म्ड हो जाएगा। ये आपका फॉर्म्ड हो गया है जायगोट डिप्लॉयड, ठीक, कैरियोगैमी हो गया है। तो site of karyogamy and meiosis अगर कोई आपसे पूछे तो वो है basidium. Site of karyogamy and meiosis कोई आपसे पूछे तो वो है आपका बेसिडियम, ठीक। अब होगा आपका मियोसिस।
तो होता क्या है, यहां थोड़ा सा डिफरेंस आता है। आपका जो मियोसिस है वो बेसिडियम में तो हुआ, बट स्पोर्स जो है वो बाहर की तरफ फॉर्म्ड हुई। ये देखिए, एक, दो, स्पोर्स बाहर की तरफ फॉर्म्ड होती हैं, बेसिडियम के सरफेस पर फॉर्म्ड होती हैं, अंदर फॉर्म्ड नहीं होती। तो ये जो आपको चार स्पोर्स दिख रही हैं एक बेसिडियम पर, बताओ जरा, ये स्पोर सेक्सुअल या एसेक्सुअल? सेक्सुअल है। हैप्लॉइड या डिप्लॉइड? हैप्लॉइड है। अंदर बनी है या सरफेस पे बनी है? सरफेस पर है। सेक्सुअल या एसेक्सुअल? सेक्सुअल है। एक्सोजीनस या एंडोजीनस? सरफेस पर है ना, एक्सोजीनस बोलेंगे। अच्छा ये बात, हाँ। और जो ये येलो वाला बचा इसने यहां कवर बना लिया, और जो रेड वाला बचा उसने यहां कवर बना लिया। तो ये जो कवरिंग है, इस कवरिंग को बोलते हैं बेसिडियोकार्प, और इसी बेसिडियोकार्प को आपने बोला है फ्रूटिंग बॉडी। बच्चों फील आया तो सब यस लिख दीजिए, फील आया तो आप, हाँ। और ये मियोसिस से बनती है, ये किससे बनी है? मियोसिस से बनी है। यहां पर घुसा दो, मैंने मियोसिस तो लिखा ही नहीं। तीसरा स्टेप क्या आया? मियोसिस से जो स्पोर बनती है उन स्पोर को बोलते हैं मियोस्पोर। मियोसिस से बनी है तो आप इसको बोलेंगे मियोस्पोर, मियोस्पोर। अब ये आपको समझ में आ गया। इसके एग्जाम्पल हम ऑलरेडी लिख चुके हैं, ये देखिए यहां सारे एग्जाम्पल आ चुके हैं। Puff ball, bracket fungus, mushroom आ गया, पक्सीनिया आ गया, यूस्टिलेगो आ गया। चलो अब आपका काम थोड़ा सा आसान करते हैं, ठीक है। पहले ड्यूट्रोमाइसिटीज, पहले ड्यूट्रोमाइसिटीज पढ़ा देता हूं, फिर टेबल पढ़ाता हूं, फिर ये टेबल भर देंगे, ठीक है। टेबल हम भर देंगे, हम तीन तक तो भर ही चुके हैं, तीन तक तो हम पढ़ चुके हैं। इसका माइसीलियम कैसा था? एसेप्टेट है, सीनोसिटिक है, मल्टी न्यूक्लिएटेड है। इसका कैसा है? ब्रांच है, सेप्टेट है। इसका कैसा है?
ब्रांच है, सेप्टेट है। इसका पहले बताया था स्टार्टिंग में, ब्रांच है और कैसा है, सेप्टेट है। ठीक, एसेक्सुअल स्पोर यहां दो बनती हैं, एक जू स्पोर थी जो कैसी थी, मोटाइल थी, और क्या थी, एप्लेनोस्पोर, कैसी थी, नॉन मोटाइल थी। यहां पर कोनिडिया, यहां पर एब्सेंट, यहां वेजिटेटिव है, किसके थ्रू, फ्रेगमेंटेशन। ड्यूट्रोमाइसिटीज में कोनिडिया फॉर्म्ड होते हैं, ठीक है, ड्यूट्रोमाइसिटीज में आपके क्या फॉर्म्ड होते हैं, कोनिडिया फॉर्म्ड होते हैं। सेक्सुअल स्पोर को यहां हमने क्या बोला था, जाइगोस्पोर बोला था और ऊस्पोर बोला था। ये जाइगोट के दूसरे नाम हैं। यहां सेक्सुअल स्पोर को हमने क्या बोला था, एस्कोस्पोर बोला था, जो कैसी थी, हैप्लॉइड थी। कैसी थी, हैप्लॉइड थी, एंडोजीनस थी, और किसके अंदर बनी थी, एस्कस में बनी थी। यहां सेक्सुअल स्पोर को क्या बोलते हैं, बेसिडियोस्पोर बोलते हैं। कहां बनती है, बेसिडियम में बनती है। कैसी है, हैप्लॉइड है। यहां एक्सोजीनस है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ड्यूट्रोमाइसिटीज में एब्सेंट होता है। सेक्सुअल फ्रूटिंग बॉडी यहां नहीं है, यहां नहीं है, यहां है एस्कोकार्प और यहां है बेसिडियोकार्प। बच्चों टेबल में मजा आया तो यस लिख दो, टेबल में मजा आया तो यस लिखना, ए लिखना, टेबल में मजा आया तो यस लिखना। अब लगे हाथ ड्यूट्रोमाइसिटीज भी पढ़ा देता हूं, है ना, ड्यूट्रोमाइसिटीज तुमको पढ़ा देता हूं। एग्जाम्पल जो है इसके वो है आपका ऑल्टरनिया, ऑल्टरनेरिया, ठीक है, वो है आपका ऑल्टरनेरिया, इसका एग्जाम्पल हो गया है। और भी है कोलेट्रोट्राइकम, ये इसका एग्जाम्पल है। एक और है शायद ट्राइकोडर्मा ही नाम है क्या, हाँ ट्राइकोडर्मा, जो आपका रिंग वॉर्म करता है, ठीक है। तो ट्राइकोडर्मा, कोलेट्रोट्राइकम और ऑल्टरनेरिया, ठीक है, ये है आपका इसके example. Mark Zuckerberg, where is Noida <laughs> is located, please tell. Anirudh जा बेटा करके आ जा, अगर इतनी दिक्कत हो रही है, बैठा क्यों है वहां? हाँ आ जाओ। हाँ ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम हेमलता, ठीक। अब जरा ये देखिए कॉमन नेम, कॉमन नेम बोलते हैं इम्परफेक्ट फंजाई, इम्परफेक्ट है ये, इम्परफेक्टाई। इम्परफेक्टाई क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनके अंदर परफेक्ट स्टेज एब्सेंट होती है। परफेक्ट स्टेज किसको बोला गया है? परफेक्ट स्टेज बोला गया है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को। इनके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, तो परफेक्ट स्टेज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को बोला गया है। My name is Bhagat Singh, याद रखना, सिलेक्शन के बाद मिलूंगा आपसे। ठीक है भाई, याद रखूंगा, मिलना जरूर बेटा, सिलेक्शन हो जाए बढ़िया बात है, ना भी हो पाए तो भी मिलना क्या दिक्कत है, कभी अगर मिलना हुआ तो मिल जाइएगा, इसमें क्या दिक्कत है, है ना। तो हम सिर्फ सिलेक्शन वाले बच्चों से नहीं मिलते हैं, जिनका नहीं होता है उनसे भी मिलते हैं, ठीक है। सब हमारे ही बच्चे हैं बेटा, ठीक है। साल नहीं होगा अगले साल लगा हो जाएगा, अगले साल नहीं होगा तो बाद में हो जाएगा, तीसरे साल हो जाएगा, कभी तो होगा भाई, बस पढ़ाई मत छोड़ना। Common name perfect fungi imperfect बोलते हैं, क्योंकि इनके अंदर जो परफेक्ट स्टेज होती है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वो एब्सेंट होती है। इसका माइसीलियम कैसा है? ब्रांच है, और कैसा है? सेप्टेट है। एसेक्सुअल स्पोर मिलती है, कॉनिडिया। कुछ फंगस कैसे हैं? सैप्रोफिटिक है, पैरासिटिक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है एब्सेंट है। Mostly decomposer of litter. Litter का मतलब क्या होता है?
नए नए पत्ते या नए नए पेड़ की ब्रांचेस ऊपर से टूट के जमीन पे गिरी हैं, तो नया नया फ्रेश डेड मटेरियल जिसपे अभी जस्ट डिकम्पोजिशन स्टार्ट होने वाला है या स्टार्ट हुआ है, उसको बोलते हैं लिटर। पेड़ से अभी पत्ते नीचे गिरे हैं, अभी जस्ट मरे हैं पत्ते और नीचे गिरे हैं, टहनियाँ ब्रांचेस नीचे गिरी हैं, तो ये जो डेड पार्ट जो अभी जस्ट जमीन पर आया है, जिसपे भी डिकम्पोजिशन या तो स्टार्ट हुआ नहीं है या जस्ट स्टार्ट हुआ है, इस पार्ट को, इस पार्ट को बोलते हैं लिटर। तो लिटर का डिकम्पोजिशन होगा तो पत्ते से सारी की सारी चीज डिकम्पोज होने के बाद सॉइल में जाएगी, सॉइल से प्लांट में जाएगी। इसका मतलब ये क्या करते हैं, रिसाइकलिंग करते हैं। किसकी? न्यूट्रिएंट्स की। तो बच्चों यहां पर अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, मतलब यहां पर वेजिटेटिव और एसेक्सुअल को एक ही नाम दिया गया, वेजिटेटिव और एसेक्सुअल को एक ही नाम दिया गया, वेजिटेटिव और एसेक्सुअल को अलग-अलग नहीं माना गया, एक ही चीज मानी गई। अगर sexual reproduction, if sexual reproduction discovered, अगर इसके किसी मेंबर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन डिस्कवर्ड हुआ तो उस ऑर्गेनिज्म को शिफ्ट किया जाएगा या तो एस्को में या फिर बेसिडियो में। मान लीजिए ड्यूट्रोमाइसिटीज में 50 फंगस है, उसमें से एक या दो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करने लगे तो बाकियों को अच्छा थोड़ा लगेगा। ये जो कर रहे हैं इन्हीं को यहां से उठाएंगे और इनको या तो शिफ्ट कर देंगे एस्को में या बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर। बच्चों फंगस खत्म, समझ में आया तो यस लिखो। फंगस खत्म हो गया, समझ में आया तो यस लिखना, ए लिखना। फंगस समझ में आया तो यस लिख। दो छोटे छोटे पैराग्राफ है, उसमें एक प्लांट है और एनिमेलिया। प्लांट पढ़ा चुका हूं प्लांट किंगडम के अंदर, एनिमेलिया आप पढ़ते हो जूलॉजी के अंदर, ठीक। हाँ भाई हरिवाणी गेमर। अब देखो, अब लास्ट टॉपिक है, इजी है, थ्योरेटिकल है, स्लाइड से कर लेंगे। जनरल कैरेक्टर बच्चों, वायरस, वायरॉइड, प्रायंस तीनों पढ़ाऊंगा, और लाइकन, इनको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में कोई स्थान नहीं दिया गया। वायरस, वायरॉइड, प्रायंस ये सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं है, ये सेल नहीं है, इनमें अपना प्रोटोप्लाज्म नहीं होता। वायरस को बोलते हैं वेनम, इसी को बोलते हैं पॉइजनस फ्लूइड और इसी को बोलते हैं सिक्रीशन। वेनम मतलब जहर। वायरस लिविंग है या नॉन लिविंग है? वायरस के अंदर कुछ कैरेक्टर लिविंग के हैं और कुछ कैरेक्टर नॉन लिविंग के हैं। वायरस में प्रोटोप्लाज्म नहीं होता, वायरस में सेल ऑर्गेनेल नहीं होते। ये वायरस का नॉन लिविंग नेचर है। वायरस में जेनेटिक मटेरियल है और वायरस होस्ट की बॉडी में, <laughs> पढ़ा लिखा जाट सोलह दुनिया आठ, सही कह रहा भाई, ठीक, यहां देख, तो लिविंग क्या है? जेनेटिक मटेरियल और वायरस कैन मल्टीप्लाई। तो वायरस मल्टीप्लाई कर सकता है होस्ट की बॉडी पर। मेरे शरीर में कोरोना वायरस मल्टीप्लाई कर सकता है पर दीवार पे बैठ के नहीं करेगा। तो ये उसका एक लिविंग नेचर हुआ, मल्टीप्लाई कर सकता है, उसमें जेनेटिक मटेरियल है। इसका मतलब वायरस एक कनेक्टिंग लिंक हुआ किसके बीच में? लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में। Virus multiply with the help of host, virus take over the machinery of host. देखो, जब कोरोना वायरस मेरे अंदर आया तो वो मेरी मशीनरी को यूज करेगा, मेरे राइबोसोम को यूज करके अपनी प्रोटीन कोट बनाएगा, मेरे न्यूक्लियोटाइड को यूज करके अपने डीएनए का रेप्लिकेशन करेगा। ठीक है, अब जिनके अंदर जेनेटिक मटेरियल आरएनए होता है वो भी मेरे न्यूक्लियोटाइड को ही यूज करेंगे, समझे? तो वायरस जो होता है वो होस्ट की मशीनरी को यूज करता है। ठीक है, वायरस को होस्ट ही चाहिए, मेरे शरीर के अंदर आएगा मतलब इंट्रासेलुलर, ऑब्लिगेट मतलब होता है मैंडेटरी। तो वायरस एक कंपलसरी पैरासाइट है, ऑब्लिगेट इंट्रासेलुलर पैरासाइट है। वायरस जब सेल के बाहर होगा, मतलब मेरे से मेरी बॉडी पे नहीं होगा, तो उस टाइम वायरस इनएक्टिव होगा, इनर्ट होगा। जब वो मेरे शरीर में होगा तभी एक्टिव होगा। टर्म वायरस दिया था बेजरनिक ने, बेजरनिक ना मिले तो इवानस्काई लगा देना। ये बहुत एनसीईआरटी चेंज होती रही, नाम चेंज होते रहे। ठीक है, we both have golden heart sir, मिलेंगे भाई हरियाणवी के बार मिलेंगे। ठीक है, टर्म वायरस बेजरनिक, बेजरनिक ना मिले तो इवानस्काई लगा देना। सेल थ्योरी की बातें वायरस पे लागू नहीं होती, वायरस सेल थ्योरी के लिए एक्सेप्शन है क्योंकि वायरस सेल ही नहीं है। तीन साहब हैं, इवानस्काई, बेजरनिक, स्टैनले। वायरस के क्रिस्टल्स बनाए स्टैनले ने, जैसे एनएसीएल होता है ना, क्रिस्टल बना सकते हो, ऐसे ही वायरस के क्रिस्टल बनाए स्टैनले ने, और उन क्रिस्टल में मेनली प्रेजेंट था प्रोटीन। इवानस्काई ने टोबैको मोज़ेक डिजीज करने वाला कौन है? टोबैको मोज़ेक वायरस, इसके बारे में बताया। तो टोबैको मोज़ेक वायरस कौन सी बीमारी करता है? टोबैको मोज़ेक डिजीज करता है। ठीक, वायरस बैक्टीरिया से छोटा होता है तो वो जो बैक्टीरियल फिल्टर है वहां से वायरस भी क्रॉस कर सकता है। तो इस फिल्टर से बैक्टीरिया पास नहीं होता, बट वायरस आपका पास हो जाता है।
बेजरनिक, ये मेरे नोट्स हैं जो हमारे पेड बैचेस होते हैं उसके नोट्स हैं ये, ठीक। बेजरनिक यकीन में जो पढ़ाया उसके नोट्स हैं। बेजरनिक ने क्या बताया कि मान लीजिए ये एक टोबैको प्लांट है जिसमें वायरस का इंफेक्शन है, तो अब आप यहां से कोई भी सेल्स निकालेंगे, कोई भी सेल्स निकालेंगे तो उस सेल के अंदर क्या मिलेगा, उस सेल के अंदर आपको वायरस मिलेगा। भाई एक प्लांट है जिसपे वायरस का इंफेक्शन है, इसमें से आप सेल निकाल रहे हो तो सेल में क्या मिलेगा, उस इंफेक्शियस फ्लूइड में क्या मिलेगा, वायरस मिलेगा। इस इंफेक्शियस फ्लूइड को आप बोलते हैं कॉन्टेगियम वाइवम फ्लूइडम। इस प्लांट में वायरस का इंफेक्शन है, आपने इस प्लांट में से सेल्स निकाले, उस सेल्स में वायरस मिलेगा, ठीक है, और उस, उन सेल्स के लिए मैं वर्ड यूज कर रहा हूं इंफेक्शियस फ्लूइड, उसी को मैं बोल रहा हूं कॉन्टेगियम वाइवम। और इस फ्लूइड को उठाकर आप किसी हेल्दी प्लांट में डाल दोगे तो हेल्दी प्लांट में भी इंफेक्शन हो जाएगा। वायरस का स्ट्रक्चर, पहला है जेनेटिक मटेरियल, या तो डीएनए मिलेगा या आरएनए मिलेगा, दोनों साथ में नहीं मिलेंगे। प्लांट के वायरस में जनरली जेनेटिक मटेरियल होता है single standard RNA. Animal virus में जनरली जेनेटिक मटेरियल होता है सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए या फिर डबल स्टैंडर्ड आरएनए या फिर डबल स्टैंडर्ड डीएनए। बैक्टीरियल वायरस, जो वायरस बैक्टीरिया पे इंफेक्शन करते हैं उन वायरस को बोलते हैं बैक्टीरियोफेज। इनमें जेनेटिक मटेरियल होता है mostly double standard DNA. But 5174 और क्यूबी ये दोनों भी बैक्टीरियोफेज हैं, बट इन दोनों में जेनेटिक मटेरियल डबल स्टैंडर्ड डीएनए नहीं मिलता। इन दोनों में जेनेटिक मटेरियल एक में एसएसडीएनए है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए है, और एक में सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए है। अब देखिए ये है आपका वायरस का जेनेटिक मटेरियल और इसके चारों तरफ ये है प्रोटीन कोट जिसको आप बोलते हैं कैप्सिड, जिसको आप बोलते हैं कैप्सिड। तो ये जो पिंक कलर से आपको दिखाई है ये है प्रोटीन कोट जिसको आप बोलते हैं कैप्सिड बोलो या आप इसको हेड बोल दो, ठीक। कैप्सिड क्या है? प्रोटीन कोट है बच्चों। ये वायरस का हेड है, ये वायरस का हेड है, ठीक है। इसी हेड को बोल रहे हैं। हेड किसका बना हुआ है? प्रोटीन का बना हुआ है, इसी को बोलते हैं कैप्सिड। तो ये जो हेड है ये बना हुआ है आपका किसका बना हुआ है? प्रोटीन का बना हुआ है। तो वायरस का जो हेड है वो प्रोटीनेशियस है, उसी की प्रोटीन कोट को आप बोलते हैं कैप्सिड। तो ये जो पिंक कलर से आपको दिखाया है कैप्सिड, ये प्रोटेक्ट करता है जेनेटिक मटेरियल को। तो जो इंफेक्शियस प्रॉपर्टी होती है वो न्यूक्लिक एसिड में होती है। जो इंफेक्शियस प्रॉपर्टी होती है वायरस के वो न्यूक्लिक एसिड में होती है।
ये कैप्सिड किसके बने हुए हैं? कैप्सिड छोटी छोटी स्मॉल यूनिट के बने हुए हैं। इन छोटी छोटी सब यूनिट को बोलते हैं कैप्सोमियर। इस पूरे को बोलते हैं, इस रेड रेड कलर के पूरे को बोलते हैं कैप्सिड। और कैप्सिड ये छोटी छोटी सब यूनिट के बने होते हैं, इनको बोलते हैं capsomere. Genetic material plus capsid, genetic material मतलब न्यूक्लिक एसिड, कैप्सिड मतलब प्रोटीन, दोनों को मिलाओगे तो वायरस क्या है? एक न्यूक्लियोप्रोटीन स्ट्रक्चर है। कुछ वायरस में, ये जो व्हाइट कलर से मैंने आपको दिखाया है, कुछ वायरस में आउट ऑफ एनसीईआरटी, कुछ वायरस में कैप्सिड के चारों तरफ भी एक कवरिंग होती है जिसको आप कहते हैं एनवलप, जैसे कि एचआईवी में होता है, ठीक है। और एनवलप बना होता है लिपिड का, प्रोटीन का और कार्बोहाइड्रेट का। सिमेट्री ऑफ वायरस, पॉलीहेड्रल मतलब आइकोसाहेड्रल, मतलब पॉली मतलब मैनी, हेड्रल मतलब फेसेस, बहुत सारे फेस हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो पॉलीहेड्रल सिमेट्री मिलती है बैक्टीरियोफेज में, जिसमें डीएनए मोस्टली डबल स्टैंडर्ड होता है, जिसमें आपको हेड दिख रहा है, ये आपको डबल स्टैंडर्ड डीएनए दिख रहा है, ये आपको कैप्सिड दिख रहे हैं, कैप्सिड कैप्सोमियर का बना हुआ है, ये इसकी गर्दन है नेक, ठीक है। हेड और नेक को जो कनेक्ट करता है उसको कॉलर बोलते हैं। जो पिंक कलर से है वो नेक है, और जो आपको ये व्हाइट कलर से दिख रहा है ये कॉलर है। तो हेड और नेक को जो कनेक्ट करता है, ये मेरा खोपड़ा है, ये मेरी गर्दन है और ये मेरे कॉलर है, ठीक है, हेड नेक कॉलर। और जो ये ब्लू कलर से दो लाइन दिख रही हैं, ये जो ब्लू कलर से दो लाइन दिख रही हैं इसको टेल बोलते हैं। और इस ब्लू कलर के चारों तरफ ग्रीन कलर की कवरिंग है, उसको शीट बोलते हैं। ब्लू कलर की जो दो लाइन दिख रही है इसको टेल बोलते हैं। इस ब्लू कलर की लाइन के सराउंडिंग में जो ग्रीन कलर से आपको दिख रहा है उसको शीट बोलते हैं। तो टेल कवर्ड है किससे? शीट से। और ये जो ब्राउन कलर का स्ट्रक्चर है इसको एंड प्लेट बोलते हैं। और यहां से ये one two three four five six इनको बोलते हैं टेल फाइबर्स। ये जो थ्री यहां है, थ्री यहां है, इनको बोलते हैं टेल फाइबर्स, ठीक है। और ये एंड प्लेट है और ये one two three four five six ये है टेल पिन। तो जब वायरस कहीं पर बैठता है तो अपनी टेल फाइबर से उस जगह पर अटैच होता है। जब वायरस बैक्टीरिया पे बैठेगा तो अपनी टेल फाइबर ऐसे रख के बैठेगा, ठीक। अब वायरस की सिमेट्री पॉलीहेड्रल हो सकती है, हेलिकल हो सकती है, ठीक है, हेलिकल। तो हेलिकल का एग्जांपल है टोबैको मोज़ेक वायरस, जिसमें ये व्हाइट कलर का है सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए, और ये जो आपके कैप्सिड्स हैं ये आपकी प्रोटीन कोट है। इस प्रोटीन का जो अरेंजमेंट है वो हेलिकल होता है। इस कैप्सिड का, इस प्रोटीन का जो अरेंजमेंट है बच्चों वो हेलिकल होता है। तो आपको मैंने दो सिमेट्री आपको दिखा दी।
प्लांट सिम्टम्स क्या है? मोज़ेक का मतलब होता है डिफरेंट पैचेस ऑफ कलर। तो जो पत्ती है उसका कुछ पार्ट ग्रीन है, उसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट है, पत्ती का कुछ पार्ट येलो हो चुका है, मतलब क्लोरोफिल डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो एक पत्ती में दो पैटर्न दिख रहे हैं, एक पैटर्न हरा दिख रहा है, एक पैटर्न येलो दिख रहा है। जब दो अलग-अलग पैटर्न दिखें इसको बोलते हैं मोज़ेक पैटर्न। ये वायरस की वजह से हुआ। Vein clearing and yellowing of leaf, इस लीफ में ये जो पार्ट आपको बीच में दिख रही है लाइन, जिसको आप मिडरिब बोलते हो, इसी को आप वेन बोलते हो, प्रिंसिपल वेन। तो इस वेन का क्लोरोफिल चला गया तो वेन येलो हो गई और लीफ का जो बाकी पोर्शन है उसका भी क्लोरोफिल चला गया, तो पत्ती कैसी हो गई, येलो हो गई। इसको बोलते हैं vein clearing and yellowing of leaf. Plant लंबा था, छोटा हो गया, dwarfing and stunted growth. Stunted का मतलब होता है शॉर्ट। पत्ती थी, रोल हो गई, अंदर की तरफ ऐसे करके रोल हो गई, लीफ रोलिंग, अंदर की तरफ रोल हो गई, इसको बोलते हैं लीफ रोलिंग, लीफ रोलिंग। अब है आपका वायरॉइड्स। वायरॉइड वायरस नहीं होते, वायरॉइड वायरस नहीं होते। वायरस में न्यूक्लिक एसिड भी है और प्रोटीन कोट भी है, कैप्सिड भी है। वायरॉइड वायरस से छोटे हैं। डिनर ने डिस्कवर किया था, ये कैंडल लाइट डिनर पे गए थे। और वायरॉइड में सिर्फ आरएनए मिलता है, प्रोटीन कोट नहीं मिलता। यहां से NEET में बहुत बार क्वेश्चन आया है, वायरॉइड बहुत हॉटस्पॉट टॉपिक रहा है, वायरॉइड और प्रायंस। वायरॉइड एक ऐसा आरएनए जो इंफेक्शन करता है, ऐसे आरएनए को बोलते हैं वायरॉइड्स। तो वायरॉइड एक इंफेक्शियस आरएनए है जिसमें प्रोटीन कोट नहीं होती। इस आरएनए का मॉलिक्यूलर वेट कम होता है और ये प्लांट में इंफेक्शन करता है, जैसे कि पोटैटो में बीमारी कर रहा है, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज। बीमारी के बारे में हमें नहीं पढ़ना, बीमारी का नाम याद रखना। प्रायंस क्या है? Prion size similar to virus. बच्चों इसकी डिस्कवरी कैसे हुई थी समझिएगा। एक शीप है, शीप का मतलब होता है भेड़। अगर कोई आदमी रोड पे चले और दीवार से ऐसे टकराते टकराते चले ऐसे, तो उसकी स्किन छिल जाएगी, लोग उसे पागल कहेंगे, कहेंगे देखो पागल आदमी है कैसे चल रहा है। लोग यही तो कहेंगे कि इसका मानसिक संतुलन सही नहीं है, इसका नर्वस सिस्टम सही से काम नहीं कर रहा है, देखिए कैसे रगड़ते हुए चल रहा है। तो एक शीप थी, वो वॉल से रगड़ते हुए चल रही थी, तो लोग शीप को कह रहे थे देखो शीप पागल हो गई है, इसका कोऑर्डिनेशन बिगड़ गया है, इसका नर्वस सिस्टम काम नहीं कर रहा है, दीवार से टकरा के चल रही है। अगर शीप दीवार से, देखो तुम दीवार से टकरा के चलोगे तो तुम्हारा छिल जाएगी स्किन, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। शीप अगर दीवार से टकरा के चलेगी तो उसकी स्किन अगर छिलेगी तो ऊन का, वूल का लॉस हो जाएगा, धंधा खत्म हो जाएगा।
समझ रहे हो? तो धंधा खत्म नहीं होना चाहिए। Sheep rub their skin with wool, loss of wool. Sheep के ब्रेन की स्टडी की गई तो देखा गया कि वाकई ही शीप का जो न्यूरॉन है वो डिजनरेट हो रहे थे, बहुत स्पीड से न्यूरॉन डिजनरेट हो रहे थे। मतलब कोई ना कोई चीज थी जो उसके न्यूरॉन को डिजनरेट कर रही थी, जिसकी वजह से उसका कोऑर्डिनेशन नहीं हो पा रहा था। तो देखा गया कि शीप के खोपड़े में एक प्रोटीन पाया गया, वो प्रोटीन वहां पर न्यूरॉन को डिजनरेट कर रहा था। तो वो प्रोटीन वहां इंफेक्शन कर रहा था, न्यूरॉन को डिजनरेट कर रहा था। उस प्रोटीन को बोला गया प्रायंस। इसका कॉन्सेप्ट बच्चों को पता ही नहीं चलता, आज तुम्हें पता चला होगा। प्रायंस क्या है? प्रायंस एक एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन है। भाई जब प्रोटीन बनता है तो वो अपना कोई ना कोई नेटिव स्ट्रक्चर लेता है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी या क्वाटनरी। तो प्रायंस के अंदर जो अमीनो एसिड्स की चेन है, प्रायंस क्या है? प्रोटीन है। तो इस प्रोटीन में जो अमीनो एसिड की चेन है वो प्रॉपर तरीके से फोल्ड नहीं हो पाई। प्रायंस क्या है? प्रोटीन है जिसके अंदर अमीनो एसिड की जो चेन है वो प्रॉपरली फोल्ड नहीं हो पाई। Abnormally folded protein, abnormally folded infectious protein, abnormally folded infectious protein is called prions. इसकी खोज सबसे पहले शीप के अंदर की गई थी। न्यूरोडिजेनरेटिव डिसऑर्डर करता है, काउ के अंदर भी यही करेगा, काउ का भी कोऑर्डिनेशन बिगड़ेगा, काउ के भी नर्वस सिस्टम इफेक्ट करेगा। Mad cow disease, bovine spongiform encephalopathy हमारे अंदर करेगा, क्रुइट्स जैकब सिंड्रोम हमारे अंदर ये करेगा। इसको डिस्कवर किया था एल्पर ने। बस 10 मिनट और है। लाइकन सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है एल्गी और फंगस के बीच में, जिसमें एल्गी सिर्फ 5% है, फंगस 95% है। अब भाई जो ज्यादा होगा वही तो जगह देगा, इसका मतलब फंगस एल्गी को शेल्टर देता है, ठीक। Provide shelter, absorption of water and mineral. Fungus algae को शेल्टर देगा क्योंकि फंगस ज्यादा है, फंगस एल्गी को वाटर और मिनरल के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करेगा। फंगल पार्टनर को माइकोबियंट बोलते हैं, एल्गल पार्टनर को फाइकोबियंट बोलते हैं, क्योंकि एल्गी की स्टडी को फाइकोलॉजी बोलते हैं, फंगस की स्टडी को माइकोलॉजी बोलते हैं। एल्गी फंगस को फूड देता है। जिस एरिया में SO2 का पॉल्यूशन ज्यादा होता है वहां लाइकन नहीं मिलते, इसका मतलब ये एयर पॉल्यूशन का गुड इंडिकेटर है। जिस जगह पर SO2 pollution ज्यादा होता है, एयर पॉल्यूशन ज्यादा होता है SO2 वाला, वहां लाइकन ग्रो नहीं करते। चैप्टर खत्म। अब करेंगे PYQ। समझ में आया तो आप यस लिख दीजिए।
पूरा detail protista along with table, पूरा detail fungus along with comparative study, पूरा डिटेल मोनेरा, हर चीज डिटेल में दी गई है भाई, वन शॉट नहीं है ये, ये पूरा कंप्लीट है। हाँ भाई मुझे याद है, पेडिग्री करा देंगे, कहीं ना कहीं करा ही देंगे, अभी तो मैं जिंदा हूं, अभी तो सीरीज चल रही है। तो बच्चों अब हम PYQ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, आप पूरा का पूरा फोकस रखिएगा, आराम आराम से कराऊंगा। मैच द फॉलोइंग। बच्चों पक्सीनिया किसको इंफेक्शन कर रहा था? याद करिए, पक्सीनिया वीट में बीमारी कर रहा था जिसको आपने बोला था वीट रस्ट, तो ए का हो गया थर्ड। न्यूरोस्पोरा में जेनेटिक्स की काफी सारी रिसर्च हुई है, तो आपका बी का हो गया है फोर्थ। ठीक, सैप्रोफिटिक फंगस वो होते हैं जो डेड डिकिंग पे फीड करते हैं, तो आपका हो गया है सेकंड। और एल्बुगो एक पैरासिटिक फंगस है जो आपका किस पे ग्रो करता है? मस्टर्ड पर ग्रो करता है। और बीमारी कौन सी कर रहा था? बीमारी कर रहा था आपकी व्हाइट रस्ट। तो ए का गया है थर्ड, ए का गया है थर्ड, बी का क्या गया है? बी का गया है फोर्थ, सी का क्या गया है? सी का गया है टू और डी का गया है वन। तो हमारा ऑप्शन हो गया है option second. Mycoplasma can pass through less than one micron filter size. बच्चों माइकोप्लाज्मा जो होता है वो बैक्टीरियल फिल्टर से क्रॉस हो सकता है, क्योंकि माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया से छोटा होता है। मतलब ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, ठीक, ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। माइकोप्लाज्मा और बैक्टीरिया विथ सेल वॉल नहीं, विथ की जगह अगर विदाउट होता तो सही होता, इसका मतलब ये आपका इनकरेक्ट है। तो आपका स्टेटमेंट क्या जाएगा? One is correct but statement two is incorrect, but statement two is incorrect. अगला सवाल, which of the following is correct statement? Mycoplasma have DNA, ribosome and cell wall. बच्चों सेल वॉल नहीं होता, लैक सेल वॉल, गलत हो गया। Cyanobacteria group of autotrophic organism classified under the kingdom Monera, ये आपका सही है। बैक्टीरिया एक्सक्लूसिवली नहीं, एक्सक्लूसिवली हेटेरोट्रॉपिक नहीं है, बैक्टीरिया ऑटोट्रॉप भी है और हेटेरोट्रॉप भी है, ये आपका गलत हो गया, ये गलत हो गया। Slime moulds are saprophytic organism जिनको आपने मोनेरा में नहीं रखा है, इसको आपने रखा है किसके अंदर? प्रोटिस्टा के अंदर। तो बच्चों आपका जो फोर्थ है ये भी गलत हुआ, तो आपका आंसर गया option second. Identify the asexual reproductive structure Penicillium. बच्चों पेनिसिलियम की जो क्लास है वो है एस्कोमाइसिटीज, और आपको पढ़ाया गया था कि एस्कोमाइसिटीज के अंदर जो एसेक्सुअल स्पोर है वो है आपकी कॉनिडिया। जू स्पोर आपकी कहां फॉर्म्ड होती है? ये फॉर्म्ड होती है आपकी फाइकोमाइसिटीज के अंदर। मैड काउ डिजीज एंड बताओ मैड काउ डिजीज कहां थी? कैटल में थी, और ये कहां थी? ह्यूमन में थी। करने वाला कौन था? प्रायंस था। प्रायंस एक एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन होता है, एक इंफेक्शियस प्रोटीन होता है जो कि न्यूरॉन्स को डीजनरेट करता है, नर्वस सिस्टम सही से काम नहीं करता, तो इसको करने वाला है आपका prions. Which of the following statement is correct? Organism that depend on living plant are called saprophytic. नहीं, जो डेड पर डिपेंड करता है वो सैप्रोफिटिक होता है, गलत हो गया। Some of the organism can fix atmosphere nitrogen in specialized cell. Specialized cell sheet cells नहीं होती, उन सेल्स को आप बोलते हैं हेट्रोसिस्ट। तो ये आपका गलत हो गया। और ये आप किसमें बात करते हैं? ये आप बात करते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी में। तो बच्चों थर्ड भी आपका गलत हो गया। Fusion of two cells is called karyogamy. नहीं, टू सेल्स नहीं होती हैं, टू न्यूक्लियस होते हैं, ये गलत हो गया। Fusion of protoplast between two motile and non motile gamete is called plasmogamy. ये आपका बिल्कुल सही है, मैंने आपको बताया था प्रोटोप्लाज्म में साइटोप्लाज्म मिक्स करते हैं। अरे मार्क जुकरबर्ग पोल पोल, हाँ यहां देखो, यहां तक आपको समझ में आ गया। Which of the following is correct about the viroids? बच्चों वायरॉइड्स पे क्वेश्चन बहुत आए हैं। They have free RNA without protein coat, they have DNA, गलत हो गया। दे हैव फ्री डीएनए, गलत हो गया, ये गलत हो गया, ये जाएगा। वायरॉइड्स क्या थे? एक इंफेक्शियस आरएनए है जिसमें आपका प्रोटीन कोट नहीं होता, ठीक, प्लांट में ये इंफेक्शन करता है।
Which of the following is incorrect about cyanobacteria? Cyanobacteria have heterocyst. Heterocyst वो सेल्स होती है जिसके अंदर ये आपका नाइट्रोजन क्या करते हैं, फिक्सेशन करते हैं। They often forms bloom in polluted water. बच्चों पॉल्यूटेड वाटर के अंदर इनकी बहुत ज्यादा ग्रोथ आती है जिसको आप वाटर ब्लूम बोलते हैं। ये स्टेटमेंट करेक्ट है। दे हैव क्लोरोफिल ए, बिल्कुल सही है, क्लोरोफिल ए इनके अंदर प्रेजेंट होता है। दे आर फोटोऑटोट्रॉप, ये सही है, तो गलत आपका जाएगा answer 1। Which of the following statement is incorrect? Viroid lack a protein coat, ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। Virus, virus obligate intracellular parasite होते हैं, ये भी आपका सही है। Infectious constant in virus is protein coat. बच्चों प्रोटीन कोट इंफेक्शियस यूनिट नहीं होती है, वो आपकी होती है nucleic acid. Prions consist of abnormal folded protein, ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, आपका आंसर जाएगा option C. Which of the following statement is incorrect? Morels and truffles are edible, ये दोनों के दोनों एस्कोमाइसिटीज के हैं, आपको बताया था, खाते हैं, करेक्ट है। Claviceps source of alkaloid and LSD, LSD का फुल फॉर्म होता है लाइसर्जिक डाई इथाइल अमाइड, ये एक हेल्यूसिनोजन है, ये भी सही है। कोनिडिया प्रोड्यूस एक्सोजीनसली, कोनिडिया कैसी स्पोर्स थी? कोनिडिया आपकी एसेक्सुअल स्पोर थी और ये एक्सोजीनसली ही प्रोड्यूस होती है, कोनिडियोफोर के ऊपर प्रोड्यूस हो रही थी एक्सोजीनसली, ठीक, एंडोजीनसली नहीं, ठीक, thank you Parth. And ascospores endogenously, ascospores कैसी स्पोर्स थी? सेक्सुअल स्पोर थी, ये भी सही है। Yeast have filamentous body, yeast में फिलामेंट नहीं होता, ईस्ट यूनिसेलुलर है बेटा, एक्सेप्शन है, इसके अंदर आपका हाइफी और माइसीलियम नहीं मिलते, ठीक, तो आपका आंसर जाएगा option fourth. Mad cow disease in cattle cause by the organism, mad cow disease कौन करता था? मैड काउ डिजीज करता था प्रायंस, और प्रायंस में आपका एबनॉर्मल फोल्डेड प्रोटीन्स मिलते हैं, प्रायंस में आपके मिलते हैं abnormal folded proteins. Which of the following, एक सेकेंड,
देव आ जाए।
Which of the following statement is correct? Not grow in polluted area. Lichen do not grow in polluted areas. ये स्टेटमेंट सही है। जहां पर SO2 का पॉल्यूशन होगा, जहां एयर पॉल्यूटेंट SO2 मिलेगा, वहां आपके लाइकन ग्रो नहीं करते हैं। ठीक, algal component of lichen is phycobiont नहीं होता, ये है फाइकोबियंट। फंगल कंपोनेंट जो है वो है आपका mycobiont. Lichen are not good pollution indicator, lichen are good air pollution indicator. तो बच्चों आपका जो आंसर जाएगा वो जाएगा option first. Match the organism, match the following. बच्चों हेलोफाइल्स वो होते हैं, वो आर्की बैक्टीरिया जो ऐसी जगह पाए जाते हैं जहां नमक ज्यादा होता है, सलाइन कंडीशन। तो ए का मिला है एस। थर्मोएसिडोफाइल्स वो आर्की बैक्टीरिया है जो हाई टेम्परेचर पे मिलते हैं, हाई टेम्परेचर मतलब हॉट स्प्रिंग। तो आपका बी का जाएगा P. Methanogens guts of ruminant, ruminants मतलब जो कैटल्स वगैरह थे उनके अंदर, सी का आर। और साइनोबैक्टीरिया जो है वो एक्वेटिक एनवायरनमेंट में, फ्रेश वाटर और मैरीन, तो डी का जाएगा आपका क्यू। तो ऑप्शन आपका जाएगा first. Which of the following statement about methanogen is not correct? They can be used to produce biogas. Correct है। They are found in rumen of cattle and their excreta. ये भी करेक्ट है। They, they produce methane gas. सही है। They grow aerobically. Aerobically नहीं होता बेटा, एनारोबिकली होता है। तो आपका ऑप्शन थर्ड गलत हो गया, आपका जाएगा option third. Select the wrong statement. Cell wall is present in members of fungus and Plantae. सही है। मशरूम जो होता है जिसको आप एगेरिकस बोलते हो, बेसिडोमाइसिटीज में है, ये भी सही है। Pseudopodia are locomotory and feeding structure in sporozoans. नहीं, स्यूडोपोडिया मिलते हैं अमीबॉइड प्रोटोजोआ में। कहां मिलते हैं? अमीबॉइड प्रोटोजोआ में। तो आपका ऑप्शन थर्ड गलत हो गया। Mitochondria power house of cell in all kingdom except Monera, सही है, क्योंकि मोनेरा के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं मिलता, वहां मिलता है मीजोसोम। तो बच्चों आपका आंसर गया option third.
After karyogamy followed by meiosis spores are produced exogenously. बच्चों कैरियोगैमी है, मियोसिस है, मतलब किस स्पोर की बात कर रहा है? सेक्सुअल स्पोर की बात कर रहा है। कैसे प्रोड्यूस हुई? एक्सोजीनसली। एक्सोजीनसली मतलब किसकी बात कर रहा है? बेसिडियोस्पोर। और बेसिडियोस्पोर मिलती है बेसिडियोमाइसिटीज में। ये एस्कोमाइसिटीज का है, ये ड्यूट्रोमाइसिटीज का है, ये एस्कोमाइसिटीज का है। एगेरिकस मशरूम को बोलते हैं बेसिडियोमाइसिटीज। ऑप्शन जाएगा आपका third. Oxygen is not produced during photosynthesis by. बच्चों बैक्टीरिया का फोटोसिंथेसिस जो होता है वो नॉन ऑक्सीजेनिक होता है, लेकिन ब्लू ग्रीन एल्गी का फोटोसिंथेसिस ऑक्सीजेनिक होता है। इसका मतलब यहां पर ऑक्सीजेनिक क्यों है? क्योंकि ये लोग वाटर यूज करते हैं, इसलिए ऑक्सीजन रिलीज होगी। लेकिन ये बैक्टीरिया वाटर यूज नहीं करता, ये एच टू एस यूज करता है, तो ये ऑक्सीजन नहीं रिलीज कर सकता। सेकंड, कारा एक ग्रीन एल्गी है, साइकस एक जिम्नोस्पर्म है, ये प्लांटे में है, तो ये सब क्या यूज करेंगे? वाटर यूज करेंगे। Which of the following organism is known as chief producer in ocean? बच्चों चीफ प्रोड्यूसर किसको बोला था? डायटम्स को बोला था। बहुत सारा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करते हैं ये फोटोसिंथेसिस करके। Ciliate differ from all other protozoans. बच्चों सीलिएट के अंदर आते हैं पैरामीशियम, और इसके अंदर दो टाइप के न्यूक्लियस मिलते हैं। एक न्यूक्लियस बड़ा मिलता है जिसको मैक्रो बोलते हैं, एक न्यूक्लियस छोटा माइक्रो बोलते हैं। टू टाइप ऑफ न्यूक्लियस बताया था, डाइमॉर्फिक न्यूक्लियस, ठीक, 18 में आया था, इसलिए मैंने आपको ये पैरामीशियम में ये चीज पढ़ा दी। Which of the following found in extreme saline condition? वो आर्की बैक्टीरिया जो सॉल्ट कंडीशन में मिलते हैं उनको आप बोलते हैं हेलोफाइल्स, और वो एक तरीके से क्या है? आर्की बैक्टीरिया है। Which among the following are the smallest living cells known without a definite cell wall? Cell wall नहीं है तो आपको सोचना ही नहीं है बच्चों। बेसिलस स्यूडोमोनास नॉस्टक में सेल वॉल है, माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा है, सेल वॉल नहीं है, ठीक है, तो आपका आंसर जाएगा mycoplasma. Viroid differ from virus. बच्चों वायरॉइड क्या है? एक आरएनए मॉलिक्यूल है जिसमें आपको बताया गया था प्रोटीन कोट नहीं मिलती, तो सोचना है ही नहीं। तो देखो वायरॉइड पे क्वेश्चन काफी आए हैं।
An example of flagellated protozoans, बच्चों फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन का एग्जाम्पल था आपका ट्रिप्नोसोमा, जो कि अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस करता है, जो कि सीसी फ्लाई जो कि एक आर्थ्रोपोडा है उसके बाइट करने की वजह से होता है। ठीक, इनमें आपका मिलता है। ठीक है, प्लास्मोडियम में फ्लैजिला नहीं है, लोकोमोटरी स्ट्रक्चर नहीं होता, पैरामीशियम में सीलिया मिलता है, एंटअमीबा अमीबॉइड में आ गया वहां आपका सीडोपोडिया वगैरह। ठीक, Which of the following is not true of organism in the kingdom Monera? Kingdom Monera, they reproduce by mitosis. नहीं बेटा, माइटोसिस नहीं बताया था, ए माइटोसिस। ऑटोट्रॉप हेटेरोट्रॉप सही है, प्रोकैरियोट सही है, ओरिजिनेटेड 3.5 बिलियंस ईयर एगो, ये भी आपका सही है, ये भी आपका क्या है, सही है। Select the sac fungus, sac fungus बोलते हैं ascomycetes, Albugo phycomycetes, Agaricus basidiomycetes, Mucor phycomycetes, Neurospora ascomycetes. तो आंसर जाएगा आपका option third, option third. The protein coat around virus, सोचना ही नहीं है, प्रोटीन कोट है, कैसे कैसे ऑप्शन दिए हैं, कैप्सूल, कोर, कैप्सिड, ठीक है, छुई मुई, तो आंसर जाएगा आपका कैप्सिड, आंसर जाएगा आपका capsid. Select the wrong statement. बच्चों diatoms are chief producer in ocean, सही है। Diatoms are microscopic and float passively in water. Passively word तब यूज करते हैं जब कोई चीज बिना फ्लैजिला के मूव करे, तो बच्चों ये चीज भी सही है क्योंकि इनमें फ्लैजिला नहीं होता। Wall of diatoms are destructible, नहीं, इनकी वॉल तो टूटती नहीं है, इनडिस्ट्रक्टिबल होती है, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया, तो आंसर जाएगा option third. Diatomaceous earth form by the cell wall of diatom, ये आपका सही है। मीथेनोजन बिलोंग्स टू, सोचना ही नहीं है, methanogens belongs to archaebacteria, methanogens belong करते हैं आर्की बैक्टीरिया से, तो ये आपको सोचना ही नहीं है। ठीक, Which one of the following is wrong for fungus? They are heterotroph, सही है। They are both unicellular and multicellular. Unicellular में क्या है? यूनिसेलुलर में है ईस्ट। They are eukaryotic, ये भी करेक्ट है। All fungus possess purely cellulosic cell wall, नहीं, ज्यादातर फंगस जो होते हैं उनकी सेल वॉल काइटिन से बनी होती है।
The primitive prokaryote responsible for production of biogas. Biogas सोचना ही नहीं है, सीधा लगाना है मीथेनोजेंस, सीधा लगाना है मीथेनोजन, सोचना ही नहीं है। क्राइजोफाइट्स, यूग्लिनॉइड, डायनोफ्लैजेलेट्स, स्लाइम मोल्ड, बताइए किस किंगडम के अंदर है? ये है किंगडम आपका Protista. Golden algae called desmid, desmid को गोल्डन एल्गी बोलते हैं, करेक्ट है। साइनोबैक्टीरिया को ब्लू ग्रीन एल्गी बोलते हैं, करेक्ट है। फाइकोमाइसिटीज का कॉमन नेम एल्गल फंगस होता है। फाइकोमाइसिटीज के अंदर वही सेक्स ऑर्गन मिलते हैं जो सेक्स ऑर्गन एल्गी के अंदर मिलते हैं। फाइकोमाइसिटीज के अंदर आपके कुछ फंगस ऐसे हैं जिनकी सेल वॉल सेलुलोज से बनी होती है, एल्गी की सेल वॉल भी सेलुलोज से बनी है। तो eubacteria are false bacteria, false नहीं है, ये है आपका ट्रू। तो ऑप्शन जाएगा आपका third. One of the major component of cell wall of most fungus, chitin and polysaccharide. Which of the following statement is wrong for viroids? They are smaller than virus, correct है। They cause infection, correct है। They lack a protein coat, correct है। Their RNA is high molecular weight, high नहीं होता, लो मॉलिक्यूलर वेट होता है। म्यूकर, म्यूकर एस्कोमाइसिटीज का नहीं है, फाइकोमाइसिटीज का है। एगेरिकस, फाइटोप्थोरा एसेप्टेट माइसिलियम, फाइटोप्थोरा की जो क्लास है फाइकोमाइसिटीज है। ऑल्टरनेरिया जो है आपका, ऑल्टरनेरिया के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है, ये ड्यूट्रोमाइसिटीज का है, ठीक है। एगेरिकस पैरासिटिक फंगस नहीं है, सैप्रोफिटिक है। तो आंसर गया आपका ऑप्शन फोर्थ। तो बच्चों लेक्चर कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके कमेंट हमारे लिए बहुत जरूरी होते हैं। आपको मजा आया होगा, पूरा डिटेल में आपको कॉन्सेप्ट सिखाया, पूरा अच्छे से आपको कॉन्सेप्ट सिखाया है, हर चीज डिटेल में है, कोई कह नहीं सकता ये वन शॉट है, हर चीज डिटेल में है, पूरा क्वेश्चन भी अच्छे से कराया, ठीक। और आपने इतनी पेशेंस के साथ चैप्टर को सुना, उसके लिए बहुत बहुत thank you. थोड़े सा समय रह गया है, खुश रहिए, अच्छे से पढ़ाई करिए बिना किसी स्ट्रेस के, ठीक है। और बस ईश्वर पे छोड़ दीजिए, जो होगा अच्छा ही होगा। और जितने भी लोग यहाँ बैठे हुए हैं 416, जाने से पहले सिर्फ 30 सेकंड निकाल के कमेंट जरूर करिएगा और बताइएगा आपको आज की पढ़ाई कैसी लगी। Thank you.
Ji sir. And.